तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का Career Definer YouTube चैनल पे और आज के इस धम्माकेदार सेशन में हम कंप्लीट करने वाले हैं Time and Work का पूरा चैक्टर जहां पे सबसे पहले हम Basic Concept सीखेंगे उसके बाद उसके जितने भी Types और Categories हैं उनको एक के बाद एक Step by Step process में सीखते चले जाए सीखते चले जाएंगे सीखते चले जाएंगे और उसके बाद हम खुद को टेस्ट करेंगे कि क्या हम examination के लिए तयार है और उसको टेस्ट करने के लिए मैं आपको करवाऊंगा कुछ previous year Time and Work के based questions और उसके बाद हम सबसे interesting पार्ट पे जाएंगे जो अपना हमेशा की तरह र start करने से पहले मैं आप सभी से ये request करूँगा कि हो सके तो एक बार session को like और share जरूर से कर दीजेगा ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों ताकि ये session पहुंच पाए और हाँ इतना और कहना चाहेंगे कि इस वीडियो के बाद हर एक arithmetic chapter इस channel में आपको एक वीडियो में मिल ग कर दें पूरा तो भी आप arithmetic के basic concept से लेकर advance तक सीख सकते हैं तो चलिए आज का ये सफ़र स्टार्ट करते हैं without any further delay hello friends my shelf कोशिक मानती welcome to our channel कहरे डिफाइन तो सबसे पहले अकसर आप लोग time and work के जो सवाल होते हैं उनको fraction maze में करते हैं और यही fraction maze कभी कबार बहुत ही ज़्य equations को form कर देते हैं जो की calculation करना बहुत ही मुस्किल बन जाता है तो आज के ही session में हम बिलकुल भी fraction वाला approach यूज नहीं करेंगे हम अपना पूरा ध्यान रखेंगे कि LCM में सारे के सारे possible varieties questions को हम कैसे solve कर पाएंगे कैसे deal out कर पाएंगे तो इससे पहले जितने लोगों को LCM के work in 20 days and B alone can do it in 30 days in how many days A and B can complete the work together यानि कि पूछा गया है कि अगर A एक काम को 20 days में कर पाएंगा और B उसी काम को अकेले 30 days में कर पाता है तो A और B अगर मिल के काम करेंगे तो कितने दिन में काम खतम होगा आपको कुछ नहीं करना सबसे पहले A 20 days लेता है B 30 days लेता है मतलब clear है कि आपको उनका time given है once आपको A, B, C, D किसी आदमी का काम करने का time given हो उस time का straight आप LCM लीजिए LCM यानि कि least common multiple तो यहाँ पे 20 और 30 का least common multiple कैसे निकालेंगे मुझे तो दिख रहा है कि 60 उनका least common multiple है लेकिन अगर आपको लग रहा है कि चीखना जरूरी है तो बिल्कुल भी नहीं है आप 60 ना लेके अगर 120 में भी ले सकते हैं तो भी answer आपका same आएगा 240 मतलब कोई भी इनका common multiple अगर आप ले लेंगे answer आपका और मेरा हमेशा same आने वाले लेकिन जो least calculation है वो हमेशा आपको LCM में मिलेगा तो कोशिस कीजिएग अगर उनका LCM ले पाते हैं तो बहुत अच्छा है तो 20 और 30 का LCM लेने के लिए आपको हमेशा क्या करना है बड़े number को focus करना है 20 और 30 में बड़ा number कौन है 30 30 के multiple में जाईए और चेक किजिए कि कौन से number 20 से cancel हो पा रहा है for example 30 का पहला multiple 30 है क्या वो 20 से cancel हो रहा है नहीं 30 का इस सवाल में अपना जो total work है वो 60 units का है यह हमने assume कर रखा है आप अगर 120 करेंगे 240 करेंगे कोई problem नहीं होगा answer same आएगा अब LCM लेने के बाद जो total work निकालने के बाद the next अपना काम है efficiency निकालना सर efficiency क्या है efficiency आपका एक दिन का का काम या फिर एक घंटे का का काम या फिर ए सवाल हमारा days के उपर है और अगर सवाल days के उपर है तो यहाँ पर मैं निकालूँगा कि हर दिन जो काम करने के उनकी ख्षमता है उसी को efficiency कहा जाता है तो efficiency के अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर clearly दिख रहा है कि यह जो है वो 20 days ले रहा है काम को complete करने के लिए कितने काम क 60 units जो हमने assume कर रखा है तो अगर 60 units के काम या फिर 60 sweets को खाने के लिए उसको अगर 20 days लग रहे हैं तो हर दिन वो कितने मिठाई खा रहा होगा 60 divided by 20 अगर वो हर दिन 60 divided by 20 यानि कि 3 units का काम अगर per day करेगा तभी तो जाके 3 into 20 करने से 60 units का काम complete होगा sir clear नहीं हुआ एक और बा B कितने दिन में कर पा रहे है 30 days में कर पा रहे है अगर 30 days में 60 units कर पा रहे है तो हर दिन पर डे कितना करेगा 60 divided by 30 वही तो मैं कहरा हूँ थोड़ा तो copy उठाईए इतना तो सीखिए तो ये हर दिन 2 units का काम कर रहा होगा per day अब यहाँ पे अगर A एक दिन में 3 unit करेगा तो 20 इस दिन में 20 into 360 perfect B अगर एक दिन में 2 unit करेगा तो 30 दिन में 30 into 260 perfect तो मैं यह कह सकता हूँ कि A और B अगर मिलके काम करेंगे क्योंकि सवाल पूछा गया ना how many days A and B can complete it together तो अगर A और B मिलके करेंगे तो definitely यह एक दिन में 3 जब करेगा यह एक दिन में 2 खतम कर देगा तो हर अभी कितना खतम होना शालू हो जाएगा 5 units per day complete होना start हो जाएगा अगर हर दिन 5 मिठाई A और B मिलके खापाते हैं तो उनी को अगर मैं total 60 sweets दूँगा तो वो कितने दिन लेंगे 60 divided by 5 यानि कि 12 आपका answer आ चुक है लेकिन यह basics से में सिखा रहा हूं तो पहले सीख जाएगे कि अगर आपको time निकालना होता है तो time निकालने के लिए आपको एक simple यह formula कभी आज मत कीजेगा work upon efficiency मतलब आपको कितने काम करवाने है divided by जिस से करवाने है उनका efficiency अब इस सवाल में मुझे total work करवाने है यानि कि 60 units का काम करवाने है तो work हो गया 60 divided by किस से करवाने मुझे A और B together से करवाने है together air B का efficiency कितना है 5 unit का आया तो total 60 मिठाई अगर हर दिन 5 के हिसाब से वो लोग खाते चले जाएंगे तो total कितना दिन लग जाएगा 12 दिन लग जाएगा rule of multiplication division subtraction जो बच्चे आपको कोई भी अगर doubt होगा तो आपके side में कोई भी अगर छोटा सा बच्चा होगा उसको भी यह सवाल ऐसे सिखाएंगे 60 अरे बेटा हर दिन अगर 5 खा पारें तो 60 खाने के लिए कितना दिन लगेगा वो आपके मुह में बोलके चला जाएगा 12 दिन लगेगा तो आप ज्यादा deeply मत जाएए simple सा concept है total 60 अगर हर दिन 5 खतम होगा तो 60 by 5 12 days लगेगा या पाफिर इस चोटे से पार्ट को आप थोड़ा सा रख सकते हैं अगर आपका basics clear नहीं है तो time क्या होना चाहिए जितना काम मुझे करवाने divided by जिन से करवाने उनका efficiency सर सब कुछ clear हुआ एक और example अगर दे देते तो अच्छा होता एक और quality example आपके सामने है आप भी करना start करेंगे तभी आप benefit पाएंगे नहीं तो कुछ benefit नहीं होगा ठीक है इतने बड़े-बड़े sessions पे इतना time आप लोग devote कर रहे हैं हमारा कुछ नहीं है आप लोग devote कर रहे हैं इतने इतने time लेकिन उस time का proper utilization तभी होगा जब आप side by side notes कर रहे होंगे बना रहे होंगे ठीक है 7 whole 1 by 2 को मैं लिख सकता हूँ 7 into 2 14 14 plus 1 15 by 2 लिख सकता हूँ बिल्कुल लिख सकता हूँ तो A और B total काम को 15 by 2 days में कर सकते हैं यहां तक clear है हाँ सर clear है B alone can do it in 25 days B अकेला उस काम को कितने days में कर सकता है 25 days में कर सकता है In how many days A alone can finish the work A अकेला उस काम को कितने दिन में finish कर सकता है सर यहां पर मुझे यह 15 by 2 यह 25 LCM तो लेना है आपने सिखा दिया है लेकिन मैं LCM ले ही नहीं पा रहा हूँ आपको LCM लेने के लिए कोई problem नहीं होना चाहिए क्यों क्योंकि जब भी आपको मैंने कहा कि time मिल जाए और time का अगर आपको LCM चाहिए तो यहां पर डरने वाली कोई बात नहीं आप denominator को completely ignore मार दीजे यहां पर numerator कितना दिख रहा है सर 15 यहां पर कितना है 25 आप 15 और 25 का LCM लेजिए LCM लेने का trick में ने क्या कहा था बड़ा नंबर ढूंड यह 15 और 25 में बड़ा कौन है सर 25 25 के multiple में जाईए 25 पहला multiple है क्या उसको 15 कैंसल कर पा रहा है नहीं 25 का next multiple 50 क्या उसको 15 कैंसल नहीं 25 का next multiple 75 क्या उसको 15 कैंसल कर पा रहा है तो 75 will be the LCM of the numerator और अगर मैं numerator को लूँ और denominator को ignore कर दूँ तो फाइदा कहां पर हो रहा मैं आपको बता रहा हूँ तो अपने इसाफ़ से जो total work है वो कितने unit का आगया 75 unit का आगया अब 75 unit को करने के लिए अगर B को 25 दिन लग रहे हैं तो वो हर दिन कितना कर रहा हुगा तीन unit कर रहा होगा और अगर नहीं पता तुमने यह कह सकता हूँ कि 75 unit करने के लिए अगर 25 days ले रहा है तो हर दिन 75 by 25 यानि कि 3 units per day कर रहा होगा डिवाइड करने से आ जाएगा यहाँ पर अगर मैं A और B का efficiency पूछूँ तो अगर 75 units करने के लिए 15 by 2 days ले रहें तो हर दिन कितना कर रहे होंगे 75 divided by 15 by 2 और जब मैं यह 15 by 2 को डिवाइड करूँगा यह by 2 उपर चला जाएगा मतलब यहाँ पर 2 नहीं रहेगा इसलिए मैंने क्या कहा था कि denominator में जो भी होगा यहाँ पर 3, 4, 5, 6 ultimately वो उपर जाके multiply होना है तो यहाँ पर denominator को आपको completely ignore मारना है सिर्फ numerator का इलस्म लेने से भी काम बन जाएगा तो अगर मैं divide करूँगा तो 15 यहाँ पर कटा आया 5 बार 5 into 2 यहाँ पर इनका efficiency कितना आया 10 अब सोचने लाइक बात है कि यह जो efficiency यानि कि per day work एक दिन में कितना काम करने की क्षमता A और B का कितना है 10 unit B का कितना है 3 unit अब मुझे बताईए कि A और B मेंसे अगर B का आपने निकाल दिया है 3 unit और A और B मिलके कर रहे होँगे 10 मतलब इस 10 मेंसे अगर 3 unit B कर रहा होगा तो 10 मेंसे 3 जाने के बाद जो 7 unit होगा वो definitely कौन कर रहा होगा ए ही तो कर रहा होगा अरे A और B मिलके 10 कर सकते हैं में से B अकेला 3 कर पा रहा है तो 10 में से 3 हिस्सा अगर B करेगा तो बाकी का 7 हिस्सा A कर रहा होगा तो A का Efficiency मैंने निकाल दिया 7 units का अब मैंने आपको last question में बताया था कि time कैसे निकालते हैं देखो कि कितना आपको काम करना है और divide कर दो उनका Efficiency जिनसे ये काम को आपको करवाना है तो सर मुझे काम कितना करना है टोटल काम को करवाने किससे in how many days A finished A alone finished the work A अकेले से मुझे करवाने तो टोटल मुझे time कितना लगेगा भाया work कितने करवाने है टोटल work 75 units करवाने है divided by जिससे करवाने है उसका Efficiency मुझे तो A से करवाने है और A का Efficiency मैंने कितना निकाला 7 तो 75 by 7 will be the correct answer तो 7 10 जा 70 बचा आपके पास 5 denominator में 7 तो option number A 10 whole 5 by 7 is the correct answer for this question तो एक second ये चीज को में repeat करतूं कि जब भी आपको 7 whole 3 by 4 8 whole 9 by 7 8 whole 18 by 36 जो भी आपको दे दे आपको सीधा focus करने उनको पहले तो proper में convert कर दीजे फिर numerator का LCM ले लीजे denominator अपने आप उपर चलाएगा clear है copy pen लेके कर रहे हैं तभी clear होगा नहीं तो कभी clear होगा ही नहीं अब ये रहा आपका सामने next सवाल ये मेरे ख्याल से आप लोग अभी खुद लिपता सकते हैं जल्दी pause करके कीजिए A, B and C can do a piece of work in 8 days मतलब clearly वो बोला है कि A, B और C मिलके A, B और C मिलके एक काम को 8 days में कर पा रहे हैं पहला चीज If B alone can do the same work in 18 days and C alone do the same work in 24 days अगर B अकेला उस काम को 18 days में कर पा रहा है और C अकेला उस काम को 24 days में कर पा रहा है In how many days A alone finish the same work कितने दिन में A अकेला उस काम को कर पाएगा तो यहाँ पे आपको कोई tension ली लेना है यहाँ पे सीधा सीधा आपको क्या करना है होगा आप सीधा LCM ले लीजिए LCM अगर में बात करों तो यहाँ पे सबसे बड़ा नमबर को है 24 24 के multiples में जाओंगा तो first multiple 24 क्या उसको 18 cancel कर पा रहा है सारे के सारे उसको cancel करने चाहिए 24 का next multiple 48 क्या उसको 18 cancel कर पा रहा है 24 का next multiple 72 क्या उसको 18 cancel कर पा रहा है क्या उसको 8 cancel कर पा रहा है 8 9 जा 72 18 4 जा 72 24 3 जा 72 तो clearly यही पर देखते ही देखते है आपको LCM मिल गया कितने units का 72 units का यही आपके हिसाब से क्या हो जाना चाहिए total work बन जाना चाहिए अब total work 72 unit को करने के लिए 8 दिन तो हर दिन कितना कर रहा होगा 72 by 8 यह और लिखूँगा नी next से तो यह हो गया क्योंकि आप जगा था इसलिए लिख दिया 72 हर दिन मतलब total time ले रहा है 18 तो 72 करने के लिए अगर 18 दिन तो हर दिन 4 unit कर रहा होगा 72 करने के लिए अगर 24 दिन ले रहा होगा तो हर दिन 3 unit यह step लिखने की कोई ज़रूत नहीं direct 943 आप लिख सकते है तो अब मुझे पूछा गया है कि in how many days A alone can finish the same work तो A अकेला उस काम को कितना दिन में कर सकता है अब A कितने दिन में कर सकता है यह तभी पता लग पाएगा जब A का efficiency मुझे पता चल जाए अब A का efficiency कैसे पता चलेगा अब मुझे बताईए कि B और C का efficiency पता है हाँ sir B 4 unit कर सकता है और C 3 unit कर सकता है तो B और C मिलके 4 प्लस 3 यानि कि कितना unit का काम कर सकते है 7 units का काम कर सकते है कितने दिन में? per day लेकिन A, B, C अगर मिलके करेंगे तो हर दिन कितना कर सकते है 9 unit कर सकते है तो A, B, C अगर मिलके करेंगे तो हर दिन कितना करेंगे 9 units per day कर पाएंगे तो clear हो चुका है कि A, B, C जो 9 unit कर रहे होंगे उसमेंसे B और C तो definitely 7 units कर रहे होंगे तो 9 मैंसे 7 unit जाने के बाद जो 2 unit होगा, वो definitely कौन कर रहा होगा, ए कर रहा होगा, तो A का efficiency मुझे पता चल गया, कितना हो गया, 2 units per day, अगर A 2 unit per day कर पाएगा, तो मुझे पूछा गया है कि A total 72 units करने के लिए कितना time लेगा, last time बता रहे हैं, time आपको कैसे निकालना होता है, कितना काम करवाना है, divided by जिन से करवाना है उनका efficiency, इस सवाल में मुझे total काम को करवाने है, यानि कि कितने unit का, 72 unit का, किस से करवाने है, A से करवाने है, और A का efficiency कितना है, 2 unit का है, तो 72 by 2 कितना दिन लग जाएगा, 36 days, यानि कि option number C is the correct answer for this question, I hope कि ये step और ये step आपको सच मे लिखना होगा, क्या, ये मैं explain कर रहा हूँ, इसलिए लिख रहा हूँ, आपको यहीं से लिख रहा हूँ, चार, तिन, साथ, अगर B, C, मिलके करेंगे, तो 9 से 7 जाने के बार A, 2 कर रहा होगा, 22, 236, और लिख आ रहा है, बस LCM निकाल के efficiency एक बार निकाल देंगे, तो, done, अगर session मज़ेदार लग रहा होगा, तो एक बार session को जमके like और share जरूर से कर दीजेगा, और ये गजब का सवाल, जल्दी से कीजे, pause करके, उमीद करते हैं आप से, थोड़ा सतो उमीद करीं सकते हैं, इतना मेहनत आपके लिए कर रहे हैं, तो आप खुद के लिए भी थोड़ा मेहनत कर रहे होंगे, सवाल कह रहा है कि, A can do half of a piece of work in five days, B can do three-fifth of the same work in nine days, and C can do two-third of the work in eight days, in how many days can three of them together do the work, तीनों के तीनों मिलके उस काम को कितने दिन में कर सकते हैं, वो सब मुझे मतलब नहीं है, half काम, भया तुम तो direct बता देते हैं कि एक total काम करने के लिए 10 दिन लेता, यह half काम पांच ऐसे confused करने के लिए जब देगा, आप हमेशा total work निकाल दीजे, सर कैसे, यहाँ पे क्या दिन ले रहा है, तो यहाँ से एक चीज क्लियर होना चाहिए, कि अगर आपका total दो यूनिट का काम है, तो उसका half एक यूनिट करने के लिए 5 दिन लग रहा है, तो total दो यूनिट करने के लिए 10 दिन लग रहा होगा, पहला step क्लियर है, हाँ सरी है, तो half ता easy ता मैंने double कर या, दूसरा वाला समझा दीजे तो अच्छा होगा, बी जो है, वो three-fifth काम करने के लिए, मतलब काम का complete नहीं, three-fifth काम करने के लिए nine days ले रहा है, तो three by five करने के लिए nine days ले रहा है, उसका मतलब समझते हैं, कि total अगर आपका पांच काम होगा, पांच यूनिट का काम होगा, तो उसमें से तीन यूनिट करने के लिए nine दिन, तो भी total पांच यूनिट करने के लिए nine दिन ले रहा है, तो हर यूनिट करने के लिए उसको तीन दिन लग रहा होगा, हर यूनिट करने के लिए अगर तीन दिन, तो पांच यूनिट करने के लिए five and two three, fifteen days, unitary method, इ आठ दिन यानि कि टोटल काम अपना अगर तीन यूनिट का होगा तो दो यूनिट करने के लिए आठ दिन तो सर मैंने निकाल दिया दो यूनिट करने के लिए अगर आठ दिन तो सर एक यूनिट करने के लिए चार दिन तो complete तीन यूनिट करने के लिए चार तिर बारा यह सम को reverse कर दीजे 2 3rd का reverse कितरा हो गया 3 by 2 उसको उसके time के साथ multiply कर दीजे कितरा time है 8 ये भी आपको same चार्तिया 12 को ही lead करेगा दो unit करने के लिए 8 एक unit करने के लिए 4 तीन unit करने के लिए 12 दिन आता similarly यहाँ पे भी वही चीज होता अगर मैं इसको उल्टा करके multiply कर देता तो 5 by 3 को अगर मैं 9 के साथ multiply कर देता तो 9 into 5 45 by 3 15 इसको उल्टा करके multiply कर देता तो नीचे तो 1 ही रहा 5 into 2 10 तो यह दूसरा तरीका है तो मैंने आपको basic भी समझा दिया उसके पीछे का concept और साथी साथ है traditional trick भी आपको दे दिया अब आपका काम है कि आपके पास time available होने के बाद अब आप LCM ले सकते हैं LCM 10, 15 और 12 मुझे दिख रहा है नहीं तो बड़ा नमबर 15 है 15 के multiple में जाएंगे तो आपको 60 LCM मिली जाएगा LCM 60 होने के बाद वो अपना total work है तो total 60 unit का काम 10 दिन ले रहा है तो 60 divided by 10 हर दिन 6 कर रहा होगा 60 divided by 15 हर दिन 4 कर रहा होगा 60 divided by 12 हर दिन 5 कर रहा होगा तो अगर इतने इतने हर दिन कर रहे हैं तो मुझे अभी पूछा क्या गया है In How Many Days Can 3 of Them Together Do The Work? तीनो के तीनो मिलके उस काम को कितने दिन में कर सकते हैं तो तीनो के तीनो मिलके काम को करेंगे तो A हर दिन 6 करेगा B हर दिन 4 करेगा और C हर दिन 5 करेगा तो मिलके 6 फ्लस 4, 10 फ्लस 5, 15 योनिटS का काम हर दिन खत्म होगा हर दिन अगर तीनों मिलके 15 यूनिट कर पा रहे तो टोटल 60 यूनिट का काम करने के लिए कितना दिन लगेगा टाइम बराबर क्या होता है और नहीं लिखूंगा टोटल वर्क डिवाइड़ बाइ जो Efficiency है तो वर्क कितने यूनिट का है आपका 60 यूनिट का है किस से करवाने है थेनों के मिलके Efficiency कितना है धिना तो कितना आगया आपका आंसर आगया उमीद करते हैं कि टाइम, उनका LCM, उनका Efficiency, टाइम is equal to काम, divided by जिन से करवाने उनका Efficiency, यहां तक यह पूरे चार कोशिन में मैंने पूरा perfectly explain कर दिया है, यह एक आखिर सा सवाल है, ताकि सारे के सारे तोड मरोड के चीज़ें कितने दूर तक clear है, यह आपको भी पता चल जाएगा, और हमें थोड़ा पता चल जाएगा, इसलिए यह last सवाल आपको इस basic type का मैंने रखा है, तो जल्दी से इसको pause करके एक बार आप खुद try कीजिएगा, एक बार शायद एक silly mistake आप लोग कर सकते हैं, और जब मैं उस silly mistake से आपको बाहर निकालूँगा, आप जिन्दगे भर वो गलती नहीं करेंगे, A and B can do a piece of work in 8 days, B and C 24 days, C and A 8 whole 4 by 7 days, कुछ नहीं है, A और B 8 days, B और C 24 days, और A and C, A और C 8 whole 4 by 7, तो क्या मैं इस चीज को ऐसा लिख सकता हूँ, कि अगर 8 whole 4 by 7 होगा, 8 into 7, 56 plus 4, 60 by 7, मैंने ये सिखाया था, second question, तो A और C को मैं 8 whole 4 by 7 ना लिखे, 60 by 7 days लिख दूँगा, बैला step clear है, हाँ सर, अभी तो elsim लेना, इसका क्या करें, सिखाये हैं, एक question skip मत कीजिएगा, 7 का यहा परा नंबर सबसे कौन है, सर 60, 60 के multiples में जाईए, पहला multiple 60 का 60 है, क्या 24 उसको cancel कर पा रहा है, 60 को, नहीं सर, 60 का next multiple 120, क्या 24 cancel कर पा रहा है, हाँ सर, 24 5 जा 120, क्या 8 cancel कर पा रहा है, हाँ सर, 8 into 15, 120, 60 का तो second multiple वैसे ही है, तो मैंने clearly यहाँ पे 120 units का LCM, ओरली मुझवानी निक divided by 8, 15 units per day, 120 unit का का काम 24 दिन, मतलब 120 divided by 24, 5 unit का का काम per day, 120 divided by 60, यह एक बार में लिखना चाहता हूँ, 120 divided by 60 by 7, जब मैं करूँगा, तो 60 by 7 का जो by 7 है, वो उपर चलाएगा, into 7 बन जाएगा, उससे यह 60, यह cancel हुआ, 2 times 7 into 2, यह बन गया, 14 units per day, यहां तक clear है, अब पूचा गया है कि कितने दिन में C अकेला उस काम को करेगा, अब C इस काम को अकेला करेगा, तो time मुझे कैसा निकालना होता है, सर कितना काम करना है, divided by जिससे करवाने उसका efficiency, करवाना किससे, सर C से करवाने, C का efficiency, सर पता नहीं, तो निकालना C का efficiency है, उसके बाद तो सब कुछ automatically clear ह तो C का Efficiency कैसा निकालेंगे अगर मैं आपसे कहूं कि 15 प्लस 520 प्लस 14 34 यूनिट्स का काम पर डे 34 यूनिट्स का काम पर डे कौन कर सकते हैं तो यहाँ पे ज्यादा लगबग जितने लोगों नहीं पढ़े होंगे आज पहली बार सीख रहे होंगे उनमें से 95 परसंट बच्चे यह कहेंगे कि सर इनको आपने आड किया न तो यह सर A, B और C मिलके कर रहे होंगे इसके पहले वाले सवाल तक आपने सही दिया था लेकिन यहाँ पे गडबड किया हुआ कि 15 यूनिट का काम कौन कर पा रहे है A प्लस B 5 यूनिट का काम कौन कर पा रहे है B प्लस C और 14 यूनिट का काम कौन कर पा रहे है A प्लस C और जब मैं A प्लस B प्लस B प्लस C प्लस A प्लस C को add करूंगा तो मेरे पास 2A रहेंगे, 2B रहेंगे और 2C रहेंगे यानि कि 2A, 2B और 2C मिलके 34 units का काम एक दिन में कर पाएंगे अगर 2A, 2B, 2C मिलके 34 units एक दिन में कर पाएंगे तो 1A, 1B और 1C कितना unit कर पाएंगे 17 units कर पाएंगे हर दिन और अगर A, B, C मिलके 17 units कर पा रहें अब second question के type का ही है A, B, C मिलके 17 units कर पा रहें एक दिन जिसमें से मुझे पता है कि definitely A और B एक दिन में कितने कर रहे होंगे 15 units कर रहे होंगे Sir A और B को ही क्यों पकड़े क्योंकि मैंने सवाल पूरा पढ़ा कि मुझे निकालना है C कितने दिन में करेगा C कितने दिन में करेगा जानने के लिए मुझे C का efficiency चाहिए और C का efficiency यहां पे कहां से मिलेगा पता है जहां पे C नहीं होगा वहां से मिलेगा मतलब Sir यहां पे C नहीं था हाँ Sir A प्लस B का efficiency कितना है 15 हाँ Sir तो A और B मिलके कर सकते हैं 15 लेकिन वही A B में जब C जुड़ जाता है तो काम होता है 17 मतलब C के चले आने से एक्स्ट्रा कितना यूनिट का काम हो रहा है 2 यूनिट का काम हो रहा है मतलब यहीं से मैं बता सकता हूँ कि C 2 यूनिट्स पर डे का काम कर रहा होगा स्मिले लिए अगर इसी सवाल में मुझे A पूछता कि A कि दने दिन में करेगा तो मैं A का efficiency निकालता और A का efficiency निकालने के लिए में कौन से वाले को पकरता जहां पर A नहीं है मतलब मैं B प्लस C को पकरता क्योंकि B और C मिलके अगर 5 लेकिन जब वही B C में A भी जूड़ जाता है तो 17 तो एक्स्ट्रा जो 12 आया वो A के वज़े से आया यही होता है आपके mind के साथ खेलना ठीक है तो C 2 units per day अगर efficiency के हिसाब से काम करेगा तो total 120 unit का काम करने के लिए उसको कितना दिन लगेगा total काम 120 करवाने है किस से करवाने है C से करवाने उसका efficiency 2 unit का तो 120 by 2 यानि कि उसको 60 days लग जाएगा तो option number A 60 is the correct answer for this question और जितने लोगों ने पहले बार सीख के इस सवाल को भी सही बना लिया hats of keep it up गजब आपका दिमाग perfectly काम करना चालू कर दिया है और आगे मैं अभी सिखाने वाला हूँ कि ये तो नन्ने मुन्ने से सवाल है अब आगे अगर कुछ लोग काम को करके बीच में छोड़े के चले जा रहे होंगे कुछ नए लोग आके काम में गुसरे होंगे वो कुछ दिन करके चले जा रहे होंगे ऐसा करके फिर और कोई दिन काम खतम होने से दो दिन पहले बिट्रे करके चला जाएगा and joining वाले questions के और चलिए तो दोस्तों अब बारी है कि LCM method को और थोड़ा गहराई से सीखा जाए और इसके impact क्या रहते हैं जब हम कुछ ऐसे सवालों को deal करते हैं जहां पर कुछ main कुछ time के बाद join करते हैं या फिर कुछ time के बाद छोड़ के चले जाते हैं तो उन type के after 5 days B left the work in how many days the total work would be finished मतलब एक काम को A. अकेला कितने दिन में कर सकता है 20 days में कर सकता है और B. उसी काम को अकेला कितने days में कर सकता है 25 days में कर सकता है ऐसे category के सवालों को आगे मत पढ़िए पढ़ने से confusion ज्यादा create होता है आप सबसे पहले LCM ले लिजे अपना total work निकाल दीजे total efficiency निकाल दीजे रखे रहने के बाद ही सवाल को जवाब पढ़ेंगे तो एक crystal clear idea आपको मिलेगा जैसे कि 20 or 25 का मैंने LCM लिया तो 20 or 25 का LCM मेरे ख्याद से 100 units का आप सभी को पता चल गया होगा तो 100 units का जो LCM होता है वो अपने हिसाब से क्या बन गया total work अभी ही तो हमने सीखा तो total 100 units को करने के लिए अगर 20 days तो हर दिन कितना करेगा 5 units per day करेगा 100 unit करने के लिए अगर 25 दिन ले रहा है तो हर दिन कितने का करेगा 4 यह कितने बार लिखूंगा इस बार directly लिखूंगा 5,4 ठीक है तो हर दिन 5 कर रहा है कॉन A, हर दिन 4 कर रहा है कॉन B, इतना निकालने के बाद सवाल पढ़िए इतना तक चाहिए दोनों ने मिलके काम स्टार्ट किया अगर दोनों मिलके काम स्टार्ट करेंगे तो A हर दिन 5 unit करेगा और B हर दिन 4 unit करेगा तो A और B अगर मिलके काम स्टार्ट करेंगे तो 5 प्लस 4, 9 units का काम एक दिन में complete होगा एक दिन में 9 units का काम complete होगा उसी तरह उन्होंने कितने दिन तक काम किया उन्होंने 5 दिन तक काम किया यह कहां से पता चला बट आफटर 5 देस B left the work मतलब 5 दिन तक तो A और B दोनों मिलके काम कियोंगे एक दिन में A और B अगर 9 यूनिट का काम कर सकते हैं तो पांच दिन में 9 इंटो 5 कितने यूनिट का काम कर सकते हैं 45 यूनिट का काम वो already complete कर रखे होंगे उसके बाद कौन छोड़के चला गया B छोड़के चला गया अगर B छोड़के चला गया तो अभी मुझे पूछा गया है कि in how many days the total work would be finished कितने दिन में total work मेरा finish होने वाला है अब total work आपका कितना यूनिट का है 100 यूनिट का इस total 100 यूनिट से आपने already कितना खतन कर रखा है 45 यूनिट का 100 से 45 यह सब लिखने की ज़रूत नहीं यह पहला question है इसलिए लिखवा रहे 100 यूनिट से अगर 45 यूनिट already complete हो चुका है तो वो बाकी कितना यूनिट का काम रहा है 55 यूनिट का ये work रहा है अब यही 55 यूनिट को कौन करेगा ये करेगा क्यूंकि B 5 दिन के बाद चला गया अगर B चला गया तो अकेला A करेगा A हर दिन कितना कर सकता है 5 यूनिट कर सकता है अगर वो 5 यूनिट कर सकता है तो ये 55 यूनिट का remaining work को complete करने के लिए कितना दिन लेगा 55 by 5 यानि कि 11 डेज लेगा तो सर क्या 11 डेज मेरा आंसर नहीं अगर मुझे सवाल पूचा जाता कि remaining work को करने के लिए को कितना time लगता तो answer 11 days आता या फिर ये पूचा जाता कि B काम को छोड़ने के बाद और additional कितने दिन लगेंगे, additional days कितने लगेंगे, तो और additional 11 days लगेंगे लेकिन इसने सवाल में क्या पूचा थोड़ा घुमा दिया, how many days the total work would be finished, कितने दिन में total काम खतम होगा, अब total काम खतम करने के लिए, क्या ये 11 दिन काफी थे, नहीं, उससे पहले भी तो 5 दिन का काम चला था न, तब जाके total unit का total काम खतम हुआ, तो यहाँ पे total पहले 5 दिन, फिर अकेला ये 11 दिन, मतलब total 16 days लगेंगे काम को complete करने के लिए, तो इस सवाल का जो correct answer होगा, वो कितना हो जाएगा, option number C, 16 days will be the correct answer for this question, लेकिन एक बात ध्यान दीजेगा, अगर additional आपको कितने days लगने चाहिए, वो पूछता तो 11, और अगर B जाने के बाद A को कितने दिन लगते हैं, तो भी 11, लेकिन यहाँ पे total कितना time लगा, इसलिए मैंने add किया और निकाला 16, clear है, अब चलिए, थोड़ा सा इसको level up दीरे-दीरे करूँगा, बढ़िया-बढ़िया सवाल करूँगा, attention ना ले, ठीक है, आप अपना काम कीजिए, क्या, pause करके, solve करना start कीजिए, और आपको कोई दूसरा काम यहाँ पे में नहीं देने वाला, ठीक है, तो दूसरा question कह रहा है कि, A and B can do a piece of work in 45 days and 40 days respectively, they begin to do the work together, but A leaves after some days, and then B completed the remaining work in 23 days, तो क्या हो, आप पूछा कि they begin to work together, but A leaves 23 days, A दोनों के काम को टुकड़ा कर सकते हैं, उन्होंने एक साथ काम करना शुरू कर दिया, लेकिन कुछ दिनों बाद A छोड़ दिया, और फिर B ने 23 दिनों में शेश काम को पूरा किया, तो यहाँ पे सवाल आप add कर दीजे, in how after how many days, A leave the work, A कितने दिन के बाद काम को छोड़ के जाता है, यह सवाल आपको पूछा जाएगा, अगर यह कितने दिन के बाद आपके काम को छोड़ के जाएगा, तो वो कैसे निकालेंगे, सबसे पहले, A अकेला कितने दिन में काम को complete करता, सर 45 days, बी, अकेला उस काम को कितने days में करता, सर 40 days, अब 40 और 45 का LCM, 45 के multiple में जाऊंगा, तो 90, यह तो नहीं जाएगा, और यह 45 का हर multiple न 5 में end होगा, 135, 180, 225, 270, 315, ऐसा करके जाएगा, लेकिन अगर मैं बात करूँ, तो 40 का multiples, तो 0 में end होगा, तो जो भी उनका LCM आएगा, वो 0 का, मतलब end में 0 होना चाहिए, तो जितने भी 5 वाले ending, 45 के multiples है, उनको लेने की कोई जरुवत है नहीं, तो अब मैं यह कह सकता हूँ, कि अगर 90 में cancel नहीं होगा, तो 90 के multiples में ही मैं जाऊंगा, LCM, और जो LCM होता है वो अपना क्या बन गया, टोटल वर्क बन गया अब 360 करने के लिए 45 देज, तो हर दिन कितना कर रहा होगा 360 by 45, 2, 4, 8 360 by 40 9, तो इसका efficiency आगया 8 units per day, और इसका efficiency आगया 9 units per day यहां तक clear है, अब बोला कि दोनों ने एक साथ काम को start किया, लेकिन कुछ दिनों के बाद A छोड़के चला गया जिसके चलते B ने remaining काम को 23 days में किया तो पूछा गया है कि total, sorry A कितने दिन बाद उस काम को छोड़के गया होगा, तो simple सा funda देखिए अगर remaining काम को B 23 days में कर रहा है मतलब B additional 23 days ले रहा है उस काम को complete करने के लिए हाँ sir, B हर दिन कितना कर पाएगा 9 units कर पाएगा, हाँ sir अगर हर दिन 9 units कर पाएगा तो आखिर के 23 days में उसने कितने किया होगा 23 into 9 क्या होगा 180, 27 यानि कि 207 units का काम B ने आखिर के 23 days में किया होगा हाँ, total work कितना था sir, 360 360 के काम से अगर 207 units के काम B अकेले करता है last 23 days में तो उससे पहले definitely कितना काम कता हुआ होगा 360 में 267 minus करने के बाद जो काम होगा उससे पहले complete हुआ होगा तो 60 से 7 गया, ये रहा मेरे पास 53, 300 से 200 गया मतलब 153 units का काम A और B ने मिलके एक साथ किया होगा फिर A छोड के चला गया होगा और B बाकी के 23 days में हर दिन 9 units करके 207 units का काम complete किया होगा तो 153 units का काम तो भईया A और B ने मिलके किया है अब जब A और B मिलके करेंगे तो हर दिन 8 प्लस 9 कितना units का काम खतम होना चाहिए 17 units का खतम होना चाहिए अगर A और B मिलके एक दिन में 17 units का काम complete कर पा रहे हैं तो इसी 153 units को complete करने के लिए उनको कितना दिन लगा होगा 153 by 17 यानि कि 17, 9 जब 153 मतलब 9 days तो A और B को लग गया होगा definitely यही 153 units का काम complete करने के लिए मतलब यही 9 days A और B मिलके काम किये होंगे उसके बार A छोड़ के गया होगा बाकी का काम 23 days में B अकेला कर रहा होगा मतलब just previous question का थोड़ा modified version तो उस एसाब से मैं कहा सकता हूँ कि अगर A और B मिलके 9 दिन तक उस काम में रहे हैं तो A definitely कितने दिन बाद गया होगा 9 दिन के बाद गया होगा तो 9 days तक A काम करने के बाद ही leave किया होगा तो correct answer यहां पे क्या होगा option number A, 9 days will be the correct answer for this question clear है, बढ़ें आगे तो यह रहा आपका next सवाल जल्दी से इसको viewed आईए pause करके एक एक बार खुद करेंगे तो ज्यादा better clarity आएगा चीक है A and B can do a piece of work in 30 days while B and C can do the same work in 24 days and C and A can do the same work in 20 days तो आपको मैंने क्या का आगे ऐसे सवालों में बिलकुल मत पढ़िए क्योंकि पढ़ने के बाद भी आपको दुबारा और एक बार उन सवालों को पढ़ना होगा तो दुबार क्यों पढ़ेंगे अगर मैं already starting में एक बार पढ़के LCM-LCM लेके efficiency तक पहुंच जाओंगा उसके बाद मैं एक ही बार में काम कतम कर सकता हूँ जैसे कि यहाँ पर क्या बोला गया ए और बी मिलके कितने देज में करते है? सर, ए और बी मिलके 30 डेज में करते है बी और सी मिलके कितने डेज में करते है? 24 डेले अब आगे मत पढ़िए सीधा LCM ले लीजे सबसे बड़ा नमबर सारे के सारे cancel कर रहे हैं तो 120 units का जो LC में वो अपना total work बन जाएगा 120 का काम करने के लिए 30 दिन तो हर दिन 4 unit का का 120 by 24 हर दिन 5 unit का का 120 by 20 हर दिन 6 unit का काम चल रहा होगा लेकिन ये जो 4 units per day 5 units per day या फिर 6 units per day ये जो कर रहे हैं कौन? 4 unit का काम A और B मिलके कर रहे हैं एक दिन में 5 unit का काम B और C मिलके कर रहे हैं एक दिन में और 6 unit का काम A और C मिलके कर रहे हैं एक दिन में ऐसा question मैंने basic में भी आपको करवाया दिया था clear होगा मेरे क्याल से they all work together for 10 days then B and C leave उन सब ने मिलके 10 days तक काम किया और उसके बाद B or C चले गए तो वो सब अगर 10 दिन तक काम करेंगे तो कितना काम खतम होगा अब कोई बोलेगा कि sir मैं बताता हूँ 5 plus 4, 9 plus 6, 15 unit sir वो लोग हर दिन कर सकते हैं 15 unit sir वो हर दिन कर सकते हैं तो 10 दिन में 150 अठे बेटा काम अपना 120 का है तुम अगर 10 दिन इन से करवाद होगे ABC 15 लेके तो 150 हो चुका है तो गलत हो गया ना तो sir हाँ sir गलत कहा हुआ गलत यहां हुआ कि 4 plus 5, 9 plus 6, 15 units per day जो है न वो कौन करते हैं A plus B, B plus C और C plus A मिलके मतलब 2 A, 2 B और 2 C मिलके 15 units करेंगे 7.5 units का काम कर रहे होंगे हर दिन और अब अगर मैं कहूं कि ABC मिलके काम कितने दिन तक किये 10 दिन तक किये तो 7.5 units हर दिन के हिसाब से अगर वो 10 दिन किये होंगे तो कितना units का काम कम्प्लीट किये होंगे 75 units का काम उन्होंने कम्प्लीट कर दिया होगा कितने days में 10 days में अब बोला कि then B and C live और उसके बाद 10 दिन तक तो ABC ने मिलके काम को किया फिर B और C छोड़ के चलेगे how many days more will A take to finish the work अब कितना और ज्यादा दिन मतलब बाकी का काम complete करने के लिए A को कितना दिन लगेगा अब पहले बताओ कि बाकी का काम है कितना अब total 120 unit से आपने complete कितना कर दिया 75, 25-20 तो बाकी का काम कितना है 45 units ये जो 45 units का काम है आपको किसे करवाने A से करवाने है मतलब मुझे A का efficiency चाहिए A का efficiency चाहिए तो clear सी बाते में A कहां से निकालूँगा जहां पे A नहीं है वहां से मतलब B और C को में target करूँगा B और C का combined efficiency कितना unit है 5 unit का है मतलब B और C मिलके एक दिन में 5 unit कर सकते लेकिन अगर आपको याद दिला दू A, B, C मिलके एक दिन में कितना कर पाएंगे 7.5 कर पाएंगे जिसमें से 7.5 में से B और C का अवदान कितना होगा 5 units का होगा तो साड़े साथ में से अगर B और C का roll 5 units का होगा तो बाकी 2.5 units कौन कर रहा होगा ए कर रहा होगा तभी तो add करने से A, B, C को 7.5 आएगा या फिर मैं ऐसे कह सकता हूँ कि B प्लस C मिलके 5 लेकिन जब उन्ही B प्लस C में A भी add होगा तो साड़े साथ तो एक्स्ट्रा जो आया है 2.5 वो कौन लेके आओगा A लेके आओगा जैसे भी concept आप सीखिए A का efficiency जब मैं 2.5 units का निकाल दूँ तो काम खतम अब 45 units मुझे A से करवाने और A का efficiency मुझे पता चल चुका है 2.5 तो time कितना लगेगा काम divided by जो काम जो करेगा उसका efficiency काम कितना बचा है 45 किस से करवाने A उसका efficiency 2.5 तो divide कर दीजे इसको 2.5 से इसको जब मैं 2.5 से divide करूँगा तो ये 25 by 10 by 10 चला जाएगा उपर 5 में काटूँगा 2 5 में काटूँगा 5 5 में काटूँगा 9 9 दुनी 18 तो clear correct answer अपना हो गया 18 कुछ गरबड हुआ क्या नहीं न 18 तो option number A 18 is the correct answer for this question तो बचा कुछा काम अगर A 18 days लेगा similarly अगर आपको B पूचता तो आप A C को target करते C पूचता तो A B को target करते तो हरे questions को आप अगर देखते जाएंगे तब जाके उनको सीख सकते हैं skip करेंगे तो आपको ज़्यादा चीज़े skip में ही चले जाएंगे आधा अधूरा जीज़ आप लेके जाएंगे तो I request y'all कि session को end तक जरूर से देखें तब आप कह सकते हैं कि basic से advance तक मैं सीखा हूँ क्योंकि मैंने complete session को ना सिर्फ देखा है बलकि साथ ही साथ ही साथ solve B क्या है that is equally important now moving on to question number 28 A can do a piece of work in 16 days B can do it in 36 days and C can do it in 48 days कुछ नहीं आपको आगे कुछ नहीं करना A कितने days में कर पा रहा है Sir A 16 days में कर पा रहा है B कितने days में कर पा रहा है Sir B 36 days में कर पा रहा है 36 days में कर पा रहा है और C कितने days में कर पा रहा है 48 days में कर पा रहा है अब सबसे पहले तो हम कहा करेंगे LCM ले लेंगे LCM लेने के लिए यहाँ पर सबसे बड़ा नंबर को हो है 48 48 के multiple में चलिए पहला multiple 48 क्या 36 cancel कर पाएगा नहीं next multiple 96 क्या 36 cancel कर पाएगा नहीं next multiple 144 36 4 जा 144 69 जा 144 done 144 units का LCM लेते ही मुझे अपना total work 144 units का मिल गया 144 काम करने के लिए 16 days तो हर दिन 144 by 16 9 unit का का 144 by 36 36 दुने 72 दो 4 unit का का 3 unit का का अब इनका efficiency मैंने निकाल दिया units per day units यह सब लिखने के आपको ज़रूरत नहीं है ठीक है मुझे पता है ना कुछ है आपकर जो सीधा यहीं तक पहुंच आए होंगे तो मेरा मोटो है कि जो इधर भी पहुंच के आए है वो भी थोड़ा सीखी जाए मतलब skip करके अब क्या बोला गया है कि चलिए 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 A, B and C start working together A, B and C मिल के काम को start किये after working 4 days A left then after 5 days B also left then in how many days C complete the remaining work तो मैं अभी यह कह सकता हूँ कि इसको per day per day को थोड़ा हटाओ मुझे थोड़ा easy side में जगा चाहिए तो आपके पास उन सबका efficiency है हाँ सर मुझे सबका efficiency मिल चुका है अब उन्होंने कहा कि A, B, C ने मिल के काम को start किया A, B, C ने मिल के काम को start किया ठीक है और 4 दिन बाद A चला गया अब A हर दिन कितना कर सकता है सरे A हर दिन 9 units कर सकता है तो 4 दिन में उसने कितना क्या होगा 9 into 4 36 units क्या होगा clear? Yes sir फिर वो बोल लाए कि 4 दिन बाद A चला गया then after 5 days B also left मतलब उसके और 5 दिन बाद B भी चला गया उसके और 5 दिन बाद मतलब ये 4 दिन रहा उसके और 5 दिन मतलब total starting से 9 दिन के बाद कौन जा रहा है? B जा रहा है तो अगर B हर दिन 4 कर सकता है तो 9 दिन में कितना करेगा? 4 into 9 36 यहां पर गलती से भी 5 multiply मत किचेगा वो क्या कह रहा है? और एक बार सुनिए after working 4 days A left 4 दिन काम करने के बाद A चला गया then after 5 days B also left उसके और 5 दिन बाद मतलब 4 के और 5 मतलब 4 प्लस 5 9 दिन के बाद B चला गया B हर दिन अगर 4 कर सकता है तो 9 दिन में 4 into 9 36 कर सकता है then वो पोल आए कि then in how many days C complete the remaining work तो C remaining work को कितने days में complete कर सकता है अब यहां पर कुछ गड़बर आप लोग करेंगे क्या? किसा है? 36, 36, 72 units का का काम complete हो चुका है 144 से 72 जाने के बाद बचा कुचा काम 72 units का है यही बचे कुचे काम को C से करवा देंगे हर दिन 3 unit के efficiency साबसे 72, बटे 3, 24 आंसर आगया 99, नहीं, गलत कर दिया आपने क्यों? क्योंकि वो पोला है कि C को remaining काम, सर वही तो निकाले 72 जाने के बाद remaining 72 नहीं, remaining कब जब B छोड़के चला गया मतलब A तो पहले 4 दिन के बाद जा चुका है B उसके और 5 दिन मतलब starting से 9 दिन के बाद गया उसके बाद जो remaining मतलब B के छोड़ने के बाद जो remaining रहता है, उसको C को करने के लिए कितना दिन लगेगा? हाँ सर, समझे तो उसके, मतलब B के जाने के बाद remaining कितना रहेगा? वो कैसे निकालेगा? अब जब B गया, starting तो 3 दिनों नहीं किया था देखिए, पढ़ लिजे, A, B, and C start working together, मतलब C starting से work कर रहा है और end तक रहेगा? हाँ सर, तो जब B नौ दिन तक काम क्या है? उस वक तक C भी तो नौ दिन तक काम किया होगा? मतलब उसने भी उसी नौ दिन के दौरान 3 इंटू 9, 27 यूनिट्स का अपना रोल प्ले किया होगा? मतलब अगर मैं बात करूं 9 दिन तक, ये तो 9 दिन तक रह नहीं सकता नाइन्थ डे, अब नाइन्थ डे के बाद जो 10 दे, 11 डे जो भी होगा वही रिमेनिंग काम को कौन करता जाएगा? अभी C करता जाएगा तो रिमेनिंग कैसे निकालेंगा? 144 से कम्प्लीटेड कितना है? 99 कम्प्लीटेड है, तो बचा कितना है? 45 यूनिट बचा है यही रिमेनिंग वर्क को आपको किस से करवाने है? C से करवाने है क्योंकि यह और भी जा चुके हैं और जब C से करवाने है, तो मुझे अभी C का एफिशेंसी चाहिए C का एफिशेंसी कितना है? हर दिन का? 3. तो C अगर हर दिन 3 के हिसाब से काम करना चालू करेगा तो बाकी का 45 यूनिट का काम करते-करते उसको कितना दिन लग जाएगा? 15 डेज लग जाएगा. तो correct answer for this question is option number C 15 days rather than 24 days. 24 में क्या mistake हुआ पता है? आपने starting से 9 दिन सीक को काम करवाए नहीं. तो गडबड़ हो जाएगा ना तीनो मिलके काम कर रहे थे. तो ये चीज़ को थोड़ा तोड़ मरोड के कुछ भी language में घुमा देगा. आपको लगेगा comment और सवाल है daily basis का लेकिन नहीं रहेगा. तो चलिए मज़ेदार लगा होगा मेरे क्याल से और शेशन को आप सभी ने like और share जरूर से किया होगा और ये आपके सामने next सवाल जबनी से इसका answer भी आप खुद try कीजिए उसके बाद हम explain करेंगे तब आप कोई better idea, better अंधाजा होगा. सवाल कह रहा है कि A, B and C can do a piece of work in 10 days, 12 days and 15 days respectively. आगे मत पढ़िये. A कितने दिन में कर सकता है? 10 days. B कितने days में कर सकता है? 12 days. और C कितने days में कर सकता है? 15 days. ये तो भहिया favorite number is scale sim यादी रख लो. 60 units का scale sim होगा और वो अपना total work बन जाएगा. Total 60 unit करने के लिए 10 तो 60 by 10, 6 unit हर दिन. 60 by 12, 5 units हर दिन. 60 by 15, 4 units per day. लिखनी रहा क्योंकि ये side में मुझे कुछ जरूरत पर सकता है. Efficient से निकालने के बाद सवाल को पढ़िये. They start the work together. But A left after working 3 days and C left 4 days before the completion of the work. मतलब तीनों ने एक साथ काम start किया. But A कितने दिन के बाद चला गया? A left after working 3 days. A हर दिन कितना कर सकता है? 6. तो तीन दिन में उसने 6 into 3 कितना किया होगा? 18 units का काम किया होगा. Done. Done. और B की बात करें, और C की बात करें. C left 4 days before the completion of the work. अब 4 दिन पहले complete. अगर मुझे पता होता कि total काम 10 दिन तक चला है, तो 4 दिन पहले चला गया सर, 6 दिन तक काम किया होगा. अगर मुझे ये पता होता कि total काम 14 दिन तक चला है, तो 4 दिन पहले गया है, मतलब सर, 10 दिन तक काम किया होगा. लेकिन total काम कितने दिन तक चला है, वो ही नहीं पता, वो ही तो पूछा गया, in how much time the whole work completed, तो अगर whole time आपको नहीं पता, तो 4 दिन पहले भी आप कहां से निकालेंगे, सर, ये cannot determine हो जाएगा, नहीं, option भी नहीं है, सारे के सारे options आपके पास visible है, तो ये सवाल को करने से पह लाजी के हदी पार कर दे, उन्होंने छोड़ के चला गया, लेकिन वो छोड़ के जाने के बावजूद भी काम complete हो रहा है, ये सोचा अपने, हाँ सर, काम तो complete हो रहा है, और अगर काम complete हो रहा है, तो definitely कोई तो ऐसा होगा, जो काम को अंजाम दे रहा होगा, यानि कि B, starting से end तक काम कर रहा होगा, और अगर B, starting से end तक काम कर रहा होगा, तो अगर काम 10 दिन तक चला होगा, तो भी 10 दिन काम क्या होगा, अगर 12 दिन तक काम चला होगा, तो भी 12 दिन तक काम क्या होगा, अगर 18 देस तक काम चला होगा, तो 18 देस काम क्या होगा, लेकिन B, मतलब कितन तो C, जितने दिन तक काम चला है उससे 4 दिन पहले ही छुटी मार्दे नहीं गया काम को तो अगर काम x येइज तक चला है तो वो 4 दिन नहीं गया मतलब 4 दिन पहले छोड़ दिया, मतलब उसने कितने दिन तक काम किये होंगे x minus 4 येज तक काम किये तो 4 unit के हिसाब से अगर वो x-4 days तक काम करेगा तो कितना complete करेगा 4x-16 और अगर अभी मैं बात करूँ तो a तीन दिन में जो करेगा b total time में जो करेगा और c total time से 4 दिन पहले तक जो करेगा उनको add करने से मेरा total work तो complete हो ही जा रहा है और total work अपने हिसाब से कितने unit का है 60 units का मतलब a का का 18 b का का 5x और c का का 4x-16 को अगर मैं मिला दो तो total काम कितने का complete हो है 60 का complete हो है यहां से मेरे ख्याल से x का value निकालना बहुत easy है 5x plus 4x 9x 18 से 16 गया तो plus का 2 प्लस का 2 इधर आया तो minus का 2 60 से 2 गया तो 58 तो x का value प्यारा सा 50 प्यारा सो नहीं है 58 by 9 हुआ 9 6 जा 54 54 जाने के बाद remainder बच्चा 4 by 9 तो correct answer हो गया यहां पर 6 whole 4 by 9 यानि कि option number a is the correct answer for this question और यह सवाल को मैं और यह थोड़ा easy रख पा रहा था रखना चाहता था लेकिन ऐसे values में रखना में जारूरी इसलिए समझा क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं जो इनका logical approach से start कर देते हैं सर तीन दिन तक काम नहीं क्या होगा यासे क्या होगा वो 12 यासे क्या होगा वो सोच सोच के एक unique way निकालने के लिए time के साथ negotiation कर रहे हैं बहुत जल्दी पकड़ में आ जाएगा लेकिन हमेशा यह माईने नहीं कि if hold days में आएगा कभी कभा fraction में भी आ सकता है तो वहाँ पर थोड़ा ज्यादा टाइम ले जाएगा तो आप कभी भी लॉजिकल चक्कर में मत रहे हैं question display हुआ time निकाल लिए efficiency निकाल लिए काम खतम कीजिए न क्यों इतना ज्यादा सोचने जितना ज्यादा सोचेंगे दिमार्ट पर ज्यादा प्रिशर आएगा तो गल्ती होगा अब यह रहा आपके सामने गजब सा question और हाँ मैं और भी बहुत से सवाल ऐसे leaving joining के उपर करवाओंगा लेकिन अभी के लिए मैं आपको सिखा रहा हूँ जब मैं practice questions last में end में करवाओंगा और high level questions करवाओंगा तो इनी चीज़ का बहुत important role रहने वाला है एक छोटे छोटे concept का तो इसलिए हर concept को सीखते चलिए आगे और भी different different kinds के questions में करवाओंगा यह मत सोचेगा कि leaving और joining का इतना ही questions था यह गलती मत सोचेगा पी टेक्स 10 days to complete 40% of a task वाइल क्यू टेक्स 18 days to complete 75% of a task अब देखिए यहाँ पे मैं यह कह सकता हूँ कि पी जो है वो 40% का 40% का मतलब मैं यह कह सकता हूँ कि 40% का मतलब 2 by 5 है यह तो मैंने percentage में पढ़ा है यहाँ फिर 40 by 100 कर दीजे 20 में cancel कर दीजे 2 by 5 तो टू-फिक्त काम को करने के लिए 10 days ले रहा है तो मैं कह सकता हूँ कि अगर टोटल वर्क 5 का होगा यहाद है तबसे फिफ्त कुशिन शायद आज का फिफ्त कुशिन फॉर्थ कुशिन आज का ठीक है तो 2 unit करने के लिए अगर 10 दिन ले रहा है तो एक unit करने के लिए definitely 5 एक unit करने के लिए अगर 5 दिन तो total 5 उनिट करने के लिए 5 इंटो 5 25 days ले रहा होगा कौन भी या फिर मैं यह से भी कह सकता हूँ कि 40% का जो time है वो 10 days के बराबर है क्यों कि हमेशा यहां पर 43% होता तो इसका तो और fractional value नहीं होता लो तो यह भी जानना जरूरी है कि 40% करने के लिए 10 days तो total 100% करने के लिए unitary कैसे डालेंगे 10 upon 40 into 100 अब अगर मैं यहां पर 0 के साथ 0 काटू 100 by 4 यह कितना आगया आपके पास 25 तो जैसे करना है आप वैसे कीजिए मुझे उससे कोई problem नहीं है सिमिलली Q की बात करें तो Q यहां पर 75% इसा नोल वैल्यूज ना 75% is equal to 3 by 4 75% is equal to 3 by 4 तो 3 4th काम करने के लिए वो कितना days ले रहा है 3 4th काम करने के लिए वो कहां गया 18 days मतलब अगर total काम 4 unit काथ होगा तो उसका 3 unit करने के लिए 18 दिन लेगा मतलब एक unit करने के लिए 6 दिन तो total 4 unit करने के लिए 4 into 6 24 days ले रहा होगा तो इन दोनों से मैं घुमा फिरा के बस यह आपको बताना चाहता हूँ कि P एक काम को अगर 25 days में कर रहा है तो Q उसी काम को 24 days में कर रहा है LCM ले लिजे consecutive numbers ना उनका LCM कोई common ही नहीं आएगा और अगर common नहीं आएगा तो उनका LCM हमेशा क्या होगा इन दोनों numbers का product So remember one thing for any consecutive natural numbers the LCM is equal to the product of these numbers तो 25 into 24 अगर मैं कर दूँ तो this will be 600 तो LCM आपका अगर 600 units का आ गया तो 600 करने के लिए अगर 25 तो दिन तो हर unit करने के लिए हर दिन 24 unit और ये तो divide उल्टा हो जाएगा यहां तक clear है अब वो बोला है P and Q start a work together but P leaves the work after a few days P और Q दोनों मिलके एक काम को start करते हैं लेकिन कुछ दिनों के बाद P उस काम को छोड़के चला जाता है Q continue to work alone for 3 days Q अकेला 3 दिन तक काम करता रहता है If 63% work is still left अगर 63% का काम अब भी बचा हुआ है How many days did P leave the work कितने दिनों के बाद P उस काम को छोड़के चला के हैं अब मेरे ख्याल से यह 25 और 24 अगर आप लोगों का clear होगा तो मैं उपर से थोड़े कुछ हटाना चाहता हूँ हो सकता है तो एक screenshot अभी से ले लीजे ठीक है उसके बाद merge कर देजेगा अगले screenshot को ठीक है तो अगर screenshot ले लिया होगा मैं उपर वाला part को मिटा दिया अब मैं यह कह सकता हूँ कि P और Q मिलके काम कितने दिन तक कर रहते हैं सर पता नहीं तो suppose मैं कह सकता हूँ कि P और Q अगर मिलके काम करेंगे तो P हर दिन 24 और Q हर दिन 25 के इसाब से हर दिन का 49 units complete होना mandatory है हर दिन अगर 49 units खतम होगा तो suppose P और Q ने x days तक मिलके काम क्या तो कितना unit का काम खतम हुआ होगा 49X का काम खतम हुआ होगा अब X days के बाद P suppose छोड़ के चला गया है P छोड़ के जाने के बाद Q क्या करता है Q अकेले 3 दिन तक काम करता है Q हर दिन कितना कर सकता है 25 तो 3 दिन में उसने कितना क्या होगा अगर अभी भी 63% का काम बचा हुआ है तो क्या मैं यह कह सकता हूँ कि total का 37% काम उन्होंने complete कर दिया होगा तो total उन्होंने इतना काम complete किया होगा और वो जो काम है वो किसके साथ बराबर होगा total work का 37% के बराबर होगा P और Q अगर मिलके काम करेंगे तो 24 प्लस 25 हर दिन 49 का काम खतम होगा, done, P और Q मिलके काम तो start करते हैं, लेकिन P कुछ दिन के बाद छोड़के चला जाता है, मान लिजे कि P X days के बाद छोड़के चला जाता है, तो 49 अगर एक दिन चलता तो 49 into 1, दो दिन चलता तो 49 into 2, अगर X days तक चला होगा, तो 49 into X का काम खतम होगा, उसके बाद तो P चला गया लेकिन Q अभी 3 दिन तक काम करता है, Q continue to work alone for 3 days, तो Q हर दिन का अगर 25 कर सकता है, तो 3 दिन में 25 into 3 क्या होगा, मतलब दोनों ने कुल मिला के 49 X plus 25 into 3 का quota complete क्या होगा, इतना काम क्या होगा, और उन जो काम का काम लिप्टा दिया होगा, तो जो काम उनोंने लिप्टा आया है, वो total 600 का 37 परसंट के बराबर है, अगर इसी चीज़ को मैं solve करूँगा, 180, 42, 222, 75, 49 X, यह आपका हो गया, अगर यह 225 होता तो 75 जाता तो 1500, 1500 से और 3 कम, यानि कि यह 147, तो अगर 49 X बराबर 147, तो X बराबर आपका हो गया, 147 by 49, जो कि 49 3 जा 147 होता है, तो X का value 3 आ गया, X क्या है, P और Q जितने दिन तक मिल के काम के है, मिल के कब तक काम के था, जब तक P ठी था, जब P छोड़ के चला गया, तो और वो काम मिल के नहीं कर रहे थे, तो यानि कि मैं यह कह सकता हूँ कि 3 दिन के बाद P छोड़ के गया है, और सवाल भी मुझे क्या पूचा है, How many days did P leave the work तो कितने दिन में P छोड़ के चला गया तीन दिन में छोड़ के चला गया तो correct answer for this question is option number C 3 उमीद करता हूँ कि जितने भी concept आपको सीखने ते living, joining वाले मुँँ मैंने गजब से आपको सिखा दिया है अब बारी है सबसे important, interesting, जबरदस concept को जाने के जो कि है alternate days का concept alternate days concept में आप हमेशा unitary method लगा देते हैं लेकिन आज मैं पूरा proof के साथ आपको बताऊंगा कि why unitary method is not applicable in case of alternate days problem तो अगर आपको अभी तक्षिशन मज़ेदार लगा होगा तो give it a thumbs up और शाथी साथ share is mandatory तो share the video as much as possible thank you so much बढ़ते हैं अपने next category जो की है alternate days concept के और चलिए तो दोस्तों कहने को alternate days के जितने भी problems होते हैं वो वही concept LCM का ही follow करते हैं और उन्हीं LCM के concept से हम इन सब को बना सकते हैं लेकिन यहाँ पे छोटा सा twist है और अगर यह twist आपको नहीं मालूम तो definitely आप सभी के answers गलक्त आ रहे होंगे और वो twist को एक hint की तरह में आपको देना चाहता हूँ कि यहाँ पे आप unitary method नहीं लगा सकते जितने लोगों को पता नहीं है unitary क्या है alternate क्या है वो तो मेरे साथ वक्त गुजारेंगे तो सब कुछ समझेंगे लेकिन जितने लोगों को यह पता है कि unitary नहीं लगता मैं आपसे पूछना चाहता हूँ किया कभी आपने सोचा है कि क्यूं नहीं लगता तो reason जान लीजे जिन्दगी बार आपको यह चीज़ें नहीं डराएंगे कि तो मैं reason के साथ यहां पर प्रूफ करने वाला हूँ कि क्यों unitary नहीं लगता नेकिन उससे पहले क्या है यह alternate concept क्या है यह unitary method सब कुछ एक के बाद एक बारी किसे सीखते हैं basic सवाल से start करते है A can complete a piece of work in 6 days and B in 7 days respectively एक काम को A 6 days में complete कर सकता है और उसी काम को B 7 days में complete कर सकता है if they work for a day alternately in how many days the work will be finished if A begins the work अगर वो alternately एक एक दिन काम करेंगे और वो भी A से शुरुआत करके तो कितने दिन में काम complete होगा sir alternate मतला यहां पर together काम नहीं करना पहला दिन अगर A करेगा तो दूसरा दिन B करेगा तीसरा दिन A, फिर चौथा दिन B A, B, A, B, A, B इसलिए इसको alternate कहा जाता है तो alternate days में again उसने क्या कहा कि start A से होता है क्या sir उसका कुछ रोल था उसका भी रोल है सब कुछ बताने से पहले में आपको सीधा सचीज पूचने आचाता हूँ अब तक मैंने आपको जो सिखा है वो आपने किया? नहीं, सर वो तो हमने नहीं किया L-CM भी ने लिया इतना अगर आप पीछे रहेंगे तो जमाना आगे निकल जाएगा तो 6 और 7 का L-CM अगर मैं कहूँ टोटल वर्क 42 यूनिट्स का अगर A करेगा तो हर दिन 42 by 6 7 यूनिट्स कर सकता है और अगर B करेगा तो 42 by 7 6 यूनिट्स बी कर सकता है इतना आपको भी निकाल के रखना है उससे आगे मेरा काम है इतना तक आपका काम दा अब यहां से अगर मैं कहूं कि alternate ले तो यानि कि पहला दिन यहां पे कौन काम करेगा पता नहीं लेकिन जो भी काम करेगा अगला दिन दूसरा वाला बंदा काम करेगा फिर तीसरे दिन तक जो स्टार्ट किया था उसके पास चलाएगा सर फूर्थ डे में फिर alternate बंदा फिप्त डे में alternate सिक्स डे में alternate ऐसे करते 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 चिलेंगे यहाँ पर एक चीज उसने mention किया है ए बिगिन्स दवर्क सर इसका कुछ रोल है बताते हैं अगर ए बिगिन करेगा तो पहला दिन ए करेगा दूसरा दिन बी को चला जाएगा तीसरा दिन ए बी ए बी ए बी ऐसे हैं यहाँ पर अगर कोई आपको और इवन का concept समझाता है तो बेकार concept है वो बिलकुल मत सीखे है और इवन का concept बिलकुल मत सीखे है simple सा फंडा मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पर अगर मैं कहूँ कि A पहला दिन करेगा A हर दिन कितना कर सकता है 7 unit तो पहला दिन 7 unit का काम complete होगा second A B करेगा तो कितना करेगा 6 फिर A 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, ऐसा करके चलेगा लेकिन यहाँ पर एक pattern आपको पता होना चाहिए कि अगर मैं देखू 7 और 6 को add करने से कितना आ रहा है सर 13, 7 और 6, 13, आगे के 7, 6, 13, 13, 13, 13, 13, 13, मतलब मैं यह कह सकता हूँ कि अगर मैं दो दिन की बात करूँ, दो दिन में मिला के 13 unit का काम खतम होते चल थर्ड, फोर्थ, 13, 56, 13, 7, 8, 13, मतलब हर दो दिन में 13 unit का काम कम्प्लीट होगा, तो मैं यह कह सकता हूँ कि 13 units का काम कम्प्लीट होने के लिए, 13 unit का काम कम्प्लीट होने के लिए, कितना दिन लग रहा है, अब हर 13 को करने के लिए, 1st second, 3rd, 4th, 56, मतलब हर 2 दिन में चल रहा है, तो 2 days लग रहा है, यहां तक concept clear है, अभी आपको मैं unitary method क्या है, वो सिखाता हूँ, कि अगर 13 apples को 2 रुपया, तो total 42 apples को कितना होगा, 2 by 13 into 42, लेकिन वो यहां पे नहीं लगेगा, सर, क्यों नहीं लगेगा, अब जितने लोग जानते नहीं है, या फिर जानते हैं, मैं सब को यह चीज explain करने वाला हूँ, कि अगर मैं यहां पे 1 unit को 2 by 13 कह दूं, तो वो गलत हो जाएगा, सर, मैं समझा नहीं, थोड़ा बारी किसे बताईए, unitary method कहां पे लगता है, अगर मैं आपसे कहूंगा, कि अगर 2 apple को 8 रुपे, तो 3 apple को, सर, 12, कैसे, 2 apple को अगर 8 रुपे, तो 1 apple को 4 रुपे, तो 3 apple को 4 into 3, 12, मतलब आपने पहले एक unit of apple, एक single apple का price निकाला 4, और उसके बाद आपको 3 apple ज़रूरती, तो 4 into 3, 12 क्या, 2 days में 13 units यह तो सब को पता है, लेकिन 2 days में 13 units सच है, लेकिन क्या मैं यह कह सकता हूं कि 1 day, एक दिन में 6.5 हो रहा है, नहीं, क्योंकि पहले दिन, एक दिन 7 हो रहा है, दूसरे दिन 6 हो रहा है, मिलाने से 13 हो रहा है मतलब यहाँ पे एक दिन में 6.5 यूनिट अगर मैं बता दूँ तो वो गलत हो जाएगा इसलिए मैं यूनिटरी नहीं डाल सकता हर एपल का प्राइस सेम है लेकिन यहाँ पे हर डेली हर दिन सेम यूनिट का काम नहीं हो रहा है तो अगर यूनिटरी में डाल नहीं सकता तो कैसे करूँगा आपको इतना तुमें बता सकता हूँ कि पहला 13 करने के लिए 2 दिन लगे और 13 करने के लिए और 2 दिन मतलब 13 और 13 26 करने के लिए 2 और 2 चार दिन लगेंगे मतलब हर 13 के multiple में जा सकता हूँ अब देखिए 13, 13, 13 यानि कि 39 करने के लिए तीन बार ये pair को अगर मैं add करूँ 1st second, 3rd, 4th, 6, 6 days लगेगा सर्ष कहना क्या चाते हैं, मैं कहना ये चाता हूँ कि 13 unit को करने के लिए अगर 2 days तो 13 का second multiple यानि कि 26 करने के लिए 2 का second multiple 4 days लगेगा 13 को 3 बार multiply कर दूँ तो 39 unit करने के लिए 2 को 3 times 6 days लगेगा मतलब हर 13 को अगर करने के लिए 2 days लग रहा है तो उसी तरह मैं 13 के multiples में जा सकता हूँ अब अगर मैं 13 के multiples में जा सकता हूँ तो total काम मुझे कितने करवान है? 42 उसको तो exceed नहीं करना है तो उसको अगर मुझे exceed नहीं करना है तो मैं यहाँ पर यह कह सकता हूँ कि 13 unit का काम करने के लिए अगर 2 days तो 13 का multiple जो 42 के अंदर हो वो कौन है? तरह 3 times में multiply कर सकता हूँ तब जाके मैं 42 के नीचे रहूँगा कहां तक रहूँगा? 39 units पर बैठा हूँगा अब अगर 13 का 3 गुना काम करना है तो time भी तो 3 गुना लग जाएगा तो 2 into 3 39 units को करने के लिए कितना days लग जाएगा? 6 days यह तो आपके सामने ही है ना यह तो आपके सामने 13, 13, 13, 13, 13, 9, 6 तो यह मैंने कहां से निकाला? 42 तक मैं जाओंगा वो भी 13 के multiples में है अब 39 units करने के बाद 60 days तो लग गया लेकिन क्या मेरा काम complete हुआ? नहीं सर मेरा तो काम 42 units का है तो मैंने आपसे पूचा कि और कितना unit का काम बचा है? सर 39 मैंने कर दिया 42 total था? मतलब सर और भी 3 unit के काम मुझे करने है अब यहाँ पर important चीज़ है अब यह 3 unit के काम किस से करवाने है? अब तो 13 दिन, मतलब 13 unit तो है नहीं कि मैं 2 दिन का पैर लूँ अब यह 3 unit का काम किस के पास जाएगा पता है? जिसने काम start किया होगा इसलिए उसने कहा कि कौन start कर रहा है A begins the work that's the important point over here कि कौन काम को start करता है जो काम को start करेगा finally जो remaining work होता है multiply करने के बाद जो extra work रहता है वो उसी को assign किया जाता है जिसने काम शुरू किया होगा यहाँ पे काम किसने शुरू किया था? A ने सुरू किया था तो यह 3 unit का काम किसके पास जाएगा A के पास जाएगा और कितना time लगेगा उसका मैं पहले shortcut बता दू जो आपके minimum होना चाहिए उसके बाद उसका basic बताँगा shortcut यह कहता है कि आप पहले लिख दो कि कितना unit का काम बचा है 3 unit का काम बचा है लिख दो 3 3 unit का जो remaining काम है किसके पास जाएगा सर जिसने काम start क्या होगा उसके पास मैंने का किसने start किया सर A ने start किया A का efficiency कितना है सर A हर दिन 7 कर सकता है तो A का जिसका भी starting work होगा उसका efficiency को यहाँ पे divide कर दो तो 3 by 7 तो 6 complete दिन लगेंगे उसके साथ यह additional और 3 by 7 days लगेगा तो total time जो होगा वो कितना हो जाएगा 6 whole 3 by 7 days यानि कि option number A 6 whole 3 by 7 is the correct answer for this question but now the doubt now the confusion arises कि यह 3 by 7 कहां से आया अब इतना तक तो confirm है कि cycle complete होने के बाद 39 complete होने के बाद अभी next अपना 7th day start होता और वो कौन start करता जिसने actual में काम start किया था इसलिए मैंने कहा कि cycle complete होने के बाद हमेशा बचा कुछा काम किसके पास जाएगा जिसने काम को शुरू किया होगा तो यह कौन है A मैंने क्या का जितना काम बचा है उसको लिख दो 3 जिसके पास जाएगा उसका efficiency साथ divide कर दो answer निकला लेकिन वो कहां से है वो मैं बता रहा हूँ A जो है वो 7 units एक दिन में कर सकता है हाँ सर A जो है वो सर 7 units एक दिन में कर सकता है तो वो एक unit करने के लिए कितना दिन ले रहा होगा सर 1 by 7 days ले रहा होगा अगर एक unit करने के लिए 1 by 7 days ले रहा है तो बचा कुचा 3 unit करने के लिए वो कितना दिन ले रहा होगा सर 1 by 7 into 3 यानि कि 3 by 7 days ले रहा होगा तो ये जो step है आप उमीट कीजे और directly पहुँची अपने answer की और कैसे बचा कुछा काम लेकि दीजे तीन divided by कर दीजे जिसने काम स्टार्ट किया उसका efficiency तो correct answer हो गया 6 complete days और एक days का 37 यानी कि 6 whole 3 by 7 मुझे पता कि मता है कि पहला सवाल मैंने explain करने में थोड़ा time लिया लेकिन मेरे ख्याल से बहुत से doubts, बहुत से confusions मैंने clear किये है but still जो लोग beginners है अगर उनको कोई भी doubt हो रहा है तो second सवाल है मैं यहां से चार अलग-अलग किसम के questions आपको करवाँगा आप ज्यादा attention मत लीजे अब यहां पे और first second, third, fourth भी लिखने की जरूरत नहीं अब मैं आपको गजब का चीज़ बताने वाला और important तो कोई भी question को skip मत कीजे अगर आपका answer tally मिल भी जा रहा है match भी कर जा रहा है फिर भी एक बार solution देखे क्योंकि मैं कुछ ना कुछ तो आपको हटके जरूर से बताओंगा इस concept में लेकिन एक बार pause करके करेंगे तो आपका development होगा definitely A, B and C can do a piece of work in 20 days, 25 days and 30 days respectively आपको पढ़ना नहीं आगे, सीधा लिखना है 20 days में कर सकता है A, कितने days में कर सकता है 20 days में कर सकता है B, 25 days में कर सकता है C, 30 days में कर सकता है यहां तक clear है, आपका काम, हिलसेम ले लो 20, 25, 30, 120 180, 60, 1, 240 200, 300, 300 में आ जाएगा रहा यह उसे छोटा कुछ हो रहा है, मुझे तो 300 दिख रहा है मैं 300 के साथ जा रहा हूँ, ठीक है LCM 300 लेने के बाद वो मेरा total work बन गया अब total 300 unit का काम करने के लिए 20 दिन ले रहा है, तो हर दिन वो 300 divided by 20, 15 units कर रहा होगा per day, 300 divided by 25, 12 units per day, 300 divided by 30, 10 units per day इतना काम complete होने के बाद यहाँ पर क्या कहा गया, in how many days will the work be finished, if they do it alternately, where A begins the work अगर A काम को शुरू करें, तो alternate में काम को complete करने के लिए कितना दिन लगेगा, सच में आप ऐसे लिखेंगे 1st, 2nd, 3rd, 4th, 56th, A, B, C नहीं लिखना है, आपको सीधा है क्या करना है, कि sequence ABC का हो, या CBA का हो या BCA का हो, BAC का हो आपको हर एक बंदे से एक एक दिन काम करवाने है हर बंदा अगर एक दिन काम करेगा, एक एक दिन काम करेगा तो A अपने एक दिन में 15 unit B अपने एक दिन में 12 यूनिट और C अपने एक दिन में 10 यूनिट करेगा मतलब कोई भी उनका सीक्वेंस हो अरे मेरा काम 10 यूनिट का है तो मुझे आज काम दो मैं 10 यूनिट करूँगा कल भी देने से 10 यूनिट जिस भी दिन दोगे तो मैं 10 दिन, मतलब 10 unit करूँगा तो उस हिसाब से अगर मैं सब को add कर दूँगा पहले तो 15 प्लस 12 प्लस 10 यानि कि 37 units का काम कब complete होगा पता है जब मैं 3ों को एक एक दिन काम करवा दूँ sequence मुझे matter नहीं करता है 3ों को अगर मैं 1 एक दिन का काम swap दूँ तो वो 15 प्लस 12 प्लस 10 37 units का काम complete कर देंगे और अगर मैं 3ों को एक एक दिन काम करवा दूँ तो sequence जो भी हो एक एक दिन अगर 3 लोग मिलके काम करेंगे तो definitely उन्होंने 3 दिन लिया होगा किसी ने एक दिन, किसी ने एक दिन, किसी ने एक दिन सीक्वेंस मुझे मैटर नहीं है लेकिन इस सवाल में सीक्वेंस क्या है A, B, C तो यह कहां से पता, कुछ पता नहीं किया तो respectively A, B, C का सीक्वेंस था A से शुरू हो रहा है, तो B के बात सीखिया आएगा तो यहां पर मैं यह कह सकता हूं कि पहला दिन A करेगा 15 दूसरा दिन B करेगा 12 तीसरा दिन C करेगा 10 मतलब 37 उनिट खतम होने के लिए एक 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 तीन दिन लगेगा सीक्वेंस अगर सर C, B, A होता तो भी 37, 3 सीक्वेंस अगर B, C, A होता 37, 3 A, C, B होता 37, 3 C, A, B होता 37, 3 इसमें कोई चेंदस नहीं लेकिन ट्विस्ट कब आएगा जब मैं यहाँ पर multiples के बाद आपके remaining work को करवाँगा तब ट्विस्ट आएगा तो 37 units 3 days निकलने के बाद मैं अभी आपको क्या सिखाया था कि 37 के multiple में जाए 300 के नीचे रहिए तो 300 के नीचे अगर मैं 37 का 8th multiple पकड़ लू 30 का 8 times 247 का 8 times 66 यानि कि 296 units में कर पा रहा क्योंकि वो 300 के नीचे है 9th मत जाएगा 8 गुना अगर मैं काम करवाँगा तो वक्त भी 8 गुना लग जाएगा तो 3 का 8 गुना यानि कि 24 दिन तो इतना काम करनते में गुजर जाएगा लेकिन क्या अभी तक काम कम्प्लीट वा नहीं सर टोटल 300 था लेकिन मैंने अभी तक 296 कम्प्लीट किया तो और बचा कितना 4 units अब यही पे twist है यही पे ही sequence matter करता है कि यह 4 unit का काम कौन करेगा जिसने काम सुरू किया होगा और इस सवाल में काम कौन सुरू कर रहा है A begins the one तो यह काम A करेगा तो कितना दिन लगे मैं आपको पताया था कि सबसे पहले तो कितना काम बचा है वो लिख दो 4 फिर जिससे करवाने है A उसका efficiency 15 divide कर दो तो अगर मैं कहूँ 24 days complete तो लगना ही लगना है और एक दिन complete नहीं सिर्फ 4 by 15 टाइम में बन जाएगा तो 24 complete दिन और 4 by 15 यानि की correct answer आपका कितना हो गया 24 whole 4 by 15 days सर अगर यह CBA का sequence होता तो याद रखिए इतना तक तो same रहेगा sequence चाहे जो भी हो तीन बन्दे अगर alternate में काम कर रहे है और अगर C से start होता तो यह 4 unit का काम में C से करवाता उपर लिखता 4 क्यूंकि बचा है 4 लेकि नीचे लिखता C का efficiency 10 4 बटा 10 यानि की 2 बटा 5 तो answer हो जाता 24 बटे 2 बटा 24 whole 2 by 5 clear है तो यहाँ पर sequence का matter बस इतना है कि end of the work कौन remaining वाला करेगा clear है तो बढ़ते हैं अभी आगे next check twisted सवाब कजब का है could try कीजिए confidence high होगा कीजिए A, B and C can do a piece of work 11, 20 and 55 days respectively 11, 20, 55 पहले इनका LCM लिकाल तो काम खतम करो A, 11 days B, 20 days C, 55 days LCM बेटा 55 और 11 55 का एक factor 11 मतलब 55 का जो भी multiple होगा वो 11 में cancel हो ही जाएगा तो 11 को भूल जाएए सिदा focus कीजिए 55 और 20 में cancel होने वाले numbers 55 का double multiple 110 नहीं हो रहा third multiple तो जाएगे नहीं odd आजाएगा fourth multiple 220 20 जा रहा है 220 by 20 11 units हर दिन 220 by 55 4 units हर दिन efficiency आने के बाद अब मुझे बोला गया है कि A work continuously and B and C work alternately with A in how many days total work be finished मतलब A हमेशा काम करेगा continuously काम करता रहेगा हर दिन लेकिन उसके साथ साथ B और C alternate पे जुड़ रहे होंगे मतलब आज A, A को तो हर दिन करना है आज अगर A के साथ B जुड़ा तो कल C फिर अगले दिन B, C, B, C, B, C ऐसा करके जुड़ेंगे तो यहाँ पे मुझे sequence कौन पहले alternate में start हो रहे है वो clearly mention नहीं किया गया कि B and C work with alternately with A starting with B ऐसा कुछ नहीं दिया गया तो sir can or demand नहीं अगर कुछ mention नहीं किया जा रहे अपना assumption ले लिया कि B, C, B, C का B, C का sequence चलेगा हर दिन A को तो रहना है पहला दिन A के साथ B रहेगा तो दूसरा दिन A के साथ C रहेगा फिर A के साथ B रहेगा तो फिर A के साथ C रहेगा ऐसे करते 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 चलेगे फिर A, B, A, C, A, C, A, B, C A हर दिन कितना कर सकता है 20 B हर दिन कितना कर सकता है 11 20 C कितना कर सकता है यह लिखने के जरूरत नहीं आपको पता चल जाएगा 20 11 20 C कितना कर सकता है 4 अगर मैं देखूं तो यहाँ पे 31 यूनिट्स का कम पहला दिन हुआ 24 यूनिट्स का कम 2nd day में हुआ 31, 3, 24, 4 तो यहां पर मैं यह कह सकता हूँ कि 31 plus 24 को अगर मैं add कर दू तो 55 units का काम 55 units का काम हर 2 दिन में हो रहा है समझे में आ रहा है पहले 2 दिन में क्योंकि यह पहला दिन है यह दूसरा दिन है यह तीसरा दिन है और यह 4th day है पहले दिन में A plus B दूसरे दिन A plus C A plus B, A plus B, A plus B, A plus C ऐसे करके चलेंगे तो पहले 2 दिन में 55 फिर 3rd और 4th अगले 2 दिन में और 55 और अगले 2 दिन में और 55 मतलब ऐसे करते 55 55 55 हर 2 दिन में complete होते जाएंगे तो एक रास्ता मुझे मिला कि 55 units complete होने के लिए 2 days लग रहे होंगे अब मुझे 55 के multiples में 220 तक पहुंचना है अब यहाँ पे उससे नीचे क्या मैं exactly 220 पे पहुंच सकता हूँ कैसे 55 for 220 यहाँ में पता है तो अगर मैं 55 का 4 गुना कर दूँ तो अगर मैं काम 4 गुना कर दूँगा तो वक्त भी मुझे 4 गुना लग जाएगा 55 का 4 times यहाँ नी कि 220 units को actual में complete होने के लिए 2 into 4 8 days लगने चाहिए क्या और कुछ remaining work है? नहीं, क्या कुछ remaining work होता तो start जो करते इसके पास जाता? अगला सवाल है उसके confused मत हो यह तो exactly मैं यहाँ पर सिखाना चाहता था कि कभी कबार exact multiples में होंगे तो कम करके लेनी की ज़रूत में exact multiple को ले लिजे तो 55 का 4 times 220 units को complete करने के लिए 2 का 4 times 8 days exactly लगेंगे, कोई काम एक्स्ट्रा बचेगा नहीं तो किसी के पास जाएगा नहीं, तो कोई fraction आईगा नहीं, तो यह था आपका पूरा सवाल इस तरह से आपको solve करना है अब बढ़ते हैं, last सवाल alternate का, एक बार खुद try कीजे, फिर आपको लगेगा कि हाँ, आज सीखा है, अच्छे से सीखा है, गजब से सीखा है, ठीक है और अभी तक अगर शेशन पसंद आ रहा होगा तो I request you all की शेशन पर इबला एक को शेर जरूर से कीजिएगा आपका काम बस इतना ही है और आपसे expectation बस इतना ही है A can do a piece of work in 30 days B can do in 45 days and C can do the same work in 60 days A 30 B 45 C 60 60 के multiple में जाएए 120 180 में काम बन जाएगा 180 units का जो LCM है वही अपना total work बन जाएगा 180 by 30 6 unit is का efficiency 4 units is का efficiency 3 units is का efficiency अब मैं यह कह सकता हूँ If on the first day A worked alone पहला दिन A अकेला काम करेगा चीक है On the second day A plus B A and B work together दूसरे दिन A और B मिलके काम करेंगे And on the third day A and C work together तीसरे दिन में A और C मिलके काम करेंगे If they repeat the cycle as follows और वो उसी cycle को follow करेंगे फिर A अकेला फिर A के साथ B फिर A के साथ C फिर A अकेला A के साथ B A के साथ C A A B A C A A B A C ऐसे चलेगा तो बोला गया कि तेन इन How many days the total work be completed कितने दिन में total काम कम्प्लीट हो जाएगा पहला दिन अगर A अकेला काम करेगा तो कितना unit का काम कम्प्लीट करेगा 6 दूसरा दिन A और B जब मिलके काम करेंगे तो 6 plus 4 कितना काम कम्प्लीट करेंगे 10 30 जब A और C मिलके काम करेंगे तो 6 plus 3 9 units A अकेला 6 A B 10 यहीं पर लिखा है A C 9 यह भी लिखने के ज़रूरत नहीं आपको पता होना चाहिए कि इस से 3 दिन में जो होगा सीक्वेंस अगर वही बर करा रहे यूनिट का काम कम्प्लीट होने के लिए 1, 2, 3 दिन लग रहा है मतलब 25 units के काम को कम्प्लीट करने के लिए 3 दिन तो लगी जाएगा अब 25 के multiple में मुझे 180 तक पहुंचने है कहां तक पहुंच सकते हैं 25 का 7th multiple अगर मैं कहूं तो 175 होता है 25 का table तो यादी होगा न तो 25 का 7 गुणा अगर 175 है तो काम अगर मैं 7 गुणा कर दूँगा तो वक्त भी तो 7 गुणा लगना चाहिए तो इतना काम complete होने के लिए 21 दिन तो लगी जाएगे और 21 दिन लगने के बाद भी अभी मेरे काम बचे हुए हैं कितने यूनिट के काम अभी 5 यूनिट के काम मेरे बचे हुए हैं ये 5 यूनिट का जो बचा कुछा काम है किसके पास जाएगा जिसने काम शुरू किया था काम शुरू किसने किया था ए ने अकेले किया था अगर ए ने अकेले किया था तो एका efficiency कितना है 6 unit का है तो मुझे लिखना है remaining काम कितना बचा 5, किस से इस करवाने है ए से उसका efficiency कितना है 6 तो 5 by 6 21 complete दिन लगेंगे और उसके साथ सा next day का 5 by 6 ताइम यानि कि 21 whole 5 by 6 days will be the correct answer for this question I hope कि जो भी आपके alternate days वाले सवाल होंगे आप गजब से इसी approach में कर सकते हैं तो LCM का बहुत अच्छे से मैंने आपको role सिखा दिया चाहे हम basic में घुमाफिरा के बात करें या फिर लोग join या leave करें वहाँ पे बात करें या फिर alternate पे बात करें आगे और भी unique unique word problems भी मैं आपको करवाँगा उटपटांग वाले लेकिन उससे पहले मैं इस LCM से हटके थोड़ा efficiency के और जाना चाहता हूँ क्योंकि efficiency is one of the most important topics और efficiency में अगर आप LCM को घुसेड दिये तो चीजे मतलब जान भूज के आप लिंदी कर देंगे तो अभी मैं LCM को avoid करके थोड़ा efficiency के और जाना चाहता हूँ कि efficiency वाले सवाल जो होंगे उनको track कैसे करेंगे और once आपको बता चल जाए कि efficiency based सवाल है तो एक चीज़ आपके ध्यान में होना चाहिए कि यहाँ पर मुझे LCM कती ही नहीं लेना है पूरा कोशिस यह रहेगा कि without LCM we have to solve efficiency based problem so next move on to our next category that is problems based on efficiency and if you like the session then do hit the like button and share the session as much as you can तो चलिए बढ़ते हैं अपने next time के आख चलिए तो दोस्तों अकसर हम efficiency based सवाल solve तो कर लेते हैं लेकिन उसका perfect approach नहीं सीख पाते हैं क्योंकि हम अकसर उनमें भी LCM को घसीड ले आते हैं लेकिन उसका perfect approach में LCM कभी है ही नहीं क्योंकि अगर मैं आपको इसके clarity के लिए एक चीज़ बताओं तो हम सबसे पहरे time का LCM लेते हैं और LCM लेने के बाद उसको उस time के साथ divide करके efficiency निकालते हैं अगर वही efficiency तक पहुंचने का काम हमें LCM पहुंचाता है सवाल हमारा उसी efficiency के उपर based होके हमें directly efficiency ही दिया हो तो वहाँ पे LCM लेना सबसे बड़ा बेवकूपी है तो यही मैं अभी different type के questions पे आपको proof करने वाला हूँ कि बिना LCM method के मैं सारे के सारे efficiency के जितने भी गुमा फिरा के तोड मरोड के सवाल क्यों ना दे दे उन सबको एक के बाद एक आपको explain करने वाला हूँ तो सबसे पहले एक basic सवाल से बढ़ते है कि क्या कहता है यह efficiency का question if the working efficiency of A is 50% more than B अगर काम करने की क्षमता की बात की जाए A की तो वो 50% ज्यादा है किस से B से if B alone can do a piece of work in 36 days अगर B अकेला एक काम को 36 days में कर सकता है then how many days A alone finish the same work then कितने दिन में A उस काम को अकेला कर सकता है यहाँ पर आपको दो methods में बताऊंगा और वो दोनों methods equally important है पहला method कि आपको यह पता होना चाहिए कि efficiency is inversely proportional to time मतलब efficiency काम करने की क्षमता जितना ज्यादा होगा वक्त उतना कम लगना चाहिए और काम करने की क्षमता जितना कम होगा वक्त उतना ज्यादा लगना चाहिए तो efficiency और time inversely proportional है और अगर मैं बात करूँ work अपना constant है काम एक ही है work अगर अपना constant है तो efficiency और time आपस में कौन सा ratio रखेंगे? inverse ratio रखेंगे जैसे कि हमने speed and distance speed time distance में देखा न speed and time are inversely proportional when distance is constant same fund आई है efficiency and time are inversely proportional when work is constant और ratio भी क्या हो जाएगा? inverse हो जाएगा मतलब अगर मैं बात करूँ A और B की तो A का जो working efficiency है वो B के काम करने की क्षमता से 50% ज्यादा है मतलब B का efficiency अगर 100 unit का होगा तो A का efficiency 50% ज्यादा यानि कि 150 का होगा तो efficiency के बीच में अगर shortest ratio की बात की जाए तो वो ratio कितना निकल के आगया? 3 is to 2 और जब हमें पता है कि एक ही particular को काम को कर रहे हैं A और B तो efficiency का ratio अगर 3 is to 2 होगा तो time का ratio obviously inverse होके क्या हो जाएगा? 2 is to 3 हो जाएगा मतलब A ज्यादा काम करने की क्षमता रखता है तो वक्त कम लगेगा B कम कम करने की क्क्षमता रखता है तो ज्यादा time लगेगा तो अगर A 2 parts का time ले रहा होगा तो B 3 parts का time ले रहा होगा और इसी सवाल में आपको clearly mention किया गया है कि B alone can do a piece of work in 36 days B, अकेला एक काम को 36 days में कर पा रहा है तो B अगर 3 part का time लेगा हमें पता है और 36 days का time लेगा हमें पता है तो 3 part बराबर 36 days 3 part बराबर 36 days तो 1 part बराबर 12 दिन अगर 1 part बराबर 12 दिन तो a को जो 2 part लगेगा वो 2 into 12 कितने दिनों के बराबर होगा 24 days के बराबर होगा तो correct answer for this question is option number C 24 days a अकेले उस काम को लेगा ये एक method था लेकिन इससे एक और दूसरा method भी derive होगा जो कि important है जो कि इस इस efficiency और time के ratio की भी निकल सकते हैं एक common sense निकाल सकते हैं कैसे common sense निकाल सकते हैं अब आपको मैं second type की बात करो तो यहाँ पे दो person है आपके एक है एक दूसरा है भी उनका efficiency का ratio 50% जादा तो ये ratio तो मैं कहा सकता हूँ कि 3 to 2 का है efficiency का ratio 3 to 2 है efficiency क्या है efficiency आपका per day work एक दिन के काम को efficiency कहा जाता है तो एक दिन में अगर भी 2 unit का काम कर रहा होगा तब जाके मैं कह सकता हूँ कि ए 3 unit का काम कर रहा होगा अगर भी एक दिन में 2 unit का काम करते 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 फिर भी 36 दिन ले रहा है मतलब इससे clear idea होना चाहिए कि total work definitely कितने unit का होगा अरे हर दिन 2 करने के बावजूत उसको 36 दिन लगने सवाल के हिसाब से तो total work 2 into 36 यानि 72 units का definitely होगा और अगर total work 72 units का है उसी total 72 units के work को अगर मैं A से करवा दू तो A हर दिन कितना कर पाएगा? 3 unit कर पाएगा अगर A हर दिन 3 unit कर पाएगा तो 72 units करने के लिए उसको कितना time लगेगा? 72 divided by 3 यानि कि 24 days लग जाएगा तो इससे भी मैं सवाल का answer निकाल सकता हूँ और उमीद करता हूँ कि आप अपना convenience method खुद prefer करेंगे और वो prefer आपके पास आपके दिमाग नहीं काम करेगा जितने ज़ादा आप question solve करेंगे आपको खुद बहतरीन तरीके से पता चलेगा कि ये वाला फाइदेबंद हो रहा है या ये वाला फाइदेबंद प्रिभी मैं एक छोटी सी कोशिश ये करक रहा हूँ कि कहां पर इसको लगाएंगे कहां पर इसको लगाएंगे उस चीज को clear किया जाए तो ये हम पने सामने रहा second सवा है यहां पर कौन सा लगना चाहिए जब भी ऐसे आपको सवाल मिले कि 24 दिन ज्यादा 24 दिन कम मतलब time definite नहीं दे रहा किसी एक का individual का time नहीं दे रहा A का time, B का time ऐसा नहीं दे रहा A, B से 24 दिन कम ले रहा B, A से 30 दिन ज्यादा ले रहा जब more या less में time given हो तो मैं आप सभी से request करूँगा कि आप हमेशा time का जो ratio है न वो method लगाएंगे क्या, कैसे, कहां वो सब कुछ में दिखा रहा हूँ आपको लेकिन उमीद करता हूँ कि आपको मैंने जो hint दिया है आप एक बार pause करके खुद कर रहे होंगे यार नहीं तो सब गड़बर, सब खतब देखिए सवाल मुझे क्या दिया गया A is thrice as good as B A, B से 3 गुना अच्छा काम करने की क्षमता रखता है A is able to finish the work in 24 days नहीं दिया 24 days less than B दिया मतलब किसी एक का time डाइरेक्ट नहीं दिया कुछ hint में दे रहा हूँ कि कहां पे direct लगाना या आपको मैं hint दे रहा हूँ तो अगर यहां पे आपको direct time ना देके उपर नीचे कम ज्यादा करके दे रहा है तो वहां पे क्या कीजिएगा efficiency is inversely proportional to time वाला ratio निकालेंगे तो यहाँ पे मैं कह सकता हूँ कि एक है बंदा A, दूसरा बंदा है B efficiency के अगर मैं बात करूँ तो A जो है वो 3 गुना अच्छा काम कर सकता है Thrice as good as B मतलब B अगर 1 unit का काम कर सकता है तो definitely A उससे 3 गुना यानि की 3 unit का काम कर सकता है तो efficiency के बीच में ratio आ गया 3 to 1 अब efficiency के बीच में अगर ratio 3 to 1 है तो time के बीच में ratio कितना आ जाएगा 1 is to 3 का आ जाएगा अब A अगर 1 part का time लेगा तो B 3 part का time लेगा ये तो मुझे पता है और question मुझे कहा रहा है कि A is able to finish a work in 24 days less than B A एक काम को B से 24 दिन कम में कर सकता है तो मैं ये कह सकता हूँ कि A अगर 1 part का time लेगा तो B 3 part का time लेगा तो definitely A कितने part कम ले रहा होगा 2 part time कम ले रहा होगा और कितना time कम ले रहा होगा 24 दिन कम ले रहा होगा तो मैं ये कह सकता हूँ कि जो time है वो 2 part का value मुझे 24 मिल चुका है अगर 2 part बराबर 24 है तो A को जो 1 part time लेगा किसी A का 1 से भी काम बन जाएगा तो A को जो 1 part का time लेगा वो कितने दिनों के बराबर है 12 दिन तो मतलब मैंने इस ratio से exact वाला time निकाल दिया कि A को 12 लगेगा और अगर B का निकालना चाते हैं तो 36 वो ज़रूरत नहीं है exact time निकलने के बाद मेरा काम खतम अब देखिए बोला गया कि in how many days they are together finished the whole work वो मिलके मतलब A और B together मिलके कितने दिन में उस काम को complete कर सकते हैं अब सबसे पहले मुझे क्या निकालना है last question में हमने निकाला था total work कितने का है अब A हर दिन 3 unit करने के बावजूत उसको कितने दिन लग रहे हैं 12 दिन लग रहे हैं कितना unit का काम कर पाएंगे 4 unit का काम कर पाएंगे अगर A और B हर दिन 4 unit का काम कर पाएंगे तो 36 unit का काम complete करने के लिए उनको कितना दिन लगेगा 36 divided by 4 यानि कि 9 days लगेगा तो correct answer of this question is option number A 9 days मतलब मैंने दोनों चीज़ों को use किया total work निकालने के लिए मैं हमेशा वो जो second वाला funda use करता हूँ second वाला rule जो इससे हमने समझाया था वो use करता हूँ और जब time मुझे directly given नहीं था इसलिए मैंने time का ये ratio का इस्तेमाल किया clear है तो आप बढ़ते हैं अपने next सवाल के और ये रहा इसको खुद try कीजिए कम से कम ये तो बढ़ा direct question है शाम और रवी together can paint a house in 5 days शाम और रवी मिलके एक house को paint कर सकते हैं कितने days में 5 days में इफ रवी is 20% less efficient than Sam अगर रवी 20% less efficient है शाम से और and सरन who is 20% more efficient than Sam तो यहाँ पे बोला है शारन जो है वो 20% ज्यादा efficient है स्याम से then find the number of days taken by रवी और सरन together to paint the house आपको इन सारे सवालों का approach कैसे लेना है हमेशा efficiency word आ गया मतलब आपको efficiency का ratio से ही start करना है तो यहाँ पे आपके पास 3% है कौन-कौन एक है अपना स्याम या फिर शाम जो भी आप आपके हिसाब से एक है रवी और एक है अपना सर तो वो clear ले बोला है efficiency की बारे में बात करते है रवी is 20% less efficient than Sam 20% का मतलब यह तो पड़े होंगे 1 by 5 1 by 5 मतलब 5 पार्ट में से 1 पार्ट कम तो Sam अगर 5 पार्ट का efficiency रख रहा होगा तो अभी उससे 1 पार्ट कम यानि कि 4 पार्ट का efficiency रख रहा होगा नहीं तो 20% करना है तो यह 100 होगा 20 कम यह 80 होगा 20 से अगर चैंसल कर देंगे तो 5 पार्ट जाएगा जैसे आपके बरसे और जो सरन नहीं है And सरन 20% more efficient than Sam सरन जो है वो शरन से 20% ज्यादा efficient है 20% का मतलब 1 by 5 मतलब 5 पार्ट में से 1 पार्ट ज्यादा शरन अगर 5 है तो यह उससे 1 पार्ट ज्यादा तो शरन का efficiency कितना हो गया 6 हो गया तो यहाँ पे मैं उनके efficiency का ratio निकाल दिया बस काम खतम और कुछ नहीं करना efficiency के ratio निकलने के बाद अब मुझे बोला गया है कि रवी और शरन को कितना time लगेगा रवी और शरन को कितना time लगेगा अब कुछ time पूछा है तो time के वारे में कुछ data भी दिया होगा हाँ सर दिया है शाम और रवी together can paint a house in 5 days शाम और रवी together उस काम को कितने दिन में कर सकते हैं 5 days में कर सकते हैं मतलब ये दोनों अगर 5 days में करेंगे तो ये दोनों कितने दिन में करेंगे अब मुझे बताइए ये दोनों जब मिलके करेंगे शाम और रवी तो ये 5 और ये 4 हर दिन कितना unit का काम खतम हो रहा होगा 9 unit का फिर भी उनको कितना दिन लग गया 5 days लग गया मतलब total work जो है वो definitely कितने units का होगा 45 units का होगा अब यही 45 units का काम मुझे किस से करवाने है रवी और सरन से करवाने है रवी हर दिन अगर 4 करेगा तो सरन हर दिन 6 करेगा तो रवी और सरन मिलके हर दिन कितना units का काम कर सकते है 10 units का काम कर सकते है हर दिन 10 units का काम करते करते 45 units complete करने के लिए उनको कितना दिन लग जाएगा 45 divided by 10 सवाल क्या था और क्या हमने उसको बना दिया सिर्फ ratio ratio में हमने game kill दिया पसंद आया होगा ये method तो जरूर दिल खोल के like और share जरूर से कीजेगा या request you all तो ऐसे सवालों को हम चुटकी बर में solve कर सकते हैं अगर ये total work का concept efficiency के ratio का concept सब कुछ आपके दिमाग में perfectly घुसा है तो इसको फिर हम थोड़ा level up करते हैं tension ना लीजे मैं हर एक चीज़ को बारी किसे बताने कि पूरी कोशिस कर रहा हूँ एक next सवाल आपके सामने आ चुका है A and B can complete a work in 18 days A और B एक काम को 18 days में complete कर सकते हैं whereas B and C together can complete the same work in 15 days जबके B और C उस काम को कितने days में कर सकते हैं 15 days sir LCM ले लें कि आप पहला सवाल पढ़िए थोड़ा आगे पढ़ लीजे थोड़ा बस If C is 50% more efficient than A आगे efficiency word efficiency word आगे मतलब efficiency based problem मतलब we have to avoid LCM जब तक कर सकता हूँ कोशिस करूँगा तो अगर मुझे LCM लेना है तो इस सवाल को कैसे approach लेंगे वो चीज में आपको सिखाता हूँ If C is 50% more efficient than A then find the time taken by A alone तो सब कुछ में निकाल सकता हूँ लेकिन efficiency वाले based problem में हम करते क्या है हम efficiency का ratio निकालते है लेकिन यहाँ पे efficiency नहीं दिया गया यहाँ पे time दे गया है कि A और B मिलके कितने days में कर सकते है Sir A और B मिलके 18 days में कर सकते है B और C कितने days में कर सकते है B और C 15 days में कर सकते है यह time है लेकिन यहाँ पे next statement मुझे C is 50% more efficient मतलब efficiency का सवाल लग रहा है efficiency का सवाल को solve करने के लिए सबसे पहले मुझे efficiency का ratio चाहिए फिर मुझे total work चाहिए फिर जो सवाल पूछा है वो चाहिए तो पहले efficiency का ratio कहा से आएगा अरे time का ratio दिखो पहले time का ratio अगर मैं कहूंगा तो 3 में काटने से 6 3 में काटने से 5 तो time का ratio आ रहा है 6 is to 5 किसका किसका? A, B का और B, C का रखे रहे है काम तो एक ही है time का ratio 6 is to 5 क्यों हुआ होगा क्योंकि efficiency उनका 5 is to 6 ratio में हुआ होगा efficiency और time inversely proportional न यही तो सिखायत है मतलब मैं यह कहा सकता हूँ कि A, B का efficiency अगर 5 units का होगा तो B, C का efficiency 6 units का होगा अब मुझे बताइए कि इन दोनों में common कौन है इधर भी B है, इधर भी B है तो जो changes यहां से यहां पर आया होगा वो definitely A और C के वज़े से आया होगा अगर B के साथ A जुड़ता तो 5 unit का efficiency आता लेकिन B के साथ अगर 6 sorry C जुड़ गया तो 6 का efficiency आ गया मतलब बढ़ा या कम हुआ मतलब definite सी बात है कि B में A एड़ करने से अगर 5 होगा और B में C एड़ करने से अगर 6 होगा तो वो जो 1 extra आ रहा है वो किस वज़े से आ रहा है A को जब C replace कर रहा है उस वज़े से आ रहा है logical concept देखिए अरे देखिए ना B का यहां पर कोई रोल नहीं है या फिर आप minus ही कर दीजे न नीचे वाले equation से उपर वाले को minus करूँगा तो B B cancel होगा C minus A 6 minus 5 C और A के बीच में gap 1 का मतलब C A से 1 ज्यादा वही चीज नहीं आपको logical सिम्झाने के कोशिश करा हूँ तो अगर मैं कहूं कि वो जो A के extra है वो C के वज़े से आया है और clearly यहां पर मैं अगर कहूं कि C A से 1 unit ज्यादा का efficiency रख रहा है और C is 50% more efficient than A मतलब C 50% ज्यादा efficient है और A के unit ज्यादा efficient रखता है मतलब जो 50% का जो efficiency ज्यादा है A से वो ही 1 unit के बराबर है अगर 50% का extra efficiency जो C रख रहा है वो 1 unit से बराबर है तो C का जो total efficiency 100% का होगा वो कितने क्या होगा 2 unit का होगा तो यहां से मैं कह सकता हूँ कि 100% कौन ज्यादा था? C ज्यादा था तो C जो extra 50% रख रहा है वो 1 unit है अगर 50% बराबर 1 unit तो 100% A का कितना आ गया मेरे पास? 2 units आ गया तो A अगर 100% 2 units आ गया तो C का कितना होगा? 50% और 100% जुडने से 150% यानि कि 2 प्लस 1 3 unit अब समझे मैं क्या कहना चाहता था? चीज़ों को clarity थोड़ा देखिए आपे कौन सा वाला ज्यादा है? सर नीचे वाला ज्यादा है कितना ज्यादा है? सर एक unit ज्यादा है वो definitely किसके वज़े से आया होगा? यहाँ पे उपर A है यहाँ पे नीचे C है मतलब definitely C जो है वो A से एक unit ज्यादा है इसी वज़े से C, एक unit ज्यादा है A से और C, कितना percent ज्यादा है A से 50% ज्यादा है A से मतलब मैं यह कह सकता हूं कि A अगर 100% होगा तो C उससे 50% ज्यादा, अब थोड़ा clarity में ले आ रहा हूं तो C कितना होगा, 150% होगा तो C, A से जो 50% ज्यादा है, वही कितना है एक unit, यह रहा 50% अगर एक unit, तो 100% कितना होगा, दो unit, यह रहा जो कि A का आया, तो 1500% कितना होगा, 100% plus 50% 2 plus वाद, यानि कि 3 तो C का 3, तो सब कुछ मैंने निकाल दिया तो यह रहा आपका A का efficiency यह रहा आपका C का efficiency तो अब मैं कह सकता हूं कि A का efficiency 2 unit, तो C का efficiency 3 unit होगा टोटल A और B को जोडने से 5, लेकिन A का 2 तो B का कितना हुआ होगा, 3 हुआ होगा B और C को जोडने से 6 का efficiency, C अपने आप में 3 आ चुका है, तो बाकी का 3 B से, अब उपर B और नीचे B balanced है, हाँ सर, perfect है, तो सब कुछ काम खतम हो चुका है, सब कुछ अगर मेरा काम खतम हो चुका है, तो मेरे पास A का efficiency 2 unit का चल रहा है B का efficiency 3 unit का चल रहा है, और C का efficiency 3 unit का चल रहा है, मुझे ratio क्या मुझे मिल लिया ratio भी कह सकते है, ठीक है, जो भी आप कह सकते है अगर उनके efficiency का रेशुद जिसकी तलास्थी वो मिल चुका है तो अब मुझे क्या पूछा गया वो देखना है then find the time taken by A alone to complete the whole work A अकेले complete work को करने के लिए कितना दिन लगेगा कितना time लगेगा यह जानने के लिए मुझे दो चीज़ जरूरत है कि total work कितना है divided by A का efficiency कितना है तो A और B हर दिन 2 प्लस 3 पांच unit करते करते भी अगर उनको 18 दिन लग रहा है मतलब total work जो है वो कितने unit का चल रहा होगा 90 unit का चल रहा होगा यही 90 unit के काम को मुझे किस से करवाने है मुझे A से करवाने है जो हर दिन 2 unit का काम कर सकता है तो वक्त कितना लगेगा 90 बटा दो यानि कि 45 डेज लगेगा और ये जो टोटल वर्क है न 90 ये B और C से भी आ सकता था कैसे B और C 3 प्लस 3 6 यूनिट करने से 15 डेज लगता तो 15 इंटो 6 टोटल वर्क अगेन आपको 90 मिलता और A का Efficiency 2 है डिवाइड करेंगे तो A को कितना टा थोड़ा सा twisted पार्ट ये वाला था और उमीद करता हूँ कि ये चीज आपको perfectly समझ में आया होगा तो अगर ये पार्ट perfectly समझ में आया है तो अब बढ़ते थोड़ा और लेवल आप कर दीजे चीजों को थोड़ा और confusing कर दीजे एक और नया बंदा ABC के साथ D को भी लेए आ अगर मैं बात करूँ Efficiency A की वो 200 प्रतिसत ज्यादा है C के efficiency से and the efficiency of D is 25% less than the efficiency of C मतलब 4 आदमी है मुझे सबसे पहले efficiency दिया गया है मतलब मैं 4 के 4 efficiency का ratio निकालूगा तो मैंने पहले 4 आदमियों का नाम लिख दिया A, B, C और D उनके efficiency के ratio की मुझे तलाश है क्या दिया गया कि Efficiency A का जो है वो 200 प्रतिसत ज्यादा है C से 200% ज्यादा मतलब मैं कह सकता हूँ कि अगर 100 होगा तो ये 200 ज्यादा 300 होगा 100 और 300 मतलब ये जो होगा ये उसका 3 होना होगा मतलब C का Efficiency अगर 1 unit का होगा तो A का Efficiency 3 unit का होगा बच्चे अकसर यहाँ पे 2 कर दे मतलब यह अगर 100 होता तो 200% यानि कि 200 ज्यादा यह 300 होता तो efficiency का ratio यह अगर 1 तो यह 3 या फिर common sense घर में समझाने के तरह समझाते हैं कि 200% ज्यादा मतलब 300%, 300% मतलब 3 गुना efficiency of D is 25% less than the efficiency of C, D का efficiency C के efficiency से 25% कम है, 25% का मतलब होता है 1 by 4, मतलब 4 पार्ट में से 1 पार्ट का, मतलब C अगर 4 पार्ट का होगा तो D उससे 1 पार्ट कम 3 पार्ट का efficiency रख रहा होगा, लेकिन C अगर 1 होता तो A 3 होता, मतलब 3 गुना लेकिन अगर C 4 होगा, तो A उसका 3 गुना, यानि की 12 होगा, मतलब मैंने उन रेशो को change कर दिया, 3 और 1 लेने से रेशो बैलंस नहीं हो रहे थे, balancing of ratio में रेशो में गजब से पढ़ा है तो सारे के सारे चीजने linked होते हैं, सब कुछ C कहा है, तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, तो मैंने कहां से पकड़ा, कि C अगर 4 पार्ट होगा, तो ये 3 पार्ट होगा, कैसे, क्योंकि 25 परसंट कम, मतलब 1 फोर्ट कम, मतलब 4 पार्ट में से 1 पार्ट कम 3, A उससे 200 परसं तो बोला गया है कि in how many days, B alone complete the work, then कितने दिन में B अकेला उस काम को कर सकता है, अब भी अकेला, कितने दिन में कर सकता है, ये जानने के लिए मुझे B का ये efficiency चाहिए, ये निकाले विना मैं कभी B का टाइम नहीं निकाल सकता है, तो B का टाइम में कैसे निकालूँगा, बहुत ही simple है, कि C और D अगर मिलके काम करेंगे, तो ये 4 प्लस 3 हर दिन कितने यूनिट का काम खतम होगा, 7 यूनिट का खतम होगा, हर दिन 7 यूनिट का खतम करते हुए, उनको कितना दिन लग जा रहा है, 36 days लग जा रहा है, मतलब तो टोटल वर्क तो आपके सामने clear होना चाहिए, कि 36 इंटू 7 काया है, multiplication करने ही कोई ज़रूर नहीं, यही टोटल 36 इंटू 7 के काम को करने के लिए, अगर मैं A और B को दूँगा, तो वो कितना दिन लेंगे, 14 days लेंगे, आपको अगर याद होगा, तो time कैसे निकालते हैं time निकालते हैं, कितना work करवाना है, divided by उनका efficiency कितना है, तो यहाँ पे मैं यह कह सकता हूँ, कि इतना काम करने के लिए, अगर इतना दिन ले रहे हैं, तो हर दिन कितना कर रहे होंगे, इतना divided by इतना, या फिर इसी चीज़ को जो लोग रट के आए हैं, मैं उनके लिए समझ निकालते हैं, वो उनका efficiency होता न, तो एक दिन में कितना करेंगे, इतना, divided by 14, तो वो कौन 14 days में करता है, A और B, तो मैं A और B का efficiency कैसे निकालूँगा, total work कितना है, 36 into 7, divided by A और B को time कितना लगता है, 14 days, work by time करने से A और B का क्या जाएगा, efficiency, 7 यहाँ पे कटा 2, 2 यहाँ प अगर A का efficiency 12 है, तो B का कितना होने से, एड करने से 18 आएगा, Sir, B का efficiency definitely 6 minute का होगा, अगर B का efficiency 6 minute मिल गया, तो अभी आपको पूछा गया, then in how many days, B alone can complete the work, then B अकेले उस काम को कितने दिन में कर सकता है, काम कितना है, 36 into 7, करवाना किस से, B से, वो हर दिन कितना करेगा, 6, तो time कितना लेगा, time बराबर work by efficiency, तो work मुझे करवाने है, 36 into 7, तो multiply करने कोई जरूवत भी नहीं थी, divided by किस से करवाने, B, उसका efficiency कितना निकाला, 6, तो 37 into 6, 36 into 7, divided by 6 करूँगा, तो यह 6 time जाएगा, तो 6 into 7, 42 will be the correct answer, तो option number A, 42, इस सवाल का सही answer है, और जितने लोगों ने इस आपका concept clear होते चल रहा है, और खुशी में मत रहिए, यह सवाल को solve कर दीजे, यह थोड़ा उट पटांगे, लेकिन conceptual clarity के साथ, आप अगर इसको solve करनी की कोशिश करेंगे, तो definitely यह सवाल बन ही जाएगा, इतना guarantee है, देखते हैं, कितने लोग बनाते हैं, comment जरूर करते रहि session ऐसा रगा, यह नया था हमारे सीखने के लिए, यह नया था, वो चीज जरूर से comment कीजेगा, time taken by A to complete the job is 80% more than the time taken by A and B together to complete the same job, A को, जो time लगता है, वो 80% ज्यादा है, किसके time के comparison में, A और B मिल के जो करेंगे, जो time लेंगे, उस time के comparison में, find the time taken by A in days to complete the job alone, A को कितना time लगेगा, अकेले उस काम को complete करने के लिए, if C is 100% more efficient than B, आगे है efficiency, efficiency आगे है, मतलब मुझे efficiency का ratio से deal out करना है, तो यह चीज तो मेरा clear हो गया, कि efficiency के ratio में solve करूँगा, if C is 100% more efficient than B and the time taken by B and C together to complete the job is 20 by 3 days, crystal clear हो गया, efficiency मतलब efficiency का ratio, efficiency के ratio के बाद total work, total work के बाद जो सवाल पूछा गया, उसके उपर target, तो सबसे पहले उसने मुझे data किया दिया, कि जो time है, वो A को 80% ज्यादा लग रहा है, किसके comparison में, A plus B के comparison में, मतलब मैं यह कह सकता हो, कि अगर A plus B को 100 टाइम लग रहा होगा, 100 unit का time लग रहा होगा, तो उससे 80% ज्यादा A को कितना unit का time लग रहा होगा, 180 unit का time लग रहा होगा, तो मैं यह कह सकता हूँ कि 20 में cancel करूँ, तो time के बीच में ratio कितना है, 9 to 5, लेकिन मुझे time के बीच में ratio चाहिए क्या नहीं सर efficiency based सवाल है तो हमें efficiency का ratio चाहिए तो time का ratio अगर 9 is to 5 है तो उनके efficiency के बीच में ratio कितना 5 is to 9 यहां से एक बढ़िया सा चीज निकल के आ गया क्या? कि अगर एक अकेले का efficiency 5 है तो A और B का combined efficiency 9 होना चाहिए A और B का जो combined efficiency 9 होगा उसमें से A का तो 5 होना confirm है तो A का अगर 5 है तो B का ऐसा कितना होना चाहिए कि add करने से 9 होगा? भाईया 4 होना चाहिए मतलब A का efficiency 5, B का efficiency 4 गजब से आ गया अब बोला गया था कि if C is 100% more efficient than B 100% ज़्यादा मतलब अगर मैं 100% हो आप मुझसे 100% ज़्यादा है तो आप 200% है 100% और 200% मतलब जुगना है तो 100% ज़्यादा का indirect meaning होता है double क्यों क्योंकि अगर हाप मुझसे 100% ज़्यादा है तो मैं अगर 100 तो आप मुझसे 100 ज़्यादा 200, 100 का double ही तो है मुझे क्या दिया था कि अगर B और C मिलके काम को 20 by 3 days में करेंगे B और C मिलके अगर काम करेंगे तो ये 4 ये 8 टोटल कितने units complete होगा एक दिन में 12 units यही 12 units अगर एक दिन में complete होने के बावजूत उनको 20 by 3 days लग रहे होंगे तो total work कितना होगा 12 into 20 by 3 इतना तो सिखाई दिये हैं अब यही total work में एक ही line में लिकराओ यही total work को मुझे किस से करवाने है मुझे A से करवाने है पुछा गया ना और A से करवाने है तो ये total work में मैं divide क्या करूँगा A का efficiency जो की पूरा प्यार से निकल के इधर देखो या इधर देखो 5 तो इस total work में जब मैं divide by 5 करूँगा तो इधर भी divide 5 किजिए काम बन जाएगा तो time A को जो लगेगा वो कितने के बराबर 5 यहां पे गया 4 बार 3 यहां पे गया 4 बार 4 into 4 कुछ multiplication कुछ subtraction addition कुछ नहीं सीधा काम आ गया A का 16 और एक बार इस step को लिख देते हैं बस 5 और 4 आने के बाद C 100% ज्यादा मतलब 200% मतलब दुगना 4 का दुगना 8 दोनों मिलके करेंगे B और C यह B का है यह C का है B और C अगर मिलके करेंगे तो एक दिन में 12 complete होगा फिर भी उनको कितना डेज लगा 20 by 3 तो 12 into 20 by 3 का टोटल वर्क होगा इसको किस से करवाने A से तो work by efficiency करने से टाइम आ जाएगा तो work था 12 into 20 by 3 divided by A से करवाएंगे तो A का efficiency मैंने 5 divide कर दिया simplify कर दिया तो answer आ गया 16 तो correct answer for this question is option number C 16 days तो और बहुत से मेरे पास alternate के अच्छे-च्छे सवाल बहुत से मेरे पास ऐसे-ऐसे efficiency के उटपटांग सवाल सब कुछ और हम करवाएंगे आगे जब मैं आपको previous year के questions करवाँगा या फिर high level के questions करवाँगा वहाँ पर और भी चीज़ें आपके बहतर clear होंगे लेकिन यहाँ पर मैंने conceptual clarity के लिए हर part से हर section से हर topic से 5-6 questions आपको करवा दिये हैं अभी तक अगर session मज़ेदार लगाओगा तो जमके एक बार session को like और share जरूर से कीजेगा क्योंकि अभी सबसे important सबसे confusing और सबसे difficult part start होने वाला है man, woman, boys या फिर man days वाले questions उनको कैसे deal out किया जाता है और ये efficiency अगर आपने एक बार सीख लिया तो man days भी मैं आपको efficiency से ही करवा दूँगा इतना वादा करते हैं तो चलिए अपने बढ़ते हैं next category के और जो किये man days problem या फिर man, woman और चलिए बढ़ते हैं तो दोस्तों आप बार ही है सबसे important concept को सीखने की जिसको कहा जाता है man days concept या फिर जिसको हम कहते हैं कि man, woman और boys based questions काफी खतरना खतरना questions इस topic से आपको देखने के लिए मिल सकते हैं लेकिन अक्सर आप इन सारे सवालों को m1, d1, t1 is equal to m2, d2, t2 ऐसे कुछ formula लगाके solve करते हैं लेकिन आधे बच्चे यह नहीं बता सकते कि वो m1, d1, t1 है क्या आया क्यों, formula derive कहां से हुआ और सवाल को थोड़ा तेड़ा मेड़ा कर दिया जाए तो वो लग वहीं अटके रहेंगे तो हमें इसके proper approach कैसे लेने हैं, साथ ही साथ इसका proper concept क्या होता है, उसका background knowledge के साथ हर चीज को बारी किसे explain करने वाला हूँ एक एक करके, तो सबसे पहले basic सवाल से start करते हैं, सवाल कह रहा है कि 15 men working 8 hours a day make a damn in 10 days in how many days will 12 men working 10 hours a day will make it, usually सवाल देखें, आपके दिमाग में एक ही चीज आ रहा होगा, कि अगर M1 आदमी D1 days में T1 hours हर दिन काम करके एक काम को कर सकते हैं M2 आदमी D2 days में हर दिन T2 hours काम करके अगर वही काम को कर सकते हैं, तो इनका जो product होता है M1, D1, T1 और M2, D2, T2 यह product बराबर होता है यह क्यों हुआ, उसको तो मैं बताऊंगा, लेकिन examination में अगर इस formula को आप approach करेंगे, apply करेंगे, तो कैसे करना होता है सबसे पहले मुझे क्या दिया गया 15 men, मतलब M1 का दिया गया value 15, यह कितने घंटे daily काम करते हैं, 8 hours per day तो time आपका 8 hours per day and make a damn in कितने दिन 10 दिन में एक damn को बना रहे हैं तो मैं यह कह सकता हूँ कि 15 into 10 into 8 बराबर होगा, किसके साथ बोला जा रहा है कि in how many days will 12 men मतलब अगर उसी काम को 12 men करेंगे, हर दिन 10 घंटा, मतलब T2 आपका हो गया 10 hours, तो कितना दिन लगेगा, तो D2 आपको निकालना है, तो मुझे यह पता है कि इन तीनों का प्रड़क्ट के साथ बराबर होता है, तो कहा पता चला, अरे एक बार formula अपलाए कीजिए उसके बाद बताते हैं, तो इस तर से अगर मैं solve करूंगा, तो 15 into 8 120, 12 into 10 120, तो finally जो D2 का value है, वो मुझे कितना मिल गया, 10 मिल गया, तो यह तो answer तक मैं पहुंच गया आराम से लेकिन अब बार ही है concept को सीखने कि यह M1, D1, D1 होता क्या है M2, D2, D2 होता क्या है, और यह बराबर क्यों हुआ, actually मैं जो concept है, वो यह है, कि work is equal to man into days into time, तर यह कहां से आया, अब मैं आपको इसी सवाल में आपको पूछ रा चाहता हूँ, आपके पास यहां पर कितने में थे, 15 में थे वो कितने दिन तक काम कर रहे थे, 10 देस तक काम कर रहे थे, और हर दिन कितने घंटे काम कर रहे थे, 8 घंटे काम कर रहे थे, तो यहां पर सबसे छोटा unit क्या है, time का hours, तो अगर time का सबसे छोटा unit hours में है, तो मैं आपसे यह कहना चाहता हूँ, कि एक आदमी, मेरे हिसाब से, मेरे assumption की हिसाब से, एक आदमी, एक घंटे में एक unit का काम कर सकता है, देखिए, answer निकल चुका है, लेकिन अभी background concept, एक आदमी, एक घंटे में, एक unit का काम कर सकता है, अगर एक आदमी, एक घंटे में, एक unit का काम कर सकता है, यहां पर तो हर आदमी, हर दिन, 8 घंटे काम कर रहा है तो वही एक आदमी अगर 8 घंटे काम करेगा तो वो कितना यूनिट काम करेगा 8 यूनिट का काम करेगा लेकिन ये तो एक मैन काम कर रहा है 8 यूनिट मतलब और ये एक घंटा कितने दिन में एक दिन में मतलब 1 यूनिट पर डे और यह 8 unit per day यह सब एक दिन में काम चलना है लेकिन एक आदमी अगर 8 unit का काम कर सकता है हर दिन मेरे पास उस तरह आदमी कितने हैं 15 तो अगर 15 men की बात करूँ तो वो कितना काम कर सकते हैं 15 into 8 unit कर सकते हैं per day लेकिन अगर 15 men 15 into 8 unit per day कर सकते हैं तो अगर वो 10 दिन करेंगे तो कितना काम कतम होगा मतलब एक दिन में जितना 10 दिन में उसका 10 गुना तो ultimately 15 10 और 8 क्या हुए आपस में multiply हुए और जब multiply हुए मैंने man, days और time को multiply किया तो मुझे क्या निकल किया है वर्क निकल किया है तो पहले सवाल से मैं ये कह सकता हूँ कि जब भी आपको आदमी और time दिया जाए उनको multiply कर दीजेगा तो क्या निकल किया आएगा जाने अन जाने में आपको work पता चल जाएगा तो यहाँ पर 10 आदमी है 10 आदमी, कितने दिन काम करते हैं सब्सक्राइब 15 आदमी है कितने दिन काम करते हैं 10 दिन काम करते हैं कितने घंटे हर दिन 8 घंटे तो इतना work उन्होंने क्या होगा अब आपको बोला गया कि कितने आदमी है 12 आदमी है अब ये 12 आदमी जो है वो कितने दिन तक काम करेंगे पता नहीं suppose 3 days तक काम करेंगे, लेकिन हर दिन कितने गंटे काम करेंगे, 10 days काम करेंगे, तो वो इतना काम करेंगे, और मुझे अभी बोला गया है कि वही जो 12 men को 10 गंटे हर दिन काम करवाने है, वही काम ही तो करना है, मतलब जो work starting में था वही work ही तो करना है मतलब starting वाला work जो होगा अभी end वाला work भी तो वही होगा तो अगर ये दोनों work को मैं equal कर दूँ जैसे कि यहाँ प M1, D1, T1 is equal to M2, D2, T2 तो T का value आपको 10 मिल जाएगा इसको T मतलीजे फिर confusion के T तो time हो गया D, days, ठीक है तो D आपका कितना आ जाएगा 10 आ जाएगा, मतलब indirect सी बात है सीधा बात, no बकवा, सब कुछ भूल जाएगे man, day और time को multiply करने से work आएगा, हाँ sir 15, 10, 8 को multiply करने से work आएगा man, days, time को multiply करने से work आएगा sir, हाँ sir, 12 D पता नहीं, days, D2 और 10 को जब भी आदमी और time दिये जाएगे, multiply करती जगा, इस case में जो time है, वो hours में है days में है, man तो अपना man में है, तो यहाँ पे जो work का unit हम कहते है, man, days, hours कहते है, लेकिन कई सारे सवाल आपको time नहीं दिया जाएगा, जहाँ पे सिर्फ 10 लोग 15 दिन में करेंगे, तो 12 लोग कितना दिन में करेंगे, तो यहाँ पे सिर्फ man है, days है तो वहाँ पे work का unit, man days रहेगा, time नहीं रहेगा, एक ही चीज़ है, ठीक है तो उमीद करता हूँ कि मैंने background concept के साथ season को clear कर दिया, अब यह रहा है चोटा सा सवाल, उसी के उपर best, एक चोटा सा twist यहाँ पे है मैं आधा मिटाता हूँ, ताकि जितना आपको जरूरी हो, मैं उतना ही आपको बताऊँ, नहीं तो पूरा मिटा देते हैं, recall हो जाएगा पूरा, देखते हैं कितने लोग सही जगा multiply वगेरा करते हैं, यहाँ पे थोड़ा twist है, इस question में इस beat में particularly देख ले हैं, कितने लोग वो twist को पकड़ पाते हैं उमीद करते हैं कि pause करके आपने लिप्टा दिया होगा, अब मेरी बारी मैं explain कर देता हूँ, चीज़ों को सवाल कह रहा है कि 24 laborers working 8 hour a day make a road in 15 days, तो मुझे बताईए कि अगर 24 laborers 8 hours a day 15 days तक काम करेंगे, तो कितना काम कतम होगा, तीनों को multiply कर दीजे, यानि कि 24 into 8 into 15 का काम complete होगा अगर 48 laborers 6 घंटे हर दिन काम करेंगे तो कितने दिन काम करने सिर triple road, आपका triple long road बना सकते हैं, कुछ M1, D1, T1 सब कुछ भूल जाइए, इतने लोग इतने घंटे काम करके, इतने दिन में इतना work complete कर सकते हैं, यह आपका first work है अब आपको बोला गया कि 48 laborers अगर 6 hours से day काम करेंगे, तो कितने दिन लगेंगे, तो यहाँ पर days कि यहाँ पर सवाल में क्या दिया गया, कि 48 आदमी हर दिन 6 घंटे काम करके, कितने दिनों में 3 गुना काम कर सकता है, मतलब पहले work का 3 गुना मुझे काम करवाने है second में, तो मैं यह कह सकता हूँ कि first work का 3 times होगा, वही बराबर आपका second work होगा, first work अगर इतना है, तो उसका 3 गुना बराबर इतना होगा second work, अगर मैं इन दोनों को equate कर दूँगा, तो मेरा काम बन जाएगा, जैसे कि 24 में मैंने cancel किया 2 times 2 में cancel किया मैंने 4 times 2 में cancel किया 2 times, 2 में cancel किया 3 times, 3 गया यहाँ पे 3 के साथ, 15 into 2 बराबर d2 आगया, मेरे पास कितना 30, तो clearly 3 गुना काम करने के लिए 48 लेवर उसको हर दिन 6 गंटे के हिसाब से 30 दिन लगने वाले हैं तो यहाँ पे twist क्या था, आप पहले M1, D1, T1 सब कुछ multiply कर दीजे फिर देखिए कि पहले काम का 3 गुना करना है तो into 3 रखिएगा अगर पहले काम का 7 गुना करना है तो into 7 कीजेगा पहले काम का 20% करना है तो into 20 by 100 कीजेगा पहले काम का 1 third करना है तो 1 by 3 कीजेगा clear है, पहले काम का अगर आधा काम करना है तो 1 by 2 कीजेगा तो इसी तरह से आप मेरे ख्याल से कर सकते हैं without M1D1 मतलब indirectly हमने वही चीज किया M1D1 T1 यूज किया लेकिन बिना लिखे कुछ अलग approach से clear है अभी तर तो आप धोड़े इसको level up करते हैं ये रहा आपके सामने next सवाल इस kind of questions को कैसे solve किया जाता है कैसे deal किया जाता है जल्दी से देखते हैं तो मैंने आपको एक simple सा funda बताया है कि जब भी आपको आदमी आदमी के अलावा औरत भी होंगे तो चलेगा ठीक है ऐसा नहीं कि सिर्फ आदमी ही होना चाहिए मतलब person और time को अगर मैं multiply कर दूँ तो मुझे work बता चल जाएगा यहां पर वो बोल ला है कि 18 women complete a work in 16 days कुछ दिन में कितना खंटा काम करें मुझे उसे कोई फरक ही नहीं पड़ता क्योंकि सवाल नहीं दे रहा है वो सिर्फ इतना कह रहा है कि 18 women 16 days में काम को complete कर सकते है तो मैंने क्या कहा था person और time को multiply करते ही work आ जाएगा तो 18 women 16 days में कितना काम कर सकते है 18 into 16 का काम कर सकते है यह आपका हो गया क्या total work अब यही total work को वो क्या बोला कि they started the work together they मतलब वही 18 women की बात की जा रही है उन्होंने काम को शुरू किया and after x days 6 women left the work मतलब 18 women ने काम चालू तो क्या लेकिन कुछ दिनों के बाद x दिनों के बाद 6 women आपके छोड़ के चले के जिसके चलते remaining work is completed by 12 women in 12 days तो 6 चले जाने के बाद अभी 12 women ही रहेंगे तो यह 12 women को वही काम को करवाने के लिए 12 दिन लग गया तो x का value मुझे बताईए तो सबसे पहले 18 women अगर 16 दिन में वाकई काम को complete कर सकते हैं तो वह काम कितने का होगा 18 into 16 का होगा कितने लोगों ने काम स्टार्ट किया था 18 women ने काम स्टार्ट किया था लेकिन कितने दन तक किये सिर्फ x days तक काम किये क्योंकि x days के बाद आपके woman जो है वह यह से reduce होगया मतलब joh 18 वोमें हुआ करते invari थे वह 6 जाने के बाद X days के बाद कितने रहेंगे 12 women और यही 12 women कितने दिन में काम को complete कर देंगे remaining तो 12 women बारा दिन में कितने काम कर सकते हैं 12 into 12 सिर्फ परसन और टाइम को तो मल्टीप्लाय करना है मतलब यही टोटल वर्क को पहले अठारा ओमें एक्स देस तक करेंगे फिर बारा ओमें बारा दिन तक करेंगे मतलब इतना और इतना काम जुड़ने से यह टोटल का काम आ जाएगा तो अगर मैं इस टीज को सॉल्व कर द एगा 144 और यह बराबर होगा आपका 18x के साथ तो x का वैल्यू जो होगा वो कितरा होगा 288-144 तो 144 रहा 18x बराबर 144 होता तो x बराबर यह डिवाइड हो गया 18 18 8 जा आपका हो गया 144 तो x का वैल्यू आपका क्या हो गया 8 यानिकि option number d 8 is the correct answer for this question कुछ नहीं करना था सिर्फ person को time के साथ multiply 18 16 दिन में कर सकते हैं तो 18 x 16 टोटल वर 18 start तो किये लेकिन x दिन तक काम के होगे कितना 18 x फिर 6 चले जाने के बाद 12 दिन तक काम करेंगे तो 12 x 12 और इतना और इतना काम करने के बाद वही टोटल काम तो complete होई जा रहा है तो इनको add करने से टोटल वर के साथ दराबर कर देंगे तो x का value आपको 8 निकल के चलाएगा clear है अब इसी को थोड़ा level up करते है हर category को मैं एक question extra आपके लिए रख रहा हूँ ठीक है यह रहा जैसे कि previous सबसे पहला वाला सवाल में triple ripple कुछ नहीं था second सवाल में थोड़ा twisted था कि अगर triple हो जाए तो क्या करेंगे अब यह वाले सवाल में जब अगर बीच में कुछ आ रहा धूरा सा लगे incomplete सा दे दे तो क्या करेंगे द तो उसने 32 में को काम पे लगाया but one third of the work was done in 30 days बट देखा गया कि सिर्फ एक तिहाई काम यानि कि one third काम ही 30 दिन में complete हो पाया है how many additional men should be employed कितने extra men और employ किये जाने चाहिए ताकि जो remaining work है वो duration perfect जो contractor ने time दिया था 62 days का उसमें ही complete हो जाए अब यहाँ पे 62 days में जो contractor ने कहा था कि complete करवा देगा वो कितने आदमियों को basis पे रखे दिमाग पे रखे कहा था ये तो आपको नहीं पता आपको सिर्फ कहा कि भईया मैं 62 days में complete कर दूँगा लेकिन कितने आदमी 62 days में complete कर पाएंगे ये नहीं पता पहला चीज़ काम ख कि अगर 32 में 30 दिन तक काम करेंगे तो कितना काम खतम होगा 32 into 30 का काम खतम होगा इसको पूरा multiply करने की जरूरत नहीं या फिर अगर आप कर सकते हैं तो अच्छी बात है मेरे ख्याल से जरूरत नहीं पड़ेगा अगर आप थोड़े मतलब talented नहीं मतलब थोड़ा अगर का होगा लेकिन यही जो 960 units का काम है जो 30 days में 32 में कर रहे हैं यह कितना काम है यह total work का यह total work का one third काम है सर यह कहां से पता चला अब देखे ना उसने 32 में काम पे लगाए लेकिन सिर्फ एक तियाही काम one third का ही काम 30 दिन में खतम हो गया मतलब 32 में 30 दिन में जो काम करेंगे वो total काम का एक तियाही होगा one third होगा तो total work का one third बराबर हो गया 960 तो यहां से मैं कह सकता हूँ कि total work मेरा कितना होना चाहिए 960 into 3 का मेरा total work होना चाहिए is clear यह पहला step है अब मैं यह कहना चाहता हूँ कि how many additional men would he employ so that the remaining work be finished in duration ताकि बचा कुछा काम मेरा perfectly खतम हो जाए अब मैं आपसे कहना चाहता हूँ total work इतना है लेकिन total work का one third तो already मैंने complete कर रखा है तो total work का अगर one third complete हो चुका है तो remaining work मेरे पास कितना है remaining work मेरे पास है जो total work 960 into 3 है उसका two third और यह दो step आपको लिखने की जरूरत नहीं थी अगर कोई दिमाग में खेल सकता है 960 अगर one third है त तो total आपका 960 into 3 होगा तो बचा कुचा उसका two third आपका into two by three होगा और ultimately 960 into two को वो पहुंच भी सकता है लेकिन मेरा काम है पूरा detail में explain करना तो मैं यह कह रहा हूँ कि total work 960 into 3 है इसका one third तो already complete हो चुका है तो remaining मेरे पास कितना है वही total 960 into 3 का two third बचा है क्योंकि one third तो complete हो लेकिन उसके साथ कुछ additional लोग जोड़ दो जिसके चलते यह 32 प्लस वो जो extra लोग है इस काम को perfect duration में complete कर देंगे अब perfect duration तो contractor ने कहा था 62 days का उस 62 days से तो already 30 days जा चुके है तो अभी वो 32 में के साथ जो extra काम करेंगे वो 30 जाने के बाद जो बचा कुचा 32 days में काम को complete करने क लिए ही लगेंगे तो इतने लोग 32 days में इनका काम है क्या करना जो आपका remaining काम है 960 into 3 का 2 3 उसको complete करना मतलब 32 plus x में जो 32 days में करेंगे वही total का 2 3 के बराबर होगा अगर इस चीज को में solve करूँगा तो 3 का यहां पे कोई रोल नहीं था 32 यहां पे कटा 32 into 30 हो गया आपका 9 20 है तो x का वैल्यू आपके पास कितना आ गया x का वैल्यू आपके पास आ गया 28 is it clear मेरे ख्याल से perfectly clear है 30 how many additional men 32 into 1 second 8 second कुछ गड़बड होगा 13 into 2 60 32 plus x ठीक है तो x आपका कितना हो गया 28 हो गया मतलब remaining काम को करवाने के लिए मुझे additional कितने लोगों की जरूरत है 28 लोगों की जरूरत है तो option number a is the correct answer for this question क्यूंकि वहाँ पर option number b दिखा रहा है 30 इसलिए थोड़ा doubt हो गया लेकिन मैंने चेक कर लिया है तो सही होगा तो कि जल्दी से उमीद करता हूं कि आप सभी लोग एक पर pause करके try कर रहे होंगे तब ही जाके आपको अच्छा लग रहा होगा कि हां सीख रहे हैं नहीं तो कुछ बाद में पता नहीं चलेगा कि क्या सीखे क्या भूल गये one man or two boys or three girls can do a piece of work in 88 days एक man या फिर दो boys या फिर तीन girl की में बात करूँ तो वो 88 days में एक काम को कर सकते हैं मतलब एक man दो boys और तीन girls चाहे एक man की बात करूँ या दो boys की बात करूँ या तीन girl की का बात करूँ ये लोग एक काम को कितने दिन में complete कर सकते हैं, 88 डेस में काम को complete कर सकते हैं, अगर ये time 88 fixed है, तो मैं ये कह सकता हूँ कि एक man का, दो boys का और तीन girls का जो efficiency होगा, वो बरकरार होगा, exactly same होगा, exactly efficiency same है, तभी तो एक आदमी को जितना वक्त लग रहा है, दो boys को उतना वक्त लग तो मैं ये कह सकता हूँ कि उनका efficiency जो है, वो one man का जो है, two boys का वई है, three girls का वई है, अब यहाँ पर अगर मैं trick की बात करूँ, तो trick आपको क्या करना है, पहले trick बता देता हूँ, उसके बात वो trick कहा से है, वो थोड़ा derive कर दूँगा, tension मत लीजे, तो आपको सीधा-सीधा तो ये efficiency का ratio कैसे निकलेगा पता है, सीधा जो उनके coefficient है, उनको reverse कर दीजे, for example, one का reverse अगर मैं कर दूँगा, reciprocate कर दूँगा, तो one by one आएगा, boy का coefficient two है, उसको reciprocate कर दूँगा, तो one by two आएगा, girls का, ये आपका three है, तो उसको reciprocate कर दूँगा, तो one by three आएगा, अब यह value k, तो x का value कितना आएगा, k by three, तो अगर मुझे x, y और z के बीच में ratio चाहिए, तो मुझे क्या करना है, x का value in terms of k लिखना है, अगर 3x बराबर k होगा, तो x बराबर कितना हो जाएगा, k by three, अगर 4y बराबर k होगा, तो y का value कितना होगा, k by four, और अगर 5z बराबर k कहा से है, coefficient का reciprocal, वही मैंने आपको करवा, ratio निकालने के लिए, आपको उनके coefficient का reciprocate करना होगा, यह चीज मैंने ratio में आपको पढ़ाए हुआ हूए है, अच्छे से, अब यहाँ पर इस efficiency के ratio को निकालने के लिए, मुझे fraction की जुरुत नहीं है, तो fraction को हटाने के लिए मैं क् denominator का LCM लूँगा तो यहाँ पर denominator जो दिख रहे हैं उनका LCM कितना है clearly 6 है तो 6 से multiply कर दूँगा इस ratio को अगर इस ratio को मैं 6 से multiply कर दूँँ तो यह कितना निकल के आ जाएगा बड़ी आसा पहला वाला value जो होगा वो आ जाएगा आपका 1 into 6 यानि कि 6 का efficiency, half of 6 3 का efficiency, one third of 6 2 का efficiency तो तीनों के efficiency के ratio आपको मिल चुक है मतलब एक आदमी अगर 6 unit कर सकता है तो एक boy 3 कर सकता है एक girl 2 कर सकता है और यह तो होना ही था एक boy अगर 3 करेगा तो दो boy 3 तीन 6 करेंगे और बराबर होंगे एक girl अगर 2 करेगा तो करेगी तो तीन girl आपका 2 into 3, 6 करेंगे तभी जाके बराबर होंगे तो one man, two boy और three girls का perfectly condition satisfy हो रहा है उमीद करता हूँ कि ऐसे सवाल आप लिप्टा सकते है once आपको efficiency का ratio मिल गया तो आपका सबसे पहला काम है कि हम पूरा efficiency method से कर रहे हैं जैसे total work पहले efficiency का ratio फिर total work फिर जो पूछा है वो तो total work कैसा निकालेंगे अब एक आदमी की अगर मैं बात करूँ तो एक आदमी तो एक दिन में 6 unit कर सकता है फिर भी उसको 88 days लग रहा है मतलब total work कितना होगा 6 unit हर दिन करते भी 88 days लग रहा है मतलब total work 6 into 88 होगा अब यही total work 6 into 88 को मुझे किस से करवाने है मुझे करवाने है एक man, एक boy और एक girl से तो मुझे अभी देखना है कि एक man, एक boy और एक girl का efficiency कितना है ताकि वो efficiency को इस work से divide करूँगा तो उनका time निकल के आएगा सबसे पूरे basic concept को चले जाते है एक man एक दिन में 6 कर सकता है एक boy एक दिन में 3 कर सकता है एक girl एक दिन में 2 कर सकता है अगर मुझे एक man तीन boy देता तो 3 into 3, 9 लितता 7 girls देता, तो 7 into 2, 14 तो जितने आपको requirement है आप उस हिसाब से कर सकते है 6, 3, 2, 1, 1, 1, 1 ताहिए था तो इसलिए मैं ने लिया तो 6 plus 3 plus 2 अगर मैं बात करूँ तो 11 units का वो काम हर दिन कर पाएंगे तो अगर एक man, एक boy और एक girl मिलके 11 unit का काम हर दिन कर सकते हैं तो total 6 into 8 करने के लिए 88 करने के लिए उनको कितना लगेगा total work 6 into 8, 8 divided by 11 11 यहाँ पर गया 8 times 6 into 8 the correct answer for this question is 48 तो यहाँ पर option number B 48 इस question का सही जवाब हो गया लेकिन यह थोड़ा simplify इसलिए हमाई लगा क्योंकि यहाँ पर और का condition था तो हमने directly उनके efficiencies को बराबर करके सिर्फ ratio को reciprocate करके कोफिशन को reciprocate करके वहाँ पर denominator का Lc multiply करके ratio निकाल दिया लेकिन अगर और के जगा आपको and देता तो वहाँ पर एक और step आपको शायद करना होता है जैसे कि यह वाला सवाल तो इसके बाद मैं man boys वाले सारे type के किसम के आपको करवा दिया और भी जो man boys का होगा उसको मैंने mislannies पर रखा हुआ है तो tension मत लीजेगा जो सिखाने के लिए एक topic को एक छोटे से portion छोटे से concept को सिखाने के लिए जितने तरह के questions मुझे लेने थे मैंने सब कुछ लिया है additional features वाले सवाल आपको high level और mislannies में मिल जाएगा या फिर previous year में भी मिल जाएगा tension ना ले इसके लिए तो अब मैं कहा सकता हूँ and वाला question एक देखते है six men and eight boys can do a piece of work in ten days मतलब मैं कहा सकता हूँ कि छे men और आठ boy एक काम को कितने दिन में कर सकते है ten days में कर सकते है ठीक है 26 men and 48 boys do it in two days 26 men 48 boys two days में कर सकते है ठीक है in how many days will 15 men and 20 boys do that work कितने दिन में 15 men और 20 boys उस काम को कर सकते है आज ही मैंने आपको कहा कि जब भी आपको person और person का time दे दे तो उनको multiply कर दीजेगा तो person और person का time अगर मैं देखू तो six men और eight boys अगर ten days ले रहे हैं तो वो total कितना काम कर रहे होंगे six men plus eight boys into ten days तक कर रहे तो into ten 26 men और 48 boys 26 men और 48 boys अगर two days तक काम कर रहे हैं तो वो definitely into two इतना काम कर रहे होंगे अब six men और eight boys दस दिन में जो काम complete कर रहे हैं 26 men और 48 boys दो दिन में वही कामी तो complete कर रहे हैं तो ये work दोनों क्या होगे? equal होगे अगर ये work दोनों equal होगे तो मैं इधर से man और boys के बीच में एक बड़ी असा relation establish कर सकता हो कैसे? सबसे पहले तो मैं इसको cancel कर दिया ये five times गया तो ये आपका हो गया 30 men plus 40 boys is equal to 26 men plus 48 boy अब देखिए 30 से 26 men गया तो 4 men रहा 40 boy इदर 48 boy से गया तो ये 8 boy हो गया और अगर मैं man और boys मतलब man का efficiency अगर 2 unit का चल रहा होगा तो boy का efficiency एक unit का चल रहा होगा ये done है इतने के बाद efficiency का ratio आ गया अब efficiency based सवाल में अब मैं आप से पूछना चाहता हूँ कि efficiency का ratio निकालने के बाद next क्या निकालते हैं आपके भी रठा होना चाहिए sir total work निकालने very good तो total work में कैसा निकालूँगा total work में जानता हूँ कि 6 men 8 boy 10 दिन में जो करेंगे वो total work होता है तो 6 men 8 boy 10 दिन में या फिर इदर चलिया ये multiply करना है न तो 6 men 8 boy 1 men 2 unit कर सकता है तो 6 men 6 into 2 12 unit कर सकता है 1 boy 1 unit कर सकता है तो 8 boy 8 into 1 8 unit कर सकता है तो 12 प्लस 8 अगर मैं 6 men 8 boy की बात करूँ तो 12 प्लस 8 20 units ये लोग कर सकते हैं 20 units हर दिन करने के बावजूत उनको कितना दिन लग रहा है 10 days लग रहा है तो total work आपका कितना होगा 20 into 10 यानि की 200 units का अगर मैं second equation में भी लोगा ना तो वही आएगा एक बार चेक करके आपको दिखा देते हैं 1 men 2 unit तो 26 men 26 into 2 52 unit करेंगे 1 unit तो 48 boy 48 into 1 48 unit करेंगे 52 प्लस 48 100 unit का काम करते उनको 2 दिन लग रहा है तो 100 into 2 200 units का total work होगा अब मुझे देखना है कि ये जो total 200 units का मुझे work करवाने है वो जिससे करवाने है उनका efficiency कितना चलना है क्योंकि work से efficiency रिवाइड करूँगा तब जाके time आएगा starting वाले concept से तो efficiency मुझे किसका निकालना है जिससे काम करवाने है काम किससे करवाने है मुझे 15 men और 20 boys से करवाने है 15 men के अगर मैं बात करूँ तो हर men अगर 2 unit कर सकता है तो 15 men 15 into 2 30 units कर सकता है एक boy अगर 1 unit कर सकता है हर दिन तो 20 boy 20 into 1 20 unit हर दिन कर सकता है तो 50 plus 30 अगर मैं बात करूँ तो total आपके 50 units का काम ये एक दिन में कर सकते हैं अगर एक दिन में 50 units का का कर सकते हैं तो टोटल दो सो यूनिट का काम करने के लिए उनको कितना लगेगा दो सो बटे पचास यानि कि चार दिन लगेगा यानि कि option number a four days will be the correct answer for this question तो चाहे और की बात की जाए या and की बात की जाए और question में आपको सब कुछ equal to given था तो आप direct ratio उधर से निकाल दिये जब and की बात की जाए तो आप इस person को time के साथ multiply करके equit कर देंगे तो आपको बड़िया सा man और boys का या जिनका भी ratio चलाएगा efficiency का efficiency का ratio आने के बाद एक ही काम है आपको करना total work निकालना है जिन से करवाने है उनका efficiency निकालना है work by efficiency करके time निकालना है जो कि हम starting से आज सीखते आ रहे हैं पिछले 2,5 घंटे से उमीद करता हूँ कि man boys के जितने भायंकर भायंकर सवाल आपको मिलने थे और काफी नए किसम के होते हैं जो आपको लगेगा कुछ और है लेकिन होगा कुछ और तो चलिए बढ़ते हैं अपने next category और देखते हैं कुछ unique word problems based on time and work और अभी तक अगर session मज़िदार लग रहा होगा तो I request you all के kindly share the session and like it तो चलिए बढ़ते हैं अपने next step के और चलिए तो दोस्तों अब बारी है कि time and work के कुछ unique word problem सीखा जाए जो कि आप rarely देखते हैं मतलब आए दिन daily basis पे mocks walks वगेरा में ये सारे सवाल आपको देखने के लिए नहीं मिलते और जो सवाल आपको usually daily basis पे नहीं मिलते वो काफी तंग कर देते हैं अचानक से examination में आके और इस सवाल जो unique category में मैंने कुछ रखा है यहाँ पे सबसे speciality ये है कि ये दिखेंगे कुछ और होंगे कुछ और और करना कुछ और होगा मतलब सवाल आपको लग रहा होगा कि man days का है लेकिन वो सवाल normal होगा या फिर सवाल लग रहा होगा easily बन जाएगा लेकिन वो बनने रहा होगा तो जितने भी unique type के questions थे मैंने इस category में रखा है तो इस category का एक भी question skip ना करें I will advise you तो चलिए सबसे basic सवाल से start करते हैं मतलब यह कह रहा है कि A अकेला एक काम को करने के लिए 16 देज ज्यादा ले रहा है किस से अगर A और B मिल के उस काम को करेंगे जितना दिन लेगा उस से 16 देज ज्यादा में A अकेला काम कर सकता है similarly B अकेला उस काम को कितने दिन में complete कर सकता है जितना A और B टोटल मिल के कर सकते थे उस काम को उससे 4 दिन ज्यादा B अकेला काम को कर सकता है मतलब मैं कहूं कि अगर A और B मिल के एक काम को T डेज में कर सकते है तो यहाँ पर A अकेला कितने दिन में कर सकता है जितना वो लोग मिल के करते यानि कि T उससे 16 दिन ज्यादा में कर सकता है मतलब T प्लस 16 डेज में कर सकता है और अगर मैं बात करूँ B की तो B कितना दिन में अकेला कर सकता है जितने A और B मिलके करते T days उससे 4 दिन ज्यादा में B अकेला कर देता मतलब वो T plus 4 days में करता अब ऐसे सवाल अगर आप LCM LCM लेके solve करना start करेंगे तो भया कांग खता इस सवाल का एक golden logic है कि अगर दोनों के combined time मैं prove भी करूँगा tension ना ले दोनों के combined time से कुछ time ज्यादा A ले रहा है और कुछ time ज्यादा B ले रहा है तो वो जो combined time यानि K root under of जो extra time A और B ले रहे होंगे तो यहाँ पर A extra time combined से कितना ले रहा है 16 B extra time combined से कितना ले रहा है 4 इन दोनों का product का root over 16 into 4 आपका हो जाएगा 64 और 64 का root under आ जाएगा 8 मतलब clear सी बात है कि A plus B together जो T time ले रहे हैं वो किसके बराबर होना चाहिए वो 8 के बराबर होना चाहिए अगर A plus B बराबर यानि कि T बराबर आपका 8 आ चुका है तो A कितना days लेना चाहिए T से 16 ज्यादा यानि कि मैं कहा सकता हूँ कि 8 से 16 ज्यादा answer आपका आ चुका है 24 इसको अगर आप LCM लेके करते तो काम खतम हो जाता पूरा अगर B का पूछता तो combine 10 T यानि कि 8 से 4 ज्यादा तो B का time 8 plus 4 कितना आ जाना चाहिए 12 आ जाना चाहिए अब cross check करने के लिए आप एक काम कर सकते 24 और 12 का LCM ले सकते जो कि 24 आएगा इसका efficiency 1 इसका efficiency 2 तो combine efficiency 3 24 by 3 together आपका 8 भी आ रहा है लेकिन इस question का ये जो rule ये जो formula वो आया कहां से वो भी सिखाना मेरा काम है तो अगर मैं कहूं कि A और B का combined time आपको पता है कि T होना चाहिए और A अकेला अगर कर सकता है T से कुछ extra time A लेके कर सकता है और B जो है वो दोनों के combined time T से कुछ extra time B लेके अगर काम को complete कर सकता है अकेले तो सबसे पहले इनका LCM क्या होगा पता है इन दोनों का product क्योंकि जो भी दोनों का product आएगा वो उनके common multiple में होगा और वही इनका least common multiple बन जाएगा तो इन दोनों का product मैं कह सकता हूँ कि LCM होगा T plus A T plus B अब efficiency की बात करूँ तो इसको अगर मैं A का efficiency निकालूँगा तो ये वाला divide करूँगा इस टर्म में जब मैं T plus A divide करूँगा तो T plus A, T plus A cancel होके A का efficiency आजाएगा T plus B और similarly इसको अगर मैं B का efficiency निकालने के लिए divide करूँ इससे तो T plus B, T plus B cancel होने के बाद इसका efficiency आजाएगा T plus A अब total work मुझे पता है कि जो time A और B को लगना चाहिए वो कितना होता है total work divided by total efficiency total work कितना है T plus A whole into T plus B अब ये total work को मुझे A और B दोनों से करवाने है A और B दोनों का efficiency अगर मैं add कर दूँ तो ये कितना आजाएगा T plus B plus T plus A और time जो होगा वो total work को जब मैं दोनो A और B total efficiency से करवाऊँगा तो A और B का जो time आना चाहिए वो कितना आना चाहिए T आना चाहिए condition तो वही है न कि A और B T ले रहते है और A अकेला T से A ज़ादा B अकेला T से B ज़ादा तो दोनों मिलके जो काम करेंगे वो time कितना लगना चाहिए T ये normal पूरा traditional है इसी का तो जब मैं इस equation को solve करूँगा तो देखे ये हो गया आपका T square प्लस हो गया आपका A T प्लस हो गया आपका ये suppose क्या हो जाएगा T square A T similarly अब हो जाएगा B T और A B और ये divide का जो complete चीज़े वो RHS में जाके multiply हो जाएगा तो T into T T square प्लस T into B B T प्लस T into T T square प्लस A into T A T तो RHS और LHS में A T A T common दिख रहा है cancel कर दीज़े क्योंकि प्लस में है B T B T दिख रहा है cancel कर दीज़े common दिख रहा है T square T square cancel कर दीज़े common दिख रहा है तो finally जो बचा LHS में बचा A B और RHS में बचा T square तो आप ही बताईए कि अगर T square बराबर A B होगा तो क्या मैं ये कह सकता हूँ कि T बराबर root under of A B होगा मतलब जो दोनों का combined time T है वो किसके साथ बराबर है root under of जो उनका extra time ले रहे हैं अकेले काम को खतम करने के लिए तो ये जो 2 root under of A B का formula है इस सवाल में अगर आप perfectly डाल देते तो सवाल ऐसे solve हो जाता अब ये तो रहा direct सवाल इस तरह के आपको paper में दिये गए कुछ difficult सवाल जो की काफी घुमा फिरा के देता है इसी logic का इस्तेमाल करके ये रहा के सामने देखते हैं कितने लोगों ने perfectly सीखा है थोड़ा कोशिस कीजिए कि कैसे कैसे करके वो जैसे घुमा फिरा के इसी formula के form में ले आएंगे तो लेकते हैं क्या हो क्या सवाल कह रहा है कि A can complete a work in 5 more days than B A एक काम को B से 5 दिन ज्यादा में कर सकता है ज्यादा लेक रहा है ना ज्यादा काम वाला condition आ जाएगा and does the same work in 9 more days than C मतला A जो है वो एक काम को करने के लिए B से 5 दिन ज्यादा लेता है और C से 9 दिन ज्यादा लेता है पहला step clear if A and B can complete the whole work in same time in which C alone does the whole work अगर A और B मिलके उस whole काम को उतना ही time लेंगे जितना C अकेले लेके उस काम को complete करेगा then how many days A alone complete the same work then A अकेला उस काम को कितने दिन में complete कर सकता है तो सबसे पहले मैं यह कह सकता हूँ कि A plus B को जितना time लगेगा C को भी उतना time लगेगा बट इसका मतलब यह नहीं कि A plus B is equal to C है कि A अगर A को 2 लगेगा B को अगर 3 लगेगा तो C 5 आ जागा नहीं A को जितना time B को जितना time उनको मिला के करने से मतलब A और B अगर मिल के करेंगे जितना time लगेगा C अकेले को उतना time लगेगा this is not an equation यह आपका एक rule है इस question के according हमारे पास एक statement है अब आगे मैं यह कह सकता हूँ कि equal to का symbol यह arrow का symbol है ठीक है equal to का symbol कहा लगा सकता हूँ A को जो time लगता है वो B के time से 5 दिन ज्यादा होना चाहिए मतलब A is equal to B plus 5 और वही A का time जो है वो C के time से A का जो time है वो C के time से 9 days ज्यादा है यहां तक clear है A और B को total suppose time ले रहा है A और B मिलके total C time ले रहे है तो अगर A plus B मिलके C time ले रहे है तो मैंने यह कहाता कि दोनों का combined time अगर आपके पास है और उन दोनों को अकेले में जो time लगेगा वो combined time से अगर कुछ extra time अगर आपको पता चल जाएगा तो वो previous वाला formula आप डाल सकते तो यहां पे A को C से 9 days ज्यादा लग रहा है यह तो condition में fit बैट रहा है लेकिन यहां पे मुझे कुछ गड़बर लग रहा है मेरे हिसाब से तो B को C से कुछ दिन ज्यादा लगने चाहिए तो B को अगर C से कुछ दिन ज्यादा लगने चाहिए तो पहले तो LHS में B को रखूँगा B को कितना time लगना चाहिए A से 5 दिन कम लगना चाहिए और वही है न A अगर B से 5 दिन ज्यादा लेगा तो B A से 5 दिन कम लेगा और अगर मैं बात करू A की तो A आपको कितना पता है A बराबर होता है C प्लस 9 और अगर A बराबर C प्लस 9 होगा तो यहाँ पर अगर मैं सॉब्स्टिट्यूट कर दू तो C प्लस 9 माइनस 5 जब में करूँगा तो 9 माइनस 5 4 हो जाएगा तो यह C प्लस 4 हो जाएगा मतलब A plus B अगर मिलके C time में काम को complete कर सकते हैं तो A अकेला C से 9 days ज्यादा लेगा B अकेला उसी C से 4 days ज्यादा लेगा तो combined time और उनके extra time आपके पास सब कुछ हाजिर है तो यहाँ पे जो combined time है यानि कि C वो कैसे निकाल सकते हैं root under of दोनों के extra time यहाँ पे C से कितना extra 9 इंटू यहाँ पे C से कितना extra 4 9 इंटू 4 यानि कि root under of 36 कितना आ गया मेरे पास 6 यानि कि C 6 days ले रहा होगा और अगर C 6 days ले रहा होगा तो A और B का combine time भी तो C के time के साथ बराबर है मतलब यह भी आग का 6 आ गया तो अब A का जो time होगा वो कितना आ जाएगा 6 प्लस 9 यानि कि 15 आ जाएगा और B का जो combine time है वो कितना आ जाएगा C प्लस 4 यानि कि 6 प्लस 4 यानि कि 10 days आ जाएगा अब भी अगर आप solve करके देखें तो A का time अगर 15, B का time अगर 10 तो जोड के अगर निकालेंगे तो C का टाइम 6 ही निकल के आएगा आप गर बैट के इसको solve कर सकते हैं लेकिन यहां पर हम एक सवाल में क्या पूछा था वो देख ले In how many days A alone complete the same work तो A अकेला उस काम को कितने days में कर सकता है 15 days में कर सकता है और यहां पर सब कुछ मैंने आपको clearly बताया except यह वाला formula जो कि मैंने last में explain किया था और इस बार explain करके कोई जरूरत नहीं है तो ऐसे सवाल जब ज्यादा कम का दिया जाता है न तो दिमाग में एक चीज़ रखेगा कि सवाल maximum questions है कि इसी formula के under आ जाए तो खीज खांच के formula के under लाने के लिए rule को follow किजिएगा अब बढ़ते हैं थोड़े next किसम के सवाल को यह रहा यह सवाल मेरे ख्याल से मुझे जो लगता है कि 95% बच्चे fail होंगे इस सवाल को solve करने के लिए this is one of the best question for today सही में बताते हैं unique word problem का एक question भी skip मत कीजिएगा जो अलग-अलग किसम के सवाल है वो सब कुछ मैंने इस category में डाल दिया है जो आपको अकसर तंग कर देते हैं examination में उन सबको मैंने इस category में रखा है तो इसको बिलकुल भी skip मत कीजिएगा अब देखिए सवाल यह देखने के लिए बड़ा simple है A और B मिलके 12 दिन में B और C मिलके 16 दिन में A करेगा 5 दिन B करेगा 7 दिन C करेगा 13 दिन तो काम complete सवाल देखते है confidence चरम पे कि यह सवाल तो हम यूँ कर देंगे लेकिन जब start करेंगे तो first जाएंगे क्यों? क्योंकि अगर मैं कहूं A और B कितने days में कर सकते है 12 days में दूसरा क्या दिया B और C कितने days में कर सकते है B और C 16 days में कर सकते है अब A करेगा 5 दिन B करेगा 7 दिन C करेगा 13 दिन उससे मुझे कोई अतराज नहीं है लेकिन A 5 दिन में कितना कर सकता है बता सकते हैं नहीं बता सकते क्यों क्योंकि A और B का 12 और B और C का 16 अगर आप इनका LCM लेंगे तो 48 यूनिट्स का जो टोटल वर्क होगा वो A A और B अगर 12 दिन में करेंगे तो 48 बाइ 12 जो 4 का Efficiency और 48 बाइ 16 जो 3 यूनिट्स पर डे का Efficiency आएगा वो किसका आएगा? 4 Efficiency A B का आएगा और 3 Efficiency A C का आएगा मतलब A B और C का individual Efficiency पता नहीं आप इस दोनों equation को solve करके भी कुछ नहीं उखाड सकते आपको ज्यादा से ज्यादा क्यां तक पहुंचेंगे पता है? A जो है वो C से 1 यूनिट ज्यादा कर रहा होगा इतना तक पहुंचेंगे और उससे ज्यादा कुछ नहीं पहुंच पाएंगे तो अगर ऐसे सर होगा मुझे करने ही पाऊंगा तो यह सवाल को solve कैसे करना है? अब मैं आपको बता रहा हूँ A को 5 दिन काम करने है B को 7 दिन काम करने है और C को 13 दिन काम करने है इस total काम को complete करने के लिए कौन से काम को? अपने हिसाब से तो काम 48 यूनिट का है इस 48 यूनिट के काम को complete करने के लिए A को 5 दिन, B को 7 दिन और C को 13 दिन काम करने है A 5 दिन में कितना करेगा? पता थे 7 दिन में B ? पता थे 13 दिन में C ? पता थे लेकिन अगर मैं आप से कहूँ कि 5 दिन में A और B मिल के कितना करेंगे? यह बता सकता हूँ, A और B एक दिन में 4 करते हैं, तो 5 दिन में 5 इंटो 4 20 करेंगे, हाँ सर यह तुम्हें 20 बता दे रहा हूँ, लेकिन 5 कहां से आया, A प्लस B कहां से आया, यह कहां से आप ला रहे हैं, मैं A का individual efficiency नहीं जानता है, मैं B का individual efficiency नहीं जानता है, लेकिन मैं A और B का individual, मतलब combine efficiency जानता हूँ, कितने का हचा है, तो मैं यहाँ पे जो छोटा number 5, इस 7 को उसमें split करूँगा, मतलब 7 को मैं लिख दूँगा, 5 प्लस 2, सर इससे फाइदा क्या होगा, अब A को आप उको 5 दिन देने हैं, कि A तुम बेटा आओ 5 दिन काम कर दो, B तुम 7 दिन काम करो, C तुम 13 दिन काम करो, काम अपनी आप खतम हो जाएगा, अब मिल के करो, जैसे करो, मुझे उससे मतलब फरक नहीं पड़ता, इसको 5 इसको 7 और इसको 13 दिन तो काम करने ही करने हैं, तो क्यों ना, इसके जो 7 दिन के काम है, वो उसमें से 5 दिन में A के साथ उसको लगा दो, एक ही तो बात है न, इससे फाइदा क्या होगा, A पांच दिन, B पांच दिन, इन दोनों को अगर मैं जोड़ दू, तो A और B को मिल के 5 दिन काम करने हैं, B को 2 दिन एक्स्ट्रा और यहां पे करने, C का अगर 2 दिन यहां पे मैं उसके साथ लियाओंगा, तो B और C को म हर दिन कितना यूनिट का काम कर सकते हैं, 4 यूनिट का काम कर सकते हैं, तो 5 दिन में कितने यूनिट का काम क्या होगा, 4 इंटू 5, 20 यूनिट का काम क्या होगा, B और C का एफिशेंसी पता है, B और C मिल के कितना यूनिट का काम कर सकते हैं, 3 यूनिट का काम कर सकते हैं, तो B और C अगर 3 unit का काम 2 दिन तक करेंगे तो 3 into 2 6 unit का काम कतम होगा तो मेरे ख्याल से अभी तक 20 plus 26 units का काम already completed है लेकिन total work के कितने का है 48 units का है तो 48 से 26 जाने के बाद अभी मेरे पास कितने unit के काम बचे है 22 units के काम बचे है अब A का 5 दिन B का 5 दिन और 2 दिन मतलब A का 5 दिन B का 7 दिन complete हो चुक है लेकिन C को तो 13 दिन काम करने जिससे की 2 ही दिन वो B के साथ काम किया है तो C को भी तो और बाकी के 11 दिन अकेले में काम करने है तो यही जो C 11 दिन अकेले में काम करेगा बाकी का काम 22 unit का खतम कर देगा तो C अगर 22 unit का काम करने के लिए 11 दिन ले रहा है तो C हर दिन कितने unit का काम करेगा 2 unit का काम करेगा काम खतम एक C का efficiency आ गया तो सवाल में मुझ जो पूछे जैसे पूछे जहां से पूछे मैं सब कुछ निकाल सकता हूँ अब C अगर एक दिन में 2 unit कर सकता है B और C मिलके 3 कर सकते है जिसमें से अगर C का 2 unit आपको पता चल गया तो 2 में कितना जोडने से 3 1 तो 1 unit का काम definitely B कर रहा होगा अगर B 1 unit का काम कर रहा होगा तो इधर भी B 1 unit का काम कर रहा होगा A और B मिलके 4 unit करने चाहिए जिसमें से B अगर A कर रहा है तो बाकी का बचा कुछा 3 कौन कर रहा होगा A कर रहा होगा तो मेरे पास सबके efficiency आगे है सबके efficiency आने के बाद अब मुझे जो पूछा है वो निकाल देता हूँ In how much time B alone do the whole work सारे के सारे complete काम को जाए करता चला जाए तो कितना दिन लग जाएगा 48 days लग जाएगा तो option number A 48 days will be the correct answer for this question तो ऐसे question को अकसर क्या होता है C&D दे दिया जाता है option में और बच्चे C&D pick करके चले आते हैं क्योंकि उनको पता ही नहीं चलता है कि ऐसे भी तोड मरूड के काम को किया जा सकता है तो यहाँ पर एक चीज का ध्यान देना था आपको जिन जिन के efficiency पता है उनको आपस में split up कर दीजिए कि आप 5 दिन काम करो फिर आपका जो बचा-कुचा 2 दिन है आप C के साथ आपका efficiency मुझे पता है C के साथ काम कर दो इन दोनों के काम complete होने के बाद 13 से 2 जाने के बाद 11 दिन में जो बचा-कुचा काम है वो 22 यूनिट का रहा होगा 22 यूनिट करने के लिए अगर 11 दिन तो हर दिन 2 यूनिट का C अगर हर दिन 2 B के साथ मिलने से 3 तो भी एक unit का काम कर रहा होगा हर दिन भी अगर हर दिन एक कर रहा होगा तो 48 करने के लिए 48 days लगेगा काम ऐसे बनेगा तो ये सवालों को एक बार समझ जाने से बहुत ही आराम से आप लोग लिटा सकते हैं अब बढ़ते एक next गजप का question ये सवाल देखके बहुत से लोग अगर कुछ गलत interpret कर देंगे न तो answer और नहीं आएगा वो मेरे उपर dependent हो जाएंगे छोड़ देंगे immediately नहीं सर नहीं बनदा आपका solution लेकिन जितने लोग इसको perfectly पकड़ लेंगी जैसे कि मैंने क्या का दिखेगा कुछ और होगा कुछ जैसे कि previous सवाल starting में देखा बहुत easy लेकिन जब अंदर गुसके LCM-LCM लिये तो आपको पता चला कि भाया individual तो efficiency है नहीं combine में मैंने कुछ trick आपको बता दिया लेकिन इस सवाल में अकसर आप एक गलती कर बैठते हैं जहां पे भी man, woman, boy आ गया आपका दिमाग man days में चला गया उसी concept को limited आप ने कर दिया आप उसी concept में खुद को इतना indulge कर देते हैं कि छोटा सा ननना सा सवाल आप से नहीं बनता जैसे कि सवाल में था क्या देख लिए a man, a woman and a boy together complete a work in three days एक man, एक woman और एक boy अगर काम को complete करेंगे तो together वो लोग कितने days में काम को complete कर सकते हैं three days में काम को complete कर सकते हैं गया, खतम, goodbye if a man alone takes, sorry, completes it in six days अगर एक man अकेले उसको six days में complete कर सकते हैं and a boy alone can complete it in 18 days और a boy अगर उसको अकेले 18 दिन में कर सकता है then in how many days a woman will be able to finish the work then a woman उसकाम को करने के लिए कितना दिन लेगा, आपका दिमाग घुम गया ये क्या सर इसको add करके आपने कहा था person को time के साथ multiply कर तो work आ जाएगा इस person को इस work, किस person को किस work मैं कुछ से समझ नहीं पा रहा समझ इसलिए नहीं पा रहे क्योंकि आपका दिमाग उसी concept पे बैठा हुआ है concept is power आप एक concept में limited मत रही है आपको जो data दिया था आप अगर side by side नीचे नीचे एक पार लिख देते तो काम बन जाता जैसे कि अगर मैं आपसे पूछो एक man उसको कितने दिन में कर सकता है और अगर मैं आपसे पूछो एक boy कितने दिन में कर सकता है अब आपके पास time है तो आप LCM लेके efficiency निकाल सकते है total work का कैसे 3, 6 और 18 का LCM मेरे ख्याल से 18 units का आएगा LCM जो 18 units का होगा वो मेरे ख्याल से अपना total work हो जाना चाहिए 18 unit के काम को 3 दिन में कर रहे हैं तो हर दिन 6 18 बटे 6, हर दिन 3 18 बटे 18, हर दिन 1 मतलब एक boy का efficiency एक unit हमने निकाल दिया एक man का efficiency 3 unit हमने निकाल दिया और एक man, एक woman और एक boy का efficiency 6 unit हमने निकाल दिया अगर मैं कहूँ कि एक man का efficiency 3 है एक boy का efficiency 1 है तो एक woman का efficiency कितना होना चाहिए जैसे कि 3 plus 1 4 में जो add होने से total when boys और woman का 6 efficiency हो woman का अगर 2 होगा तो 3 plus 2 5 plus 1 6 हो जाएगा या फिर 6 minus 4 भी कर सकते हैं तो एक woman का 2 unit का efficiency मुझे पता चल गया अगर एक woman का 2 unit का efficiency चल रहा है तो एक woman को total work को complete करने के लिए कितना दिन लगेगा अब 18 unit का total work तो आपने खुद इमान रखा है 18 unit के काम को अगर आप एक woman को देंगे जो कि हर दिन 2 unit कर सकती है तो उसको कितना दिन लग जाएगा 18 बटे दो 9 दिन answer आपका हो गया option number A 9 is the correct answer for this question तो कभी भी language से जज़ मत कीजिएगा कि man, woman, boys मतलब man days उसमें घुश जाईएगा आपका यह simple सा normal ilsim के उपर based question था जो कि आप यूं solve कर सकते थे अगर आप with मतलब ज़्यादा practice करेंगे इन सब चीजों के उपर उमीद करते हैं कि unique वाले parts में गजब-गजब के सवाल आपको देखने के लिए मिल रहे हैं जो कि आपके mind के तार्क बढ़िया से खोल रहे होंगे धागा खोल गया होगा चीक है और अगर धागा खुला होगा वाकई में तो एक बार सेशन को like और share कर दीजे और साथी साथ यह जो next सवाल है इसका answer भी जल्दी से pause करके खुद कर दीजे अब तो आप अब सर नहीं फसेंगे यह man boys है लेकिन मैं थोड़ा तीन बार उसको सोचूंगा कि यह सही में man boys वाला सवाल है या नहीं तो सवाल बोल ला है कि a man and a boy together can complete a work in 24 days एक man और एक boy मिलके एक काम को 24 days में कर सकते हैं if man works alone in the last 6 days अगर man आकर के 6 दिन अकेले काम करेगा then the work is finished in 26 days then उस काम वो काम 26 दिन में खदम हो जाएगा how much time will the boy alone be able to finish this work अब कितने time में boy अकेले उस काम को complete कर सकता है अब देखिए ये man और boy के जगा अगर मैं Ramesh Suresh डाल दू तो कोई problem होगा Ramesh and Suresh together can complete the work in 24 days Ramesh works alone in the last 6 days then the work is finished in 26 days then in how many days will Suresh alone be able to finish the job मतलब man और boy यहाँ पर सिर्फ नाम का है इसके जगा कोई भी substitute लगा सकते हैं ये man days का सवाल direct तो नहीं है मतलब उसी concept का उपर तो based नहीं है तो सरी ये कैसे करेंगे अब एक man है एक boy है दो अलग-अलग entities है man का efficiency मुझे पता नहीं तो मैं ये कह सकता हूँ कि एक man का efficiency suppose मैंने ले लिया M और एक boy का efficiency suppose मैंने ले लिया B अगर man और boy 24 दिन तक काम करेंगे तो वो काम complete हो जाएगा man एक दिन में M unit कर सकता है boy एक दिन में B unit कर सकता है तो man प्लस boy अगर मिलेंगे तो एक दिन में इतना unit कर सकते है फिर भी उनको 24 दिन लग रहा है तो 24 दिन में वो इतना काम किये होंगे तो यह आ गया अपना total work is it clear? यह आ गया अपना total work कि man और boy मिलके 24 दिन तक काम करेंगे तो एक man एक दिन में M unit एक boy एक दिन में B unit तो man और boy मिलके एक दिन में M plus B और into 24 इसको थोड़ा आप अगर दूसरे ऐसा अगर समझने में थोड़ा problem अगर आपको कहीं face हो रहा होगा तो मैं आपको और थोड़ा थोड़ा किसी खा सकता हो अरे बेटा man और boy मिलके 24 दिन काम करेंगे तो काम complete हो जाएगा मतलब मैं यह कह सकता हूँ कि man को भी 24 दिन काम करने boy को भी 24 दिन काम करने एक man अगर m unit कर सकता है एक दिन में तो 24 दिन में कितना करेगा 24 m कर पाएगा एक boy एक दिन में अगर b unit कर पाएगा तो 24 दिन करेगा तो 24 b काम कर पाएगा तो 24 दिन में 24 m कर सकता है concept जो logical concept को पकड़िए if man works alone in the last six days, अगर man आकिर के 6 दिन अकेले काम करे, then the work is finished in 26 days, then काम 26 days में complete हो जाएगा, अब मैं आप सभी से एक चीज़ सबसे पहले पूछना चाहता हूँ क्या कोई मुझे बता सकता है कि man ने actually काम कितना दिन में किया है ये language पढ़के अक्सर बच्चे गलती कर देते हैं, बच्चे सोचते हैं कि 20 दिन तक काम क्या होगा boys और 6 दिन तक काम क्या होगा man, ये कर बढ़ा, आप equation solve कीजे, negative में आ जाएगा, sir ऐसा कैसे आ रहा है, हाँ negative में आ रहा है तो ऐसा इसलिए, कि आपको किस ने कहा कि सिर्फ आखिर के 6 दिन ही man काम करेगा, sir वो तो कह रहा है, नहीं, उसने वो नहीं कहा उसने कहा, if man works alone in the last 6 days, मतलब आखिर के 6 दिन सिर्फ man काम करेगा, मतलब आखिर के 6 दिन में boy हो ही ना, तो 26 दिन में काम चलेगा, man और boys को तो start आखिर के 6 दिन सिर्फ man ही रहा है, मतलब boy नहीं रहा वो ऐसे ही का रहा है तो आखिर के 6 दिन अगर सिर्फ man रहे, तो total time 26 दिन लगेगा, काम को complete होने के लिए मतलब man starting से लेके end तक 26 दिन तक रहा है लेकिन boy जो है, वो आखिर के 6 दिन नहीं आए, इसलिए आखिर के 6 दिन सिर्फ man alone काम कर रहा है समझे, तो यहां से मुझे यह पता चल गया, कि man अगर 26 दिन काम करेगा, तो 26 एम खतम करेगा और आखिर के 6 दिन तक सिर्फ अगर man रहा होगा, तो आखिर के 6 दिन boys नहीं है, अगर 26 से 6 दिन boys नहीं है, तो boys 20 दिन तक काम क्या होगा, और वो कितना काम क्या होगा 20 भी काम क्या होगा तो 26 दिन अगर man और 20 दिन अगर boy काम करेगा, तब भी वही काम कंप्लीट हो जाएगा, कितने का इतने का, जो काम, उनका और लेडी 24 दिन में करना था, तो इधर से मैं man और boys का efficiency का ratio निकाल दूँगा, मतलब उसी man boys के उपर indirect equation, एक logical approach में, तो यहां पर अगर मैं इसको solve करूँगा, तो देखिए 26m से 24m गया, तो यह 2m रहा, बराबर 20b अगर 24b से गया, तो 4b तो मैं यह कह सकता हूँ, कुछ गड़बर हुआ क्या, 22b 24b हाँ, तो man और boys का efficiency का ratio अगर मैं कहूँ 4 by 2, 2 में cancel करने से 2 is to 1, मतलब man अगर 2 unit कर रहा होगा, तो boy 1 unit, पूरा आगया man boys वाला concept, मैंने कहा तरह बहुत से सवाल, जो man boys वगेरा, efficiency वगेरा, जो भी है वो मैं रखूंगा आगे, तो यह तो सिर्फ unique है, अभी आगे है, और भी कई सारे questions से previous है के high level के, सब कुछ cover हो जाएगा, tension ना ले, तो अगर man एक दिन में 2 unit कर सकता है, और boy एक दिन में 1 unit कर सकता है, efficiency का एक boy एक दिन में 1 unit कर पाएगा, तो 24 दिन में 24 unit, 24 into 1 24 unit कर पाएगा, तो 48 plus 24, 72 units का total work होगा, इधर से भी आगर देखेंगे तो 26 into man का 2 unit 26 into 2, 52 20 into 1, 20 52 plus 20, 72 आपका total work जिधर से भी निकाले, अब यही total 72 के work को आपको किस से करवाने, how much time will the boy alone be able to finish the work boy अकेले मतलब boy का efficiency कितना है, एक unit का है, अगर boy हर दिन एक unit कर पाएगा, तो 72 unit करने के लिए उसको कितना दिन लग जाएगा, 72 y1 यानि कि 72 days, तो option number a 72 is the absolutely correct answer for this question तो twist यहाँ पे था, अकसर बच्चे यहाँ पे गडबड करते हैं, यहाँ पे आप दूसरे equation frame किये होंगे, 6 men और 20 boys ऐसे लेके, वो negative में आ जाएगा, वो कभी भी आपका correct answer नहीं होगा, clear है, language में crystal clear clarity है, तो जल्दी से यह रहा आपका बढ़िया सा सवाल, और this is one of the most important and finest question with a finest approach and concept, बहुत ही गजब का यह concept में आपको सिखाने वाला हूँ, balancing of ratio आपको फिर से याद दिला दूँगा, ratio में मैंने पूरा detail में balancing of ratio पढ़ाया था और मैंने आपको कहा था कि आगे मैं हाई chapter में लगबग इसका इसका इस्तिमाल करूँगा, तो आज बारी है, उस balancing of ratio को time and work में इस्तिमाल करने की, सवाल खावी simple है, बोल ला है कि to do a piece of work यह efficiency based है, ठीक है, मैंने कहा था न, efficiency based भी आपको आगे मिलेंगे, यह efficiency based है, to do a piece of work, B takes three times as long as A and C together, C, twice as long as A and B together, if the three together can complete the work in 10 days, how long would C complete the whole work, अब इस सवाल को करेंगे कैसा है, उसने कहा कि एक काम को करने के लिए, B तीन गुना time लेता है, किसके comparison में, A और C together जितना time लेंगे, उनके comparison में, तो मैं यह कह सकता हूँ कि B by A plus C, मतलब B का time, और A plus C का time, वो कितने ratio में होगा, 3 by 1, यह time का ratio है, ध्यान दीजेगा, यह time का ratio है, कि B, A और C को जितना time लग रहा है, उसका 3 गुना time ले रहा है, मतलब B का time, और A और C का together time के बीच में ratio 3 is to 1 होगा, पहला step clear होगा, दूसरा step में पहले लिख देता हूँ, उसके बाद solve करेंगे, C, twice as long as A and B together, तो C का जो time है, वो A और B के combined time का double है, मतलब ratio इनके बीच में 2 is to 1 है, A प्लस B को अगर 1 part का time लग रहा होगा, तो C को 2 part का time लग रहा होगा, यह किसका ratio है, time का ratio है, हमेशा जब भी आपको time का ratio दे, आपके दिमाग में यह आना चाहिए, कि इससे में सवाल solve कर ही नहीं सकता, क्योंकि ultimate goal अपना efficiency हासिल करना होता है, और अगर efficiency हासिल करना होता है, तो 20 second में efficiency का ratio आजाएगा, यार, B by A plus C, time का ratio अगर 3 by 1, तो efficiency का ratio 1 by 3, मतलब B एक unit कर रहा था, और A plus C 3 unit कर रहे थे, तभी तो जाके time का ratio उल्टा था, similarly यहां से अगर मैं C और A plus B का efficiency का ratio निकालूँगा, तो यह efficiency का ratio कितना आज जाएगा, 1 by 2, यह कम काम कर रहा था, इसलिए ज़्यादा time ले रहा था, अब यहां पर balancing of ratio का क्या रोल ने, वो भी मैं आपको समझा देता हूँ, यहां पर B को अगर मैं 1 part लूँ, और A और C को अगर मैं मिला के 3 part लूँ, तो यहां पर अगर मैं A, B, C सब को add कर दूँ, तो total 1 plus 3, कितने part है, 4 part है, यहां पर अगर मैं C को A की unit ले लूँ, कि C है एक unit कर पा रहा है, और A और B मिलके 2 unit कर पा रहे है, तो A, B, C सब को मिलाने से, मतलब नीचे A, B है, उपर C, अगर मैं सब को add कर दूँगा, तो 2 plus 1, कितने unit का काम हो जाएगा, 3 unit का काम कौन कर रहे हैंगे, ABC, अब इधर ABC 4 unit का काम कर रहे है, इधर वही ABC 3 unit का काम कर रहे है, यह तो possible नहीं है, मतलब कहीं ना कहीं, थोड़ा ना थोड़ा गड़बड है, तो क्या हैसे मैं करूँगा, कि ABC का work ही same हो जाए, अब देखिए, 4 और 3 का LCM, यह concept सीखे, percentage में काम आएगा, वहाँ पर मैंने करवाए, percentage में करवाए, ratio में करवाए, आज यहाँ पर भी करवा रहे है, तो अगर मैं 4 को 3 से multiply कर दूँ, और 3 को 4 से multiply कर दूँ, तो यहाँ पर total ABC 12 आजाएगा, और यहाँ पर भी total ABC 12 आजाएगा, अब एक screenshot लिजिए इसका, और उसके बाद एक दूसरा screenshot लेंगे, अभी एक screenshot लिजिए, कि मैं इसी में question में change करने वाला हूँ, तो यहाँ पर इस ratio में अगर मैं 3 multiply करूँगा, तो यह 1 बन जाएगा आपका 3, और 3 into 3 यह बन जाएगा आपका 9, अब देखें 9 plus 3 आगया आपका 12, यहाँ पर इस ratio में अगर मैं 4 multiply करूँ, तो 1 into 4 बन जाएगा आपका 4, 2 into 4 बन जाएगा आपका 8, और 8 plus 4 बन जाएगा आपका 12, मतलब अगर B 3 unit कर रहा है, A plus C 9 unit कर रहें, तो A plus B plus C 12 करेंगे, C अगर 4 कर पा रहा है, तो A plus B 8 कर पा रहा है, तो A plus B plus C यहाँ पर भी 12 कर पा रहें, तो अब balance हो चुका है, balance होने के बाद मैं direct कह सकता हूँ, कि B कितने के बराबर होगा, यह balance हो चुका है, और change करने के जरूद नहीं, 3 unit कर पा रहा होगा, C कितना, direct लिखा है, 4 unit कर पा रहा होगा, 3 और 4, 7 unit यह दोनों मिलके कर रहें, कितने से, 12, क्योंकि 3ों को मिलके तो 12 करना है, 12 से अगर यह दोनों मिलके 7 कर रहें, तो बाकी का 5 कौन कर रहा होगा, A, तो A का efficiency, और अगर मैं 3ों का efficiency निकाल पा रहा हो, ratio के terms में हो, या फिर units के terms में हो, जैसे भी हो, अब मुझे सवाल जो भी पूछे में निकाल सकता हूँ, अब देखते हैं, सवाल क्या पूछा गया है, सवाल दिया गया है, कि if 3 together can complete the work in 10 days, अगर 3 मिलके 10 दिन में काम कर सकते हैं, मेरे हिसाब से 3 मिलके एक दिन में कितना करेंगे, 5 प्लस 3, 8 प्लस 4, 12, एड करनी जरूरत नहीं थे, आपने अल्लेटी 12 किया था, तो A प्लस B प्लस C मिलके, अगर एक दिन में 12 unit का काम, ये efficiency है ना, हर दिन का काम, हर दिन अगर 12 unit का काम कर सकते हैं, तो 10 दिन में कितना कर पाएंगे, 12 into 10, 120 units कर पाएंगे, अब ये ही 120 units को मुझे किस्ते करवाने, how long would C complete the whole work, C उस total work को कितने दिन में कर सकता है, C एक दिन में कितना कर सकता है, 4 unit, अगर C एक दिन में 4 unit कर सकता है, तो total 120 unit को कितने दिन में कर सकता है, 30 days में complete कर सकता है, यानि कि option number A, 30 is the absolutely correct answer for this question, तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना था, time का ratio 3 by 1, 2 by 1 दिया था, उल्टा दीजे efficiency का ratio 1 by 2, यहाँ पे 1 by 3, 1 3 add करने से 4, यहाँ पे 1, 2 add करने से 3, balance नहीं है, क्योंकि A, B, C तो बराबर होने चाहिए, अगर बराबर होते तो एक step यह भी कम हो जाता, तो बराबर करने के लिए 4 और 3 का, LCM मैंने रेखा कितना, 12, तो 4 को 12 करने के लिए 3 का multiplication, 3 को 12 करने से 4 का multiplication, मैंने 3 multiply किया, तो 3, 9 का efficiency ratio आगया, इसमें 4 multiply किया, तो 4, 18 का efficiency ratio आगया, अब B के directly लिखा है 3, तो B 3 unit का का काम कर रहा होगा हर दिन, तो C के directly लिखा है 4, तो C 4 unit का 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 काम कर रहा होगा हर दिन, B और C मिला के 4 plus 3, 7 units हर दिन कर पारें, तो 12 से 7 unit अगर इन दोनों ने क्या होगा, तो बाकी का 5 unit A ने क्या होगा, अब A, B, C question के हिसाफ से 10 दिन में काम को complete कर रहे हैं, और मेरे हिसाफ से A, B, C, 5, 3, 8, 4, 12 unit हर दिन के हिसाफ से अगर करेंगे, 10 दिन में 120 unit का total work होगा, अब यही total work के 120 unit का, अगर मैं C से करवाओं, C हर दिन 4 कर पाएगा, तो 1, 24, C का time कितना आजाएगा, 30 days आजाएगा, I hope कि और इस category के questions आपको कभी तंग ने करेंगे, और इस वन अफ़ पावरफुल concept विच आफ टॉट यू तोड़ी बहुत ही गजप का यह concept है, और concept कैसा लग रहा है, आपको दिल खोल के comment box में मुझे बिल्कुल बताना है, तो उमीद करते हैं कि अभी तक सब कुछ session perfectly आपके दिमाग में घुस रहा होगा, comment में कोई कंजूसी ने, like share में कोई कंजूसी मत कीजेगा, और इतना तक पढ़ाने के बार, अब मैं आपको लेके चलना चाहता हूँ कि क्या ये सब पढ़ाया हुआ, justified है, मतलब सही में हम सही track पे हैं, या मैं जो पढ़ा रहा हूँ आप बस पढ़ रहे हैं, तो इसी चीज़ को test करने के लिए देख लेते हैं, कि हम जिसके लिए prepare कर रहे हैं, वहाँ पे time and work chapter के किस तरह के सवार हमें देखने के लिए मिलते हैं, तो चलिए solve करते हैं कुछ previous year के questions और उससे हम idea लगा सकते हैं, कि हाँ, हाँ, आज हम बहुत कुछ सीखें जो कि real examination में help करेगा, तो चलिए अपने next category के और बढ़ते हैं, we will be solving certain previous year questions in the next section, तो दोस्तों इतने सारे concept सीखने के बाद आप सभी के मन में ये question आ रहा होगा, क्या ये concept enough है, कोई भी examination में जो questions पूछे जाते हैं उनको solve करने के लिए, ये तो हमें तभी पता चलेगा जब हम previous year के कुछ अच्छे-अच्छे सवालों को इसी concept के तहत solve करेंगे, तो चलेए without any further delay, let's get started with our previous year questions, जो कि हमें पूछे गए हैं IBPS, RRB और SBI के PO Prelims examination में, तो चलेए सबसे पहले सवाल से start करते हैं, A, B and C together works for 5 whole 5 by 47 days to complete a job, अब देखिए, सवाल तो examination में थोड़ा घुमाफी आके PO Prelims का है और वो भी IBPS का, तो थोड़ा तो तोड़ मरोड के वो देगा, हमें अपने हिसाब से उसको ढालना होता है, A is 33 whole 1 by 3 percent more efficient than C, and C and B together can complete the job in 8 whole 8 by 9 days, find the time taken by C to complete the job, अब सबसे पहले यहां पे एक word आ गया, 33 whole 1 by 3 percent more efficient than C, efficiency का word लगते ही, आपके दिमाग में यह क्या आना चाहिए, कि यह efficiency based problem है, और मुझे इसको बिना LCM के solve करना है, यह मैंने efficiency based problem के category में आपको detail में समझाया है, अब इस सवाल में जो time दिये हैं, उनके बारे में पहले देख लेते, A, B और C, कितना time लेते हैं, 5 whole 5 by 47, तो अगर मैं बात करूँ, A, B, और C, कितना time लेते हैं, 5 whole 5 by 47 days लेते, और अगर मैं बात करूँ, और एक time कुछ दिया है, 8 whole 8 by 9 वो किसका है, B and C together can complete it in, B और C, together इस काम को complete कर सकते, 8 whole 8 by 9 days, अब मैं आपको हर approach सिखा दूँगा, अब यहाँ पर सबसे पहले तो ऐसे गंदगी को हटाईए, गंदगी को हटाएके इसको मैं लिख सकता हूँ, 47 into 5, 235 plus 5, 240 by 47 लिखा जा सकता है, और इसको लिखा जा सकता है, 8 into 9, 72 plus 8, 80 by 9 लिखा जा सकता है, अब एक ही particular काम को, ABC करेंगे तो इतना टाइम लगेगा, वही particular काम को BC करेंगे तो इतना टाइम लगेगा, अब यहाँ पर सर LCM लेके A का निकाल दूँगा, Efficiency और Efficiency कुछ ज़रूरत नहीं है, आपको मैं बड़िया से सिखा रहा हूँ, सबसे पहले तो यहाँ पर एक चीज़ मार्क कीज़े, कि यह जो टाइम लग रहा होगा, वो टाइम आया कहां से होगा, सर टाइम जो होगा, वो आया होगा, Work divided by जो लोग उसको करते हैं, उसका Efficiency, स्टार्टिंग, पहला सवाल को चले जाईए, पूरा फस्ट सवाल, तभी समय यही चीज़ सिखा के आ रहा हो, कि जो टाइम लगता है, वो किसके बराबर होता है, टोटल काम कितने करवाने, डिवाइरेट पर जिनसे करवाने उनका Efficiency, मतलब वर्क अगर 240 यूनिट का होगा, तो डेफिनेटली A, B, C का Efficiency 47 यूनिट का होगा, तब जाके उनको टाइम 240 बाई 47 का लग रहा होगा, पहला स्टेप क्लियर है, अगर वर्क टोटल 240 का है, तो B और C 80 क्यों कर रहे हैं, B और C को भी तो 240 करना चाहिए, तो B और C को अगर 240 करना चाहिए, तो ये 80 को में balance करने के लिए 240 बना दूँगा, कैसे, अब देखिए, अगर मैं numerator में 3 multiply, सवाल दिया है, मतलब वो जान बुझ के PO में सवाल दिया है, आप सभी को पता है कि PO के सवाल 30-40 seconds में आपको solve करने होते हैं, और अगर इसका LCM, LCM लेके आप solve करेंगे, मुझे कहीं नहीं लगता है, ये 30 seconds में होगा, तो एक common sense आप apply कर सकते हैं, 80 into 3 जो होता है, वो 240 बना देगा, उपर 3 multiply, तो नीचे 3 multiply, तो ये 27 बना देगा, मतलब 80 by 9 जो है, 240 by 27 वही है, लेकिन ये मुझे जरूरत इसलिए था, क्यूंकि work जो है, वो अपना 240 का चलना चाहिए, तो अब मैं कहा सकता हूँ कि अगर work 240 का है, तो A, B, C का efficiency कितना होना चाहिए, 47, वही work जब 240 का होगा, तो B और C का efficiency कितना होना चाहिए, 27, आप ही बताइए, कि A, B, C, अब छोड़िया, B और C का efficiency कितना है, 27, लेकिन B और C में जब A add हो गया, तो efficiency कितना बन गया, 47, मतलब कितना बढ़ गया, 20 बढ़ गया, मतलब यही से मैं बता सकता हूँ कि directly A का efficiency कितना था, 20, मतलब मैं बिना इस step को लिखके भी answer बता सकता हूँ, A का अगर efficiency 20 आ गया है, अब मुझे B और C का efficiency 27 पता है, लेकिन अब उसने मुझे एक data दिया था क्या, कि A इस 33 whole 1 by 3 percent more efficient than C, A जो है, वो C से 33 whole 1 by 3 percent ज्यादा efficiency रखता है, अब 33 whole 1 by 3 percent का मतलब आप सभी को पता होना चाहिए कि 1 by 3, 1 by 3 मतलब 3 part में से 1 part ज्यादा, मतलब अगर A का efficiency 3 part का होगा, स्वारी कौन किससे ज्यादा है, A इस 33, अच्छा, A 33 whole 1 by 3 percent ज्यादा है, एक सकड़, A 33 whole 1 by 3 percent ज्यादा है, मतलब अगर C आपका, C का efficiency अगर आपका 3 parts का होगा, तो उससे 1 part ज्यादा, A का efficiency कितने parts का होगा, A का efficiency definitely 4 part का होना चाहिए, क्योंकि A का efficiency, C के efficiency से 33 whole 1 by 3 percent ज्यादा, अब A का जो 4 part efficiency है, वो 20 के बराबर है, 4 part अगर 20, तो एक part बराबर 5, तो C का 3 part 3 into 5, C का efficiency पता चल गया 15, हाला कि मुझे पूछा गया है कि find the time taken by C to complete the job, वो हम आराम से निकाल सकता हूँ, लेकिन वो आराम से निकालने से पहले मैं एक और चीज़ आपको बताना चाहता हूँ, कि यहाँ पे B का efficiency कितना होना चाहिए, अब अगर मैं B के efficiency की बात करूँ, तो देखिए B और C का जो total efficiency वो कितने units का है, 27 units का है, जिसमें से C का efficiency कितना है, C का efficiency 15 units का है, अगर C का efficiency 15 units का है, तो बाकी का जो 12 efficiency होगा, वो किसका होगा, B का, अब A, B, C मैंने अगर निकाल दिया, तो वो मुझे A और C को कितना time लेगेगा, B, C को कितना time, सिर्फ B को, सिर्फ C को, A, B को, जो भी पुछेगा सब कुछ निकाल सकता हूँ, अब मैं देखूंगा कि वो मुझे सवाल क्या पूछा है, find the time taken by C to complete the job, तो C को वो काम को complete करने के लिए कितना time लेगा, तो मुझे बताइए, total work आपके इसाब से कितने unit का है, total work तो अपने इसाब से 240 का है, इस total 240 के work को आपको किस से करवाने है, सर मुझे C से करवाने हैं, सर मुझे अगर C से करवाने है, 240 unit तो कितना time लगेगा, 240 by 15, तो 15 यहाँ पे मैं cancel करूँगा, तो 15, 16 जा 240, तो C को जो time लगेगा, वो कितने के बराबर हो जाएगा, 16 days के बराबर हो जाएगा, तो correct answer यहाँ पे क्या होगा, option number C, 16 will be the correct answer for this question, उमीद करता हूँ कि बहुत ही गजब तरीके से, यह concept आप सभी का clear होगा, अगर B का पूछता, तो कैसे निकालते, 240 by 12, आपको 20 चलाता, A का अगर पूछता, तो 240 by 20, 12 चलाता, A और B का पूछता, तो 240 by 35 करते, इसी तरह से इन सवालों को deal out कर सकते हैं, हलाकि आप लोग यहाँ पे, अगर LCM लेके भी करना चाहेंगे, तो कोई problem नहीं होगा, क्योंकि 240 और 80, मुझे सिर्फ numerator का LCM लेना है, तो मैं 240 LCM लेके कर सकता हूँ, लेकिन efficiency में कभी भी LCM को बीच में खींच के मत गुसाई है, अगर जरूरत नहीं है, तो रखे रही है उसको, ठीक है, तो पहला सवाल कैसा लगा, comment करके जरूर से बताईएगा, IBPS PO लेविल के बाद अब चलते हैं थोड़ा, SBI PO लेविल का ये सवाल देखते हैं, जल्दी से इसको pause करके खुद एक बार try कीजिए, तब जाके आप समझेंगे चीज़ों को, उमीद करता हूँ कि आप सभी लोगों ने pause करके इसको answer बता दियाओगा, थोड़ा confusing लग रहा है, लेकिन एक बार आप आगे बढ़ेंगे दीरे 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 कुछ confusing नहीं रहेगा, तीज़ें पूरा crystal clear हो जाएगा, लेखते हैं क्या दिया है सवाल, बोला है कि B is 20% more efficient than A, B जो है वो A से 20% ज्यादा efficiency रखता है, efficiency best problem है तो efficiency ले लीजे और कोई tension नहीं, तो अगर मैं लिखूँ A और अगर मैं लिखूँ B, तो B जो है वो 20% ज्यादा efficient है न, तो 20% का मतलब आप सभी को पतावना चाहिए कि 1 by 5 होता है, मतलब 5 पार्ट में से 1 पार्ट ज्यादा होगा कौन B, तो अगर A 5 पार्ट का efficiency रख रहा होगा, तो उससे 1 पार्ट ज्यादा B 6 पार्ट का efficiency रख रहा होगा, यह आपको efficiency का ratio मिल गया, अब वो बोला है कि, B started the work and do it for X days, B ने उस काम को start किया और उसने कितने दिन तक काम किया, X days तक काम किया, तो हर दिन अगर वो 6 unit काम करेगा, तो दो दिन में कितना करेगा, 6 into 2, 12, चार दिन में कितना करेगा, 6 into 4, 24, X days में कितना करेगा, 6 into X, वो 6, 6 unit का काम किया होगा, then B is replaced by A, उसके बाद B को A replace कर देता है, मतलब B रह जाता है, A आके उसको यह काम को take over कर देता है, and A completed the remaining work in X plus 8 days, और A जो बचा कुचा काम है, वो उसे X plus 8 days में कर देगा, A हर दिन अगर 5 unit कर पा रहा है, तो एक दिन में 5 into 1, तीन दिन में 5 into 3, 7 days में 5 into 7, तो X plus 8 days में वो कितना करना चाहिए, 5 whole into X plus 8 करना चाहिए, और यह जब काम 5 plus, और X plus 8 days करेगा, तो वो जो remaining work है, वो भी complete हो जा रहा है, मतलब B 6 दिन में जो करेगा 6X, और A X plus 8 days में जो करेगा, 5 whole into X plus 8 days, दोनों अपने इससे के काम करने के बाद, तो टोटल work अपना complete हो गया, अब मुझे बोला है, the ratio of the work done by A and B is 3 is to 2, A का जो काम है, और B का जो काम है, उनके बीच में अगर मैं देखूँ, तो उनके बीच में जो ratio है, वो 3 is to 2 का है, तो A कितना काम करता है, 5 whole into X plus 8, B कितना काम करता है, 6X, और इनके बीच में ratio कितना है, 3 is to 2, अगर इनके बीच में ratio 3 is to 2 है, तो क्या मैं यहाँ से X का value आराम से निकाल सकता हूँ, निकाल सकते हैं, बिल्कुल, अब 2 से cancel करूँगा, तो यह 3X, 3X उदर चला गया, 9X, 5X plus 8 into 5, 40 बराबर अगर 9X हुआ, तो 4X बराबर अगर आपका 40 हुआ, तो X बराबर आपका 10 आ जाएगा, X 10 आने के बाद, अब मुझे क्या पूछा गया है, in how many days A and B, working together to complete the whole work, A और B, कितने दिन एक साथ काम करने से, काम complete हो जाएगा, अब यह time निकालने के लिए, मुझे दो चीज़ चाहिए, एक तो मुझे चाहिए कि total work कितना है, divided by उनका efficiency, अब यह तो मुझे पता है, कि पूरा question जो चल ला है, वो किस efficiency के बेश चल ला है, A पांच unit कर रहा होगा, और B छे unit कर रहा होगा, तभी यह X का value हमें 10 मिला है, तो efficiency तो मुझे पता है, लेकिन अब मुझे total work निकालना है, अगर आपको याद हो, कि 6 unit के हिसाब से X days काम करेगा B, और 5 unit के हिसाब से X plus 8 days काम करेगा A, तो total work आपका complete हो जाता है, मतलब total work आपका कितना होगा, इतना, प्लस इतना, अगर इन दोनों को मैं add करूँगा, 5X plus 40, 6X, मतलब 11X plus 40, X का value अगर मैं 10 डाल दूँ, तो यह 110 plus 40, और B से करवाऊंगा, तो A एक दिन में 5 और B एक दिन में 6, तो एक दिन में कितना unit का काम खतम होगा, 11 unit का काम खतम होगा, अगर हर दिन 11 unit का काम खतम होगा, तो 150 unit खतम होने के लिए कितना time लगेगा, 150 by 11, जो कि आपका हो जाएगा, 11, 1 जा 11, फिर यह हो गया 40 यानि कि 3 त्री टाइम्स जाओंगा तो 13 33 फिर यह हो जाएगा आपका 7 by 11 तो आपका correct answer यहाँ पर कितना हो गया 13 whole 7 ऐसे कुछ है नहीं अच्छा वो यहीं पर रख दिया है यहाँ पर यहाँ तक रख दिया है 150 by 11 days आपका answer होगा लेकिन आप mixed fraction में ज़्यादा answer expect कर सकते हैं ठीक है तो यहाँ पर यहीं पर आप्शन रख दिया था 150 by 11 will be the correct answer तो सवाल में कुछ था नहीं थोड़ा आपको नया wordings थोड़े आपके नया languages बस इस्तिमाल किया है और कुछ नहीं एसा एक सवाल में आपको already आज ही करवाया है तो I request you all कि एक बार खुद try करेंगे इस सवाल को definitely जल्दी से यह सवाल में आज ही करवाया है आपको थोड़ा अलग language के साथ थोड़ा बस थोड़ा twisted पूरा तो exact तो नहीं है लेकिन थोड़ा सवाल क्या कह रहा है A and B together can do a piece of work in 60 days A और B मिलके एक काम को 60 days में कर सकते है A and C can do the same work in 45 days A और C उस काम को 45 days में कर सकते है the ratio of work efficiency of B and C is 1 इस तो बस B और C का efficiency का ratio दे दिया मतरब यह efficiency based सवाल है I have to avoid LCM जितना मैं avoid कर सकता हूँ अगर last को नहीं बना आप LCM के और जा सकते है लेकिन cautious यह रहनी चाहिए कि LCM नहीं लू अगर ratio of work efficiency B, C का 1 is to 2 है then बोला किया है कि how many days together they can do the same work मिल के वो काम को कितने दिन में कर सकते है अब मिल के काम को उतने दिन में कर सकते है उसको जानने के लिए मुझे total work जानना होगा divided by उन सब का efficiency जानना होगा अब अगर B और C के efficiency का ratio 1 is to 2 है तो उसके साथ-साथ A का भी तो मुझे ratio के terms में कितने का efficiency चलना है वो जानना होगा तो तलाश यहाँ पे रहेगा कि सर्फ A का efficiency अगर मिल जाएगा कहीं से तो काम बन जाएगा अब कैसे करेंगे सवाल दिया है कि A और B मिलके 60 days में काम को करते हैं तो A और B मिलके 60 days में काम को complete करते हैं और उसी काम को जब A और C करते हैं तो वो कितने days लेते हैं 45 days लेते हैं आगे efficiency 1 is to 2 या 2 is to 1 कुछ ratio है तो मैं यहाँ पे efficiency को role model प्ले करूँगा अगर efficiency को main importance दूँगा तो मैं यह कह सकता हूँ कि अगर time 60 और 45 है मतलब time के बीच में अगर ऐसा copy paste question अगला बग मैंने करवाए अगर time के बीच में ratio आपको 4 is to 3 है तो क्या मैं कह सकता हूँ कि उनका जो efficiency होगा वो 3 is to 4 ratio में होगा हाँ sir efficiency यहाँ पे 3 और यहाँ पे 4 मतलब नीचे efficiency एक ज्यादा चल रहा है अब उपर भी A है नीचे भी A है तो A के लिए कोई changes नहीं आया होगा नीचे A के extra कहां से आ गया जब B को C replace कर देता है मतलब B को हटा के जब मैं C को ले आता हूँ तो एक बढ़ जाता है यह क्यों हुआ क्यों कि C B से एक ज्यादा होगा तभी तो जब मैं B को निकाल के C को लाता हूँ तो एक बढ़ जाता है तो यह तो मुझे clear idea हो गया कि C जो है वो B से एक ज्यादा होना चाहिए और जब मैं B to C देखता हूँ B और C के बीच में ratio 1 is to 2 मतलब अगर B एक unit और C दो unit तभी यह तो एक unit जादा है examination question सब ऐसे ही दिये जाते हैं जो कि आप अगर उनका logic एक बार पकड़ लें तो काम खतम है अब देखे उसने मुझे क्या का कि B और C के बीच में ratio 1 is to 2 मतलब B अगर एक unit कर रहा होगा तो C दो unit कर रहा होगा मतलब C B से कितना unit जादा करना चाहिए एक unit जादा करना चाहिए और अपने हिसाब से B यहाँ उपर A B जब काम कर रहे थे तीन unit खतम हो रहा था नीचे जब A C काम कर रहे है तो चार unit खतम हो रहा था A तो बराबर अपने जगा मतलब रहा है मतलब उपर जितना काम कर रहा होगा नीचे उतना काम उपर B जो है वो C से थोड़ा कम काम कर रहा है इसलिए effectively काम कम हो रहा है और C जो है नीचे एक unit जादा कर पा रहा है तो वो B से एक unit जादा होगा मतलब ये भी clear हो गया कि C जो है वो B से 1 ज्यादा होना चाहिए और उस condition के इसाब से भी 1 ज्यादा है तो अगर मैं directly उसी ratio को ले लूँ कि B अगर 1 unit का काम कर रहा होगा तो C 2 unit का काम कर रहा होगा 1 is to 2 है ना तो ये पूरा condition आपका satisfy हो जाएगा कैसे अब देखिए उपर A और B को जोडने से 3 का efficiency आना चाहिए B का 1 तो A का कितना होना चाहिए 2 होना चाहिए तभी तो 2 प्लस 1 3 होगा A और C को add करने से 4 होना चाहिए अगर C 2 है तो A को भी 2 होना चाहिए क्योंकि 2 प्लस 2 4 अब उपर A 2 और नीचे भी A 2 हो गया मतलब सब कुछ perfectly balanced अब तो समझे सब कुछ अगर perfectly balanced है तो efficiency based problem बे next target अपना क्या रहता है total work निकालना तो total work को में कैसा निकालूँगा अब A और B को 60 days लग जा रहे थे हर दिन 3 unit का काम करते करते हैं तो 60 दिन अगर लग जा रहे हर दिन 3 unit का काम करके तो total work कितना होगा 16 into 3 180 units का होगा total work नीचे से भी आपको वही मिल जाता 45 days लग जा रहे हर दिन 4 unit का काम करते करते तो total work 45 into 4 वही 180 तो आएगा अब इसी 180 total work को आपको करवाने किससे है A, B और C together can do the same work तो A, B, C जब मिलके करेंगे तो A अपना कितना कोटा पूरा करेगा 2 unit का B अपना कितना कोटा पूरा करेगा 1 unit का और C अपना कितना कोटा पूरा करेगा 2 unit का 3 plus 2 यानि कि 5 units ये लोग कर सकते हैं 180 unit करने हैं हर दिन 5 unit ये लोग कर सकते हैं प्राइम कितना लगेगा 180 by 5 याने कि 36 days will be the correct answer for this question. So option number D, 36 will be the right answer for this question. उमीद करता हूँ कि ऐसे questions जब भी आपको देंगे यह आप कर सकते हैं विना LCM लिए. अगर आप LCM लेते तो कोई जाना tension नहीं होता. अगर मैं 180 को LCM लेता, 180 by 63, 180 by 45, 4 एकी चीज़ आता लेकिन अगर नमबर complicated होंगे 72, 84, उनका LCM तक क्यों जाओगे? 72, 84, 12 में काटूंगा 6, 7, 7, 6 आ गया. इसलिए मैं कहा रहा हूँ कि avoid कीजिए LCM, लेकिन लेनेने से कोई problem नहीं हो चाएगा. बढ़ते आगे. इरा एक easy सवाल, ऐसा भी मैंने आज ही आपको करवाया है, man days के basics में, जल्दी से कीज़े, ऐसा सवाल आपको examination में मिल जाते हैं, यह आपका SBI PO 2019 का एक सवाल है, देख लिजे एक बार, और यहाँ पर एक छोटा से silly mistakes आप लोग कर लेते हैं, उसी mistakes से मैं आपको बचाऊंग अब ही, देखिए, बोला गया है कि 40 men can complete a work in 48 days, अगर 40 men एक काम को 48 days में कर सकते हैं, सवाल पढ़ते ही आपके दिमाग में आ जाना चाहिए, man और time को multiply करने से work आ जाता है, तो 40 men अगर 48 days तक काम करेंगे, तो कितना काम खतम हुआ होगा, 40 into 48 का total work complete हुआ होगा, अब बोला ह है कि 40 में एक काम को 48 days में कर सकते थे, मतलब total work तो इतना है, confirm, अब लेकिन वो बोला है कि 64 men started working, and after X days, 32 more men joined the work, अगर 64 men काम को start करेंगे, और after X days, X दिनों के बाद, 32 और men उनको join कर देंगे, if the remaining work is completed in 16 whole 2 by 3 days, अगर बचा कुछा जो remaining काम था, मतलब X days के बाद, जो 32 लोग आने के बाद, जो remaining काम बचा है, वो करने के लिए, अगर 16 whole 2 by 3 days लग रहा है, तो मुझे बताईए, X का value कितना है, अब ये तो मुझे पताए कि starting कितने आदमी ने किया, 64, 32 extra आदमी कब आए, सर, X days के बाद, मतलब X days तक वही 64 आदमी रहे होंगे, अब जैसे 40 आदमी 48 days में 40 into 48 कर सकते हैं, उसी तरह से 64 आदमी X days में कितना कर सकते हैं, 64 into X कर सकते हैं, हाँ सर, 64 into X कर सकते हैं, मतलब इनो ने अभी तक इतना काम complete किया है, अभी तक, कितने दिन में, X days में, लेकिन X days के बाद क्या होता है और 64 नहीं रहते अब 32 extra men चले आए 64 में 32 चले आए मतलब अब 96 men है और ये 96 men को जो बचा कुछा काम है कितने दिन लग जाते है 16 whole 2 by 3 days लग जाते हैं मतलब 96 आदमियों को 16 whole 2 by 3 days काम करने है अब 16 whole 2 by 3 का मतलब क्या है आधा बच्चे तो अभी बोलेंगे कि सर 1 by 6 है जिसके वज़े से आपका आंसर नहीं निकल ला कौन कहता है 1 by 6 है 16 whole 2 by 3 percent is equal to 1 by 6 यहाँ पे तो percentage नहीं है this is a numerical value 16 whole 2 by 3 which is equivalent to 48 and plus to 50 by 3 इसको कभी भी 1 by 6 मत कीजिया सर आप कभी बोलते है 1 by 6 अरे बेटम मैं percentage जब होता है तब express करता हूं 1 by 6 में अब हमेशा तो नही नहीं है तो 96 आदमी अगर 16 whole 2 by 3 याने कि 50 by 3 days तक काम करेंगे तो कितना काम करेंगे 96 into 50 by 3 और पहले x देन जब 64 लोग काम करते हैं और उसके बाद आखिर के 50 by 3 days जब 96 लोग काम करते हैं तो total work मेरा complete हो जाता है मतलब इनका काम और इनका काम अगर मैं मिला दूं तो वो total work क करूंगा 96 का double 1920 ये बराबर होगा आपका 64 x प्लस ये कटा यहाँ पे 32 into 5 160 उसमें 0 1600 तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि 64 x जो है 1600 माइनस होने से यहां से 320 के बराबर होगा और x जो है 64 5 जा 320 यानि कि 5 के बराबर होगा तो x का value जो हमें पूछा गया है वो कितना आ गया आपके जो silly mistake था वो ये था कि 16 whole 2 by 3% नहीं है अगर आप उसको 1 by 6 ले लेंगे तो ये वाला आपका जो होगा 16 आएगा 16 माइनस करने से और cancel नहीं होगा बहुत ही बड़ा value आपके पास रह जाएगा is it clear तो छोड़े छोड़े mistakes को भी मैं आके सुधारते जा रहा हूँ ये रहा आपका next सवाल एक गजब का है बस इसका एक बार आप language समझ जाए तो काम खता confusing बस इसका language है और एक बार language को track out कर देंगे तो काम खतम सवाल में कुछ नहीं है सवाल बन जाएगा आपका 20 सेकंड भी नहीं लगेगा इतना guarantee देते हैं मैं करके दिखाऊंगा ना सिर्फ बोलूँगा नहीं करके भी दिखाऊंगा attention ना ले a takes 24 days in completing a work alone a एक काम को अकेले complete करने के लिए 24 days लेता है ठीक है सले लिए 24 days time taken by a in completing one third of the work is equal to the time taken by b in completing half of the work a को one third काम करने के लिए जो time लगता है वो b को half काम complete करने के लिए लगता है तो क्या मैं कहा सकता हूं कि अगर पूरा काम को करने के लिए एक को 24 days लगेगा तो 24 उसको अगर one third काम करवाने है तो time भी तो one third लगेगा पूरा काम अगर मैं करूँगा 3 दिन में तो आधा काम में 1.5 दिन में कर दूँगा तो similarly अगर पूरा काम में करूँगा A 24 दिन में तो वो 1.3 के काम को कितने दिन में करेगा 24 के 1.3 यानि 8 दिन में complete कर देगा और वही वो बोला कि A को one third करने के लिए जो time लग रहा है eight days का वही time B को half काम complete करने के लिए लग रहा है तो यहां से मैं यह कह सकता हूँ कि B को अगर half काम करने के लिए eight days लग रहा होगा तो B को total काम करने के लिए कितना time लगेगा और यह मैंने starting से आपको clear किया यह अद्धा वद्धा one third one third लेके मत कीजेगा total time निकाल दीजे तो B का total time कितना आ गया 16 days का आ गया अब आपको पूछा गया है how many days will be taken in completing the work if both A and B start working together अगर दोनों A और B मिल के काम को start करेंगे तो कितना time लगेगा अब simple सा बात है तो मैं यह कह सकता हूँ 24 है यह 16 है इनका LCM 48 units का होगा 48 units का LCM लेने के बाद efficiency 48 by 24 2 units का 48 by 16 3 units का तो together अगर वो करेंगे 2 plus 3 5 units हर दिन खतम होगा तो 48 units खतम होने के लिए कितना time लगेगा 48 by 5 5 9 जा 45 whole 3 by 5 यानि कि 9 whole 3 by 5 will be the correct answer यहां पर भी कुछ आच्छा वो यहीं पर रख दिया है 48 by 5 यानि कि option number D 48 by 5 will be the correct answer for this question आप हमेशा mixed में convert कीजे examination में ज्यादा तर आपको mixed fraction में मिलते हैं ठीक है यहां पर option शायद ऐसे कुछ दिये होंगे लेकिन examination में आपको इस तरह से मिलते हैं ठीक है अब बढ़ते हैं next सवाल देखते हैं A alone can do a work in 20 days तो इस सवाल में previous वाला सवाल में तो कुछ था नहीं आपको मज़ा आया होगा नहीं मज़ा अब आएगा प्रिवेस वाले सवाल में क्या है बस एक बार language पकड़ ले तो काम बन जाता नेक्स्ट कुछ ए अलोन can do a work in 20 days ए अकेले एक काम को 20 days में कर पाएगा बी इस 25 परसंट मोर एफिशेंट बस बस 25 परसंट मोर एफिशेंट देख्या आपके दिमाग में स्ट्रिक्ट चीज आ जाना चाहिए कि भाई यह यही प्रैक्टिस जब आप करेंगे तो एक्जाम में रेफिलेक्ट करेंगा नहीं तो नहीं करेंगा तो एकार दे दिया टाइम ट्वेंटी एको 20 डेस का टाइम लग रहा है बी इस 25 परसंट मोर एफिशेंट देन ए बी जो है वो ए से 25 परसंट मोर एफिशेंट है अब 25 परसंट का मतलब होता है 1 बाई 4 1 बाई 4 मतलब 4 परट में से 1 परट जयादा है मतलब A का एफिशेंट सी अगर आपका 4 परट का होगा तो B का एफिशेंट सी आपका 1 परट जयादा होगा A से यानि कि 5 पार्ट का होगा तभी ये 25% वाला condition satisfy होगा अब मुझे बोला गया इतना तक आप ने समझ लिया बोला गया है कि B is 25% more efficient than A A and B started working and worked for 4 days अब A अगर एक दिन में 4 करेगा और B अगर एक दिन में 5 करेगा तो वो दोनों मिलके एक दिन में कितना कर सकते है 9 units कर सकते है अगर A और B start किये काम और 4 दिन तक काम करेंगे तो 9 into 4 कितना units का काम खतम होगा 36 units का काम खतम होगा और बोला है कि C जो बचा कुछा काम है उसको 22 days में complete कर देता है अब बचा कुछा काम कहा है वो पता है क्या सर, LCM लेने से total work आता आप तो भीना total work निकाल के चले गए हम यही तो बताना चाहते थे अरे बेटा ए, हर दिन 4 unit के हिसाब से 20 days में काम complete कर रहा है तो 4 unit के हिसाब से हर दिन के बावजूद उसको 20 दिन लग रहा है मतलब जो total work होगा वो कितना होगा 20 into 4 80 units का नहीं होगा अगर total work आपका 80 units का हमने ऐसा ही निकाल दिया तो LCM लेने की क्या जरूरत थी तो 20 days में हर दिन अगर मैं 4 unit के हिसाब से काम करूँ तो 20 into 4 80 units का total work होगा उस total work से मैंने A और B से हर दिन 9 unit के हिसाब से 4 दिन काम करवा के 36 units काम खतम करवा दिया 80 units से 36 units का काम खतम हो चुका है मतलब अब भी 44 units का काम बचा है यही 44 units को करने के लिए C को कितना दिन लग रहा है C को 22 days लग रहा है किसी आदमी को 44 का काम करने के लिए अगर 22 days लग रहा है तो हर दिन वो 2 units का काम कर रहा होगा अगर हर दिन कोई बंदा 2 units का काम कर रहा है then in how many days C alone can complete the entire job तो entire job 80 unit का हमने निकाल के रखा है न C को करने के लिए कितना time लगेगा C अगर हर दिन 2 करेगा तो 80 करने के लिए 80 by 2 उसको 40 days का time लगेगा काम खतम एक बार आप इस concept को सीख जाएए न तो एक बार में आप आंचर निकालेगा और मैं इतना guarantee देखे कह सकता हूँ session को आपने अभी तक जितने भी concept powerful सीखे है बस एक दो बार practice कर दीजे कुछी भी book उठाके solve करना start कर दीजी ये chapter आपका favorite बन जाएगा क्योंकि सारे सवाल इसके doable रहते हैं लगबाद clear है अब बढ़ते हैं और next सवाल की और यह रहा जल्दी यहाँ पे एक छोटा सा twist है उस twist से बचिएगा ठीक है मेरा काम है सिखाना twist दे दे के आगको सारे के सारे twist के साथ acquainted करना ही मेरा काम है ठीक है और मेरे ख्याल से मैं अपने काम को सही से कर रहा हूँ और आप इसको appreciate करने के लिए एक बर session को like और share ज़रूर से कर दीजेगा it's a request to all A is 40% less efficient than B A जो है efficiency इसी efficiency के उपर सबसे ज़्यादा सवाल बनते हैं A जो है वो B से 40% कम efficiency रखता है who can do the same work in 20% less time density who यहां पर किसको refer करेगा B को refer करेगा मतलब A जो है वो 40% कम efficient ए B से जो जो मतलब B आपका same काम को 20% कम time में कर सकता इसे मुझे कम time से मतलब नहीं मुझे efficiency सवाल है मतलब efficiency का ratio चाहिए तो अगर मुझे efficiency का ratio चाहिए तो सबसे पहले मैं कहना चाहता हूँ कि एक आदमी है आपका A दूसरा आदमी है आपका B और तीसरा आदमी यहाँ पे है C सबसे पहले तो मैं आपको यह कहना चाहता हूँ कि 40% का चाहता है 2 by 5 यह कहा से आयए और एगर 20% का value 1 by 5 होगा 20 परसंड का value 1 by 5 होगा तो 40% का value उसका दुगना 2 by 5 होगा और यह 40% 2 by 5 का क्या रोल है A जो है वो 40% कम efficient है B से मतलब 5 पार्ट में से 2 पार्ट कम मतलब B का efficiency अगर 5 पार्ट का होगा तो उससे 2 part कम A का efficiency 3 part का होगा यह पहला चीज है अब बोला गया है कि B who can do the same work in 20% less time than C 20% मतलब क्या होता है 1 by 5 मतलब 5 part से 1 part कम 5 part से 1 part कम का time कम लेगा B C से मतलब अगर मैं time की बात करूँ जो मुझे नहीं चाहिए अगर C को 5 units का time या फिर 5 part का time लग रहा होगा तो B को उससे 1 part कम 4 part का time लगना चाहिए concept को सीखे इसको अगर इसके नीचे लिख दिये ना तो काम कतम क्योंकि ये सारे के सारे क्या चल रहे है efficiency और ये क्या है time का relation और आपको पता होगा कि efficiency और time किस तरह के relation लगते है inverse relation लगते है तो अगर time के बीच में ratio B और C का 4 is to 5 है तो efficiency के बीच में ratio 5 is to 4 हो जाना चाहिए और अगर efficiency के बीच में ratio 5 is to 4 होना चाहिए तो B को 5 और C को 4 होना चाहिए B तो already 5 बैठा है perfect तो C को कितना होना चाहिए फोर ये ही होता है specialty examination के questions का ये direct आपको ऐसे दिया जाते हैं कि आपको बस इसी concept को सोचना था और कुछ नहीं उसके additional को ये और feature नहीं रहते है तो 3, 5, 4 उनके efficiency का ratio मुझे मिल चुका है अब बोला गया अगर A और B 80% का का काम 12 दिन में कर सकते हैं पहले तो A और B मिलके कितना काम कर सकते हैं एक दिन में 8 unit का तो 12 दिन में कितना करेंगे 8 into 12 ये जो 8 into 12 का work होगा क्या ये total work है नहीं ये कितने का work है 80% का work है तो मैं कह सकता हूं कि 80% का का काम बराबर 8 into 12 कुछ 1% 100% निकालने के ज़रूरत नहीं अब बोला गया है कि then in how many days 60% of the work can be completed by B and C then B और C मिलके 60% का का काम कितने time पे कर सकते हैं अब B और C को कितना time लगेगा ये जानने के लिए मुझे देखना है कि B और C से मुझे कितने काम करवाने है और divided by उनका efficiency उनका efficiency तो मेरे पास है कि B अगर एक दिन में 5 करेगा और C अगर एक दिन में 4 करेगा तो वो लोग मिलके 5 प्लस 4 एक दिन में 9 करेंगे ये तो पता है लेकिन उनको कितना काम मुझे देना है उनको मुझे 60% काम करवाना है ना total ना 80% 60% अगर 80% का काम इतना है तो 60% का काम कैसे होगा कैसे निकालेंगे 8 into 12 by 80 करूँगा तो 1% into 60 करूँगा तो 60% आप इसको ratio में भी कर सकते हैं 4 और 3 लेके 4 पाट इतना तो 3 पाट कितना होगा यह आप कर सकते हैं मैं आपको basic से सिखाता हूँ इतना काम मुझे B और C से करवाने जो की मिलके हर दिन 9 कर सकते हैं हर दिन अगर 9 कर सकते हैं तो इतना काम करने के लिए कितना time लेगा divide कर दीजे क्योंकि time बराबर work by efficiency अब इसको अगर मैं divide कर दूँगा तो यहाँ पे 1,0 इसके साथ कटा 8 इसके साथ कटा 3 में काटूँगा 3 3 में काटूँगा 2 3 में काटूँगा 4 4 into 2 कितना हो गया 8 days लग गया तो अगर 8 days आपको लग गया किस से किस से करवाने के लिए B और C से करवाने के लिए तो आपका correct answer is question का option number D 8 days हो जाएगा उमीद करते हैं कि यह छोटा सा twist आपको अच्छा लगाओगा कि time के बीच में relation दे देता है आप पता नहीं चलता आपको आप इसको 4 इसको 5 लेके उनको balance करके efficiency का relation निकालते हैं जो कि गड़बड हो जाएगा mark किजिएगा कि कहाँ पर time दिया है और कहाँ पर efficiency दिया है अब हम important concept की एक और बढ़ते हैं अगर पूरा chapter का ठेका मैंने ले ही रखा है तो wages को क्यों छोड़ू wages का एक छोटा सा concept है कि कैसे अगर मैं काम को assign करूँगा कुछ पैसे के हिसाब से कुछ लोगों को पैसा दे रहा होगा तो जो जितना काम करेगा उतने ही रेशियो में उत पैसे को मैं कैसे बांटूँगा वही सिखाऊँगा थोड़े से 3-4 questions उसके उपर wages के उपर ले ले लेते उसके बाद हम चलेंगे अपने high level question की और तब हम कह सकते हैं कि chapter complete हुआ तो चलिए अभी तक अगर session मज़ेता लगाओगा तो एक बार like और share जरूर से कर दीजेगा और बढ़ते अपने next topic work and wages की और चलिए तो दोस्तों जब हम time and work chapter complete ही कर रहे हैं तो भला work and wages को कैसे छोड़ सकते हैं इस work and wages के इस छोटी से part में मैं आपका clear करूँगा कि अगर आपके कुछ work को कुछ लोगों को assign किया जाए और उसके लिए उनको कुछ पैसे दिये जाएंगे तो वो आपस में उस पैसे को किस हिसाब से बांटेंगे वो क्या होता है उसके पीछे का concept क्या है सब कुछ इस छोटे से part में मैं बारी किसे एक explain करने वाला हूँ इसके बाद इसके अलावा मतलब जितने भी questions में आपको करवा दूँगा इनसे बाहर आपका ऐसा कोई question ही नहीं रहेगा जो work and wages का आपको कभी तंग करेगा तो बिल्कुल सारे के सारे questions इस section के जरूर से एक बार देख लिजिए सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाता हूँ कि जैसे partnership में आपका जो profit है वो किस ratio में बढ़ता है total investment जिस ratio में करते हैं उस ratio में बढ़ता है similarly यहाँ पे अगर मैं आपसे कहूंगा कि अगर यह total room है जिसमें 4 walls है चार wall है अब 4 wall को paint करने के लिए मुझे और आपको दिया गया तो अगर मैं कहूं कि 4 wall को paint करने के लिए 400 रुपे दे गए तो यह आपको confirm है कि हर wall का 100 रुपे दिये जा रहे है तो अगर यहाँ पे मैं 3 wall paint करूंगा और आप सिर्फ एक wall paint करेंगे तो क्या हम 400 को आपस में 200-200 करके बांटेंगे नहीं कभी नहीं मैंने 3 wall paint किया तो मैं 300 लूँगा आपने 1 wall paint किया आप 100 रुपे लेंगे या फिर indirectly मैं कह सकता हूं कि मैंने 3 wall paint किया और आपने 1 wall paint किया तो हमने जो काम किया वो किस ratio में है 3 to 1 ratio में तो जो पैसा हम में बटेगा वो भी किस ratio में बटेगा 3 to 1 ratio में बटेगा 400 को 3 to 1 ratio में बाटूँगा तो 300 और 100 मेरा 303 part करने का आपको 100 आप 1 part करेंगे तो इसी वज़े से आपको सिर्फ इतने पे ध्यान देना है कि जो जितना काम करेगा वो उतना पैसा लेगा तो आपको जो पैसा मिलेगा आप उसको हमेशा क्या कीजेगा जिस ratio में काम किये जाते हैं उसी ratio में बाट दीजेगा कहने को तो verbally जितने लोगों के कान में सही से पहुंचा सही है नहीं तो एक question आपको करके दिखा देते हैं पर बोला गया है कि A, B and C can do a piece of work in 12 days, 16 days and 20 days respectively तो A, B और C A 12 days में कर सकता है B उसको 16 days में कर सकता है और C उसको 20 days में कर सकता है तो अब आपको बोला गया और they are all working together ये तीनों के तीनों एक साथ काम कर रहे हैं After completing the work they got rupees 3525 काम करने के बाद, काम complete होने के बाद उनको 3525 मतलब rupees मिलता है If the wages are divided in the proportion of their work ये आपको बोला गया है कि अगर wages आपके काम के ratio में बाट दिया जाए तो बोला गया है find the share of A लेकिन ये statement हमेशा मिलेगा ऐसा माहिने नहीं है आपको ये पता होना चाहिए कि जितने ratio में वो काम करेंगे उतने ratio में पैसा लेंगे तो कितने ratio में काम करेंगे अब देखे अगर आप इनका total work निकाल दिजे LCM तो 12, 16, 20, 40, 60 60, 120, 120, 180 यही सब कुछ गंदा कर रहा है 180 में भी नहीं जा रहा है 240 240 में जा रहा है 240 मुझे लगा अगर आपको वही छोटा मिला होगा तो ले लिजे 240 units का LCM लेने के बाद यह मेरा total work है अब 12 दिन में 240 करेगा तो 240 by 12 हर दिन 20 units कर रहा होगा 240 by 16 हर दिन 15 units कर रहा होगा 240 by 20 हर दिन 12 units कर रहा होगा अब सर कितने दिन तक काम करेंगे वह भी निकालने 240 divided by नहीं नहीं यह करने की ज़रत नहीं आपको अगर पता है कि A एक दिन में 20 B एक दिन में 15 और C एक दिन में 12 unit कर सकते हैं तो अगर तीनों मिलके X days तक काम करेंगे तो A 20 X का काम करेगा यह 15 X का काम करेगा यह 12 X का काम करेगा तो जो work done का ratio है किनके किनके बीच A B और C में अगर मुझे time पता नहीं लेकिन यह तो पता है कि जितने देर तक काम चलेगा अगर काम X days तक चला तो A भी X days तक काम करेगा B भी X days तक काम करेगा C भी X days तक काम करेगा तो A total work कितना क्या होगा 20x का क्या होगा b total work कितना क्या होगा 15x का क्या होगा c total work कितना क्या होगा 20x का क्या होगा तो पैसे भी उसी ratio में मिलने चाहिए तो यहां पे x का कोई role नहीं है मतलब जिन सवाल में आपको exact time नहीं देता मार कीजेगा जिन सवाल में आपको exact time नहीं दिया जाता और आपको ये पता चल जाता है कि सब के लिए तो time बराबर होगा मतलब अगर तीनों मिलके करते 10 दिन तो ये भी 10 दिन करता है ये भी 10 दिन ये भी 10 दिन तो हर जगा से 10-10-10 cancel अगर तीनों मिलके 12 दिन करते तो 12-12-12 cancel मतलब जहां पे भी time सब के लिए बराबर है वहां पे और time को consider करने की कोई ज़ोरत नहीं मैं आगे example लोगा attention मतलिजे तो यहां पे एक time का कोई role नहीं था मैं सीधा कहा सकता हूँ कि इन सवालों में मैं directly उनके efficiency का जो ratio बनता है उसी ratio में पैसे को बाट दूँगा मतलब work done किस ratio में रहेगा जिस ratio में उनका efficiency already था उसी ratio में रहेगा तो efficiency अगर 2015 और 12 में था तो work भी वही ratio में वो करेंगे जितने दिन में उनको काम दिया जाए अब यह condition किसले हुआ time constant था याद रखिए तो total पैसे को मुझे A को 20 parts, B को 15 parts और C को 12 parts यानि कि 20 plus 15, 35 plus 12, 47 parts में मुझे total पैसे को break करना है अब इस काम के लिए total पैसा कितना मिला? 3525 रुपीज मुझे मिला 3525 को मुझे 47 parts में break करने तो मैं उसको divide किससे करूँगा? 47, यह तो मैंने ratio में पढ़ा है, partnership में पढ़ा है total 3525 को 47 parts में जब मैंने divide कर दिया तो यह one part का value आया लेकिन मुझे किसका share चाहिए? मुझे A का share चाहिए, A का share कितने parts का होगा? 20 parts का यह अगर एक part का value है, तो 20 parts का value कितना आएगा? into 20 similarly अगर मुझे B का share पूछता, 20 to 15, C का share पूछता, into 12 इसको अगर मैं solve करूँगा, तो 47, 470, 10 बार, 8 बार भी नहीं जाएगा, 7 बार जाएगा तो option number A, 1500 is the correct answer for this question, and mark my work again, यहाँ पर time का कोई role क्यों नहीं रहा? क्योंकि तीनों के लिए time constant है, अगर तीनों में time constant है, तो हर जगा से time cancel होके, मैं directly कह सकता हूँ कि work किस ratio में हुआ होगा, जिस ratio में उनका efficiency होगा, और अगर उसी ratio में work होगा, तो मैं directly efficiency के ratio में पैसे बांट दोंगा, लेकिन हर जगा ऐसा time constant हो माहिने नहीं है, जैसे कि ये एक सवाल, alternate के उपर में आपको करवा देता हूँ, जैसे कि सारे concepts आपके clear होता है, जड़ से, गजब तरीके से, ये सवाल देखिए, और एक बार हाँ, अगर समझें, तो एक बार खुद भी कर दीजेगा, जो doubts है मैं यहाँ पे clear कर दूँगा, टेंशन ना ले, ठीक है, और हाँ इसको समझाने के लिए मैंने alternate तो पहले से clear कर रखा है, हला कि इतना deep concept alternate का ज़रुवत नहीं होगा, अगर आपका common sense सही से काम कर रहा होगा, तो, तो ये तो confirm है कि मुझे A, B और C का, A, B और C का efficiency का ratio दे दिया गया, 2 is to 3 is to 5 का, अब बोला गया कि A and B will work on alternate days and C will work for all the days, मतलब C तो हर दिन काम करेगा, ऐसा सवाल में ने करवाय था, जहां पे A हर दिन कर रहा था, B और C उसको alternate में assist कर रहे थे, करवाय था यह रही, तो यहां पे इतना concept भी आपको जानना जरूरी नहीं है, they get the total amount of rupees 9000, तो 10 दिन में अगर वो सारा का सारा काम लिप्टा देते हैं, तो उनको 9000 रुपे दिये जाते हैं, तो मुझे बोला गया कि find the amount received by B, B कितना amount receive करेगा, अब पैसा जो है, वो किस ratio में बढ़ता है, जो जितना काम करेगा उतना पैसा, क्या यहां पे A, B, C, तीनो B, A, B, A, B, ऐसे जब alternate में काम किये होंगे, तो 10 दिन, तो total time है, उसमें से A कितने दिन काम क्या होगा, 1st, 3rd, 5th, 7th और 9th, और B कौन से कौन से दे काम क्या होगा, 2nd, 4th, 6th, 8th और 10th, समझ में आ रहा है, concept, मतलब मैं यह तो ऐसे जा सकता हो, नहीं, तो मैं सीधा कहा सकता ह हो कि 10 दिन, और यह लोग हर दिन काम नहीं कर रहे है, alternate days पर काम कर रहे है, मतलब 10 का आधा, 5 दिन A क्या होगा, और 5 दिन B क्या होगा, तो अभी A का time, B का time 5, लेकिन C का time 10 है, तो time constant नहीं है, और अगर time constant नहीं है, तो time का एक जबर्दस रोल आएगा, कैसे, अब A, 2 units का का काम कितने days तक करेगा, 5 days तक करेगा, 3 units का काम B भी 5 days तक करेगा, लेकिन C तो हर दिन काम कर रहा है, तो 10 दिन तक काम करेगा, क्योंकि 10 दिन तक चलता है काम, तो यहां पर मैं work निकाल सकता हूँ, कि A ने 2 unit के साब से पांच दिन में 15 यूिंट का काम क्या होगा तो जो वर्क वो लोग कर रहे हैं वह 10 is to 15 usta 50 के ratio में हैं अगर इस ratio में आपका work है तो पैसे भिषी ड्रेशय का माँथने चाहिए सबसे पहले तो इस ratio को least formula 5 में cancel कर Cumma kया थी तो टोटल पैसा कि तूर के इस 9,000 को मैंने 15 हिस्सों में बाट दिया, divided by 15 करने से एक पार्ट का वैल्यू आ गया है एक पार्ट का वैल्यू आने के बाद मुझे पूछा है find the amount received by B, B कितना पार्ट receive करता है, तीन पार्ट, यह अगर एक पार्ट का वैल्यू है, तो तीन पार्ट का वैल्यू कितना आएगा उसका इंटू 3, 3 यहाँ पे cancel होगा, 5 तैंस, 5 यहाँ पे cancel होगा तो यह 1800 आ जाएगा मतलब B का share 1800, अगर A का share पूछता तो इंटू 2, C का share पूछता तो इंटू 10 यह आपको पता है तो 1800 कौनसे option में? option number B rupees 1800 will be the share of B is the correct answer for this question I hope कि जब time अलग-अलग है तो efficiency और time को multiply करके work निकालने का concept आपको clear होगा और अगर clear होगा तो next question कीजिए और साथी सा session को like और share करना ना भूले बिल्कुल भी, यह third question जो है यह आपको और concept के गहराई तक लेके जाएगा A alone completes the work in 30 days A, अकेला एक काम को 30 days में कर पाएगा efficiency और B तो चलिए हम question के साथ बढ़ते हैं और यहाँ पर efficiency है और अगर efficiency है तो कोशिस यह रहनी चाहिए कि हमें बीना LCM के answer निकालना है यह तो starting में हपारा मोरूट हो था target था तो A ने काम को कितने days में complete किया A, अकेला 30 days में complete कर सकता है efficiency of B is 50% more than the efficiency of A क्या मैं कह सकता हूँ कि 50% का मतलब half या फिर 1 by 2 होता है 1 by 2 मतलब 2 part में से 1 part ज्यादा होगा B मतलब अगर मैं efficiency की बात करूँ अगर efficiency A का 2 unit का चल रहा है तो B का और A का efficiency मेंने निकाल दिया कि A का efficiency अगर 2 unit का होगा तो B का efficiency 3 unit का होगा अब बोला जा रहा है कि if A and B together can start the work and after 8 days A and B left the work अगर A और B मिलके काम को start करेंगे अरे A एक दिन में 2 करता है B एक दिन में 3 करता है तो दोनों अगर मिलके करेंगे तो एक दिन में कितना खतम होगा 5 काम start एक साथ के और 8 दिन के बाद छोड़के चले गए तो 5 unit के इसाफ से 8 दिन में उन्होंने कितना काम लिप्टा दिया होगा 40 unit का काम लिप्टा दिया होगा हाँ सर अब बोला जा रहा है कि then C alone complete the remaining work in 4 days I don't care about 4 days sir why मैं बताता हूँ तो C ने remaining काम किया 4 दिन भूल जाईए if they get the wages for the whole work is Rs. 9,000 अगर total उनको 9,000 का wage मिला then find the C's wage share तो C को कितना मिला होगा share तो C का share बताए तो C का share तो मैं बताऊंगा लेकिन ये जो share होगा पैसा जो बाटा जाएगा वो किस ratio में जितना काम कियेंगे उस ratio में तो मुझे बताईए कि total work कितना था अब 30 days ले रहा था हर दिन 2 unit करने के बावजूद तो अगर हर दिन 2 unit करते-करते भी उसको 30 days लग जा रहे थे तो 30 into 2 total work कितने units का होगा 60 units का होगा यह मैंने पढ़ाया आपको उस 60 units से A और B हर दिन 5 के हिसाब से जब 8 दिन किये होंगे तो कितना units उन्होंने लिप्टा जिया होगा 40 units तो 60 से 40 जाने के बाद जो remaining 20 units रहा होगा वो 20 units definitely कौन कर रहा होगा C कर रहा होगा सिर्फ 4 दिन में मुझे फरक नहीं पड़ता क्योंकि मुझे पैसा जो है वो काम के हिसाब से बादना है टोटल कितने काम किये कितने दिन कौन काम करता वो मुझे matter नहीं करता टोटल तो फिर C ने कितने unit के काम किये 20 unit के काम किये टोटल काम कितने यूनिट का था 60 यूनिट का था तो अगर मैं आपसे कहूं कि जो 9,000 रुपीज आया था वो टोटल काम के लिए आया था मतलब 60 यूनिट के लिए आया था तो अगर 60 यूनिट के लिए आपको 9,000 रुपीज दिया गया था तो C का शेर में निकालने के लिए में देखा कि C ने तो 20 उनिट का काम किया तो अगर 60 उनिट करने के लिए 9,000 रुपीज अलोट किया गया था तो C अगर 20 उनिट करेगा तो वो कितना रुपे लेगा यूनिटरी या तो मैं 1 by 3 1 by 3 करके 3,000 ऐसे ही दिख रहा है नहीं तो पूरा यूनिटरी डाल सकते है कि 9,000 by 60 करूंगा तो एक उनिट के लिए इतना पैसा आया था C ने अगर 20 उनिट किया तो इंटू का 20, 20 यहां पे कटा 3, 9,000 by 3, the correct answer for this question is रुपीज 3,000 will be the share of C तो option number D, रुपीज 3,000 is the absolutely correct answer for this question there was no use of that 4 because मेरे पास तो remaining 20 units का work already है तो मैं उस 4 दिन का क्या अचार डाल हूँ कोई ज़रुवत नहीं है उसका तो यहां पे मैं यह कह सकता हूँ कि ऐसे आप इन सवालों को deal out कर सकते हैं अगर आपका knowledge अच्छा होतो एक जबरदत सा question यह आपके सामने है जो कि आपको examination में कई बार पूछे जाते हैं और आप इसको दो बार calculate करते हैं क्या दो बार? आप लोग खुद एक बार अगर solve करेंगे तो ही जाके आप पता लगेगा कि क्या दो बार क्या था सिर्फ सुनने से कुछ नहीं होता आपको खुद करना होता है आप दो बार करेंगे लेकिन मैं आपको एक ही बार में करवाऊंगा और balancing of ratio आज एक और बार सिखाऊंगा पहले एक बार तो मैं दो बार सिखा चुका हूँ आज ये तीसरी बार सिखारों balancing of ratio तो जितने लोगों ने पूरा अभी तक skip नहीं किया होगा उनको पता चल गया होगा मैंने कितने बार balancing ratio कहा है नहीं तो आप लोगों को पता भी नहीं होगा balancing ratio क्या होता है ratio of the efficiency of दीपक, शिवम and वीर is 5 इस तो 8 इस तो 15 तो दीपक, शिवम और वीर इनका जो efficiency का ratio है वो कितने के हिसाब से है 5 इस तो 8 इस तो 15 का ratio रखता है यहां तक clear है and they get a total wages for completing the work is rupees 10,500 तो उनको काम को complete करने के लिए 10,500 rupees मिलता है if दीपक, शिवम and अनुराग started the work दीपक, शिवम and अनुराग not यह वीर, वीर नहीं और अनुराग अगर काम को start करेंगे started working together on the same work उसी काम होगे ले and अनुराग is 60% more efficient than दीपक और अनुराग जो है वो दीपक से 60% ज्यादा efficient है then find the difference in wages received by शिवम in both the case then शिवम को पहले जो रुपे मिल ले थे और अब जो रुपे मिलेंगे उसके बीच में अंतर कित्रा होगा तो सबसे पहले मैं आपको यह कहना चाहता हूँ कि यहाँ पे दीपक है शिवम है लेकिन क्या यहाँ पे और वीर है अगर मैं efficiency की बात करूँ तो दीपक और शिवम का efficiency तो 5-8 ratio में मरते दम तक रहना चाहिए उसमें कोई changes नहीं होना चाहिए लेकिन अभी अगर मैं बात करूँ अनुराग की तो अनुराग का efficiency के बारे में आपको क्या data दिया गया है अनुराग की efficiency के बारे में आपको बोला गया है कि अनुराग is 60% more efficient than दीपक मतलब दीपक से 60% ज्यादा efficient है अगर मैं आपसे पूछों कि 60% का मतलब क्या है तो सबको पता होगा 3 by 5 क्योंकि 20% 1 by 5 होता है 60% उसका 3 गुना 3 by 5 होगा तो 3 by 5 का रोल क्या है कि 5 पार्ट में से 3 पार्ट ज्यादा होना चाहिए अनुराग तो दीपक अगर वाकई में 5 पार्ट है तो अनुराग उससे 3 पार्ट ज्यादा अनुराग 8 पार्ट का होना चाहिए तो अब वो बोला जा रहा है कि देखिए पहले तो आपको प्राक्टिकली संजाता हूँ होग किया गया यहाँ पे भी आपके 10,500 रुपीज टोटल थे यहाँ पे वही काम चल ला है मतलब अभी भी इस काम के लिए उनको 10,500 रुपे ही दे दिये गए लेकिन यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो 5 is to 8 is to 15 के रेशियो में बाता गया होगा लेकिन second case में 5 is to 8 is to 8 रेशियो में बाता गया होगा जिसके वज़े से दीपक और शिवम के शेर्स में कुछ ना कुछ चेंजस आया होगा और वही चेंजस वो पूछा है कि शिवम के जो वेजस से उनमें difference कितने का आ रहा है आप पहले तो ये कर सकते हैं अगर में basic method का हूँ तो basic में आप ये कह सकते हैं कि 10,500 उसको अगर में 15 plus 8, 23 plus 5, 28 पार्ट में break करूँगा 10,500 उसको अगर में 28 पार्ट में break करूँगा और शिवम का शेर निकालूँगा 8 पार्ट यहां से में शिवम का शेर निकाल सकता हूँ, दूसरा condition क्या है, 10,500 को, second case में में 8 plus 8, 16 plus 5, 21 parts में break करूँगा, और शिवम का शेर 8 part निकालने के लिए into 8 अगर कर दूँगा, तो यहां से भी शिवम का शेर आ जाएगा, इस वाले शेर और इस वाले शेर के बीच में मुझे difference पूछा गया है, वो में निकाल सकता हूँ, इतना भी कुछ नहीं कि बहुत time taking हो जाएगा, अगर examination में आप ऐसे भी करते हैं, कोई problem नहीं, लेकिन आये हैं, तो कुछ तो हट के सीख के जाएए, balancing of ratio का क्या कुछ role लेता है, वो सीख के जाएए, अब बेटा, यहां पे अग प्लस 5, 28 पार्ट का शेर टोटल है, और यहां पे 8 प्लस 8, 16 प्लस 5, टोटल 21 पार्ट का शेर है, यह तो नहीं होना चाहिए, क्योंकि टोटल शेर तो 10,500 वो fixed है, तो सर कहना क्या चाहते हैं, मैं यह कहना चाहता हूँ, कि दोनों जगा में शेर को shame कर दूँगा, शेर को same क कैसे कर देंगे, 28 और 21 का LCM, 7 में काटूंगा, 4, 3, 4, 3, 12, 12, 12, 7, 84 आगया उनका LCM, दोनों जगा इस टोटल को 84 बना दीजे, आपको लगेगा लेंदी, लेकिन आप practice के साथ जान सकते हैं, नहीं तो एक method सीखे, आपको अगर दूसरा वाला method अच्छा लगता है, तो यह म 28 इंटू 3 अगर मैं multiply करूं तो total share 84 का आजाएगा, यहाँ पे 21 इंटू 4 करूं तो total share 84 का आजाएगा, उस हिसाब से शिवम, मतलब यहाँ पे 84 कब आएगा, जब यह भी 3 multiply, यह भी 3 multiply, यह भी 3 multiply होगा, तब add करने से 84 आएगा, similarly यह 84 कब आएगा, जब दीपक में 4, इसमें इसमें 4 सरी बहुत लेंदी है, बहुत लेंदी नहीं, आपको शिवम का share चाहिए न, तो आप शिर्फ शिवम देखिए, तो उस हिसाब से जब total 84 होगा, तो शिवम कितना होना चाहिए, 8 इंटू 3, 24 पार्ट्स का होना चाहिए, और जब total यहाँ पे 84 होगा, तो यहाँ पे 24 पार्ट्स मिलता, और दूसरे केस में शिवम को 32 पार्ट्स मिलता, तो शिवम का जो difference आ रहा है, वो कितने पार्ट्स का आ रहा है, 8 पार्ट्स का रहा है, तो मुझे 8 पार्ट्स निकालने है, 8 पार्ट्स कब निकालूंगा, जब मुझे 1 पार्ट का वैलू मिलेगा, अब एक पार्ट कितना है अब टोटल जो 84 पार्ट हमने दोनों जगा बराबर किये थे वो टोटल शेर 84 पार्ट किसके बराबर है दसदार पानसो अगर 84 पार्ट दसदार पानसो के बराबर है तो एक पार्ट कितना होगा दसदार पानसो डिवाइड़ बाई 84 यह एक पार्ट का वैलु है शिवम यहाँ पे 24 यहाँ पे 32 तो शिवम में जो डिफरेंस आ रहा है वो 8 पार्ट का तो डिफरेंस निकालने के लिए 8 अब अगर मैं इसको 7 में जा रहा है 7 में काटूंगा तो यह 12 वार 7 में जाएगा 1500, 4 में 2 x 4 में, 3 x 3 में 500, 500 into 2 will be 1000 तो correct answer for this question is 1000 and I hope कि इससे भी आपको 1000 मिल ही गया होगा इन दोनों के डिफरेंस करके और यहाँ पे भी अगर आप एक चीज कॉमन ले जाएए यहाँ पे 10,500 और 8 को कॉमन लेके भी इस सवाल को solve कर सके हैं आपकी मर्जी इधर से कीजे, उधर से कीजे answer एक अजाल आ गया, खुश हो यह और मत बताइएगा कि सरी यह lend दिये, बन दिये ऐसा मुझे कुछ सुनना नहीं, मैं आपके benefit के लिए बता रहा था, ठीक है? आपकी मर्जी आप जिस तरह से कीजे बहुत से doubts इस regarding हमें पूछे जाते हैं बच्चों द्वारा तो मैंने सोचा कि इसी question को अगर मैं इस topic के अंदर complete कर दूँ तो शायद आप work and wages के कोई सवाल से और ना डरे और खुदवखुद solve कर पाएं तो pause करके एक बार try लीजी कहां पर आप अटक रहे हैं जब मैं clear करूँगा तो आपको एक better conceptual clarity gain होगा the total number of men, women and children working in a factory is 18 मतलब अगर मैं बात करूँ एक factory में कुछ men, women or children है अगर मैं man, woman or children को add कर दूँ तो total कितने है 18 है they earn rupees 4000 वो 4000 रुपे कमाते हैं in a day एक दिन में वो 4000 रुपे कमाते है all women and all children is in the ratio 18 is to 10 is to 12 मतलब अगर मैं बात करूँ man, woman और children की उनको जो wage मिलता है उसका total किस ratio में होता है मतलब जो total men लोग लेते है जो total women लोग को मिलता है जो total children लोग को जो share मिलता है वो किस ratio में है 18 is to 10 is to 12 के ratio में है अब बोला गया है कि and if the wages of an individual man, woman and child is in the ratio 6 is to 5 is to 3 मतलब हर man को अगर 6 पार्ट मिल रहा होगा तो हर woman को 5 पार्ट मिलना चाहिए और हर child को 3 पार्ट मिलना चाहिए तो 6 is to 5 is to 3 उनका individual ratio था अब मुझे बोला गया है कि then how much a woman earn in a day एक वोमन एक दिन में कितना earn करते है अब आपको पूछू तो total आपके एक दिन में कितने का wage earn करते हैं मिला के चार अजार वो सब बात छोड़ दिजे अब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि अगर men लोग total 18 रुपीज सरी रुपीज कहां से मैं आपको जो example दे रहा हूँ वो सुझे अगर total जितने भी men है total मिलाने से 18 रुपीज में men लोगों को देता हूँ मतलब इस class में कितने मैंने मुझे पता नहीं लेकिन जितने भी men है मैं total men को 18 रुपीज देता हूँ तुम जितने हो ले लो ये 18 रुपीज फिर देखा गया कि हर men के पास 6 रुपे आया अगर मैंने 18 रुपीज दिया और हर men के पास 6 रुपे गए तुम आपके पास men कितने है थे 3 सरी ये कहां से 18 रुपीज नहीं कह रहा ये 6 रुपीज नहीं कह रहा अगर 18 पाट men के पास है जिसमें से हर men के पास अगर 6 पाट है तो जो number of men होंगे वो कितने पाट के होंगे? तीन पाट के होंगे ये एक बार मैं लिख देता हूँ आपके लिए आफिर बाद में confused होंगे टोटल वोमेन के पास अगर मैं मिला दूँ तो दस पाट है और हर वोमेन के पास तो पांच पाट है तो चाइल्ड कितने होगे, 4, 12 by 5, 3, तो नम्मर जो है, वो किस रेशियो में आ गया, 3 is 2, यह रेशियो है, this is not an exact number, this is ratio, 3, 2, और 4, जितने लोगों को फिर भी doubt हो रहा है, नहीं सर, मुझे सही नहीं लग रहा, मुझे बिल्कुल सही नहीं लग रहा, तो मैं आपको बस एक च x by 6y जब करूँगा, तो यहाँ पर xy, x by y और x by y रहेगा, जो कि ratio में क्या हो जाया, cancel तुम्हें न, ratio में तो कोई छेड़कानी नहीं क्या, अभी भी तो ratio कह रहा हूँ न, यह कहना गलत होगा, कि अगर man 3 नहीं ले रहा, वो कहना गलत होगा, रेकिन ratio के हिसाब से, अगर man 3, मतलब 3 man होंगे, तो उससाब से 2 woman और 4 children होने जरूरी है, इतना तक अगर आपका concept clear हुआ, तो आप मुझे पहले तो यह बताइए, कि आपके पस man, woman और children total कितने थे, sir 18 थे, total जो man, woman और children 18 थे, वो किस ratio में होंगे, man 3 parts के होंगे, तो woman 2 parts के होंगे, तो child आपके 4 parts के हों तो सबसे पहले, 18 जो total man, woman और child है, उसको में 9 parts में divide करूँगा, तो कितना आ जाएगा मेरे पास, 18 divided by 9, यह आ जाएगा 1 part का value, उसी हिसाब से woman आपके पास कितने parts के हैं, 2 parts, तो into 2 कर दूँगा, तो यह 2 into 2, यानि कि मुझे यह पता चल गया कि 4 तो मेरे पास women है, क्योंकि number 18 को, अगर मैं 3 to 2 to 4 ratio में break करूँगा, तो 18 को 9 part में break करने से 1 part आपका 2 आएगा, 3 part आपका 6, 2 part आपका 4, और 4 part आपका 8 आजाएगा, मतलब 6 men, 4 women, और 8 children होगे, add करके देखे 18 हो रहा है, तो मुझे तो उन सबसे कोई दिलजस्पी था ही नहीं, मुझे तो सिर्प woman चाहि भी बताना है, तो woman है मेरे पास 4, अब लेकिन हर woman को कितना मिलता है, वो कहां से लाएगा, अब starting में concept आपको दिया गया था, कि वो लोग 4,000 रुपे total earn करते हैं, अब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, total men लोग कितना earn कर पाते है, 18 parts, women लोग 12 part, children लोग, sorry, women लोग 10 part, children ल लोगे, total ये 40 parts earn कर रहे हैं, और total ये कितना earn कर रहे है, 4000 earn कर रहे हैं, तो मैं ये कह सकता हूँ, कि 40 parts बराबर अगर 4000 हुआ, तो one part बराबर 1000 नहीं हो गया, और अगर one part बराबर आपका 1000 हो गया, तो total, sorry, one part क्यों निकाला है, ठीक है, one part अगर आपके पास 1000 आ गया, तो woman के total कितना जा रहा है, ये लिंदी हो रहा है, मैं और एक बार short में बताओंगा, ये पूरा detail में बता रहे हैं, एक short में बता देंगे, ठीक है, एक part का value अगर 1000 आया, तो woman के पास तो 10 part बराबर कितना होगा, 10 in 2000, 10,000, और ये जो 10,000 मिल ला है, ये सारे women को मिल ला है, सारे यान 40 part बराबर अगर 4000 तो एक part बराबर 100, एक part बराबर 100 तो दस part बराबर 1000, ये हो गया आपका 10 into 1000, sorry, 1000 बटे 4, 250, confusing हो गया, मैं इधर लिख रहा हूँ, questions हटा रहा हूँ, तो देखिए, सब कुछ भूल जाए, यहां तक आप पहुंच चुके हैं, 3, 2, 4 तक पहुंच चुके है ठीक है सर, टोटल आपके पास men, women, children कितने हैं, 18 है, उसमें से men कितने part, 3 part, women कितने part, 2 part, और child कितने part, 4 part, तो 18 को 3 plus 2, 5 plus 4, 9 parts में अगर में break करूँगा, तो ये 1 part का value और 2 part का women, यानि कि into 2 आपके पास 4 women है, ये confirm हो गया, 4 women क्या हैं, लेकिन टोटल आपके पास पैसा कितन men total 18 part ले रहे हैं, तो women 10 part ले रहे हैं, तो child आपका 12 part ले रहे हैं, मतलब men, women और children को मिला के total 40 part का रुपय उनके पास जा रहा है, और वही जो 40 part जा रहा है, वो कितने के बराबर, 4000 उनको एक दिन में जा रहा है, तो 4000 को अगर मैं 40 part में break कर दूँ, तो हो जाएगा 4000 बटे 40 अब 40 part में break करने के बाद, अगर मुझे women के पास कितना जा रहा है देखना है, तो women के पास 10 part जा रहा है, अगर एक part का value है, तो women के पास इसका 10 गुना 10 part जाएगा, जो women के पास जाएगा, वो कितने women के पास, 4 women के पास जाएगा, तो हर women के पास कितना जाएगा, divided by 4, काम ख चीज़ को आप शॉर्ट में इस पार्ट से उधर डायरेक्ली कर सकते हैं कोई भी कन्फ्यूजन रहा तो एक बार दुबारा रिवाइंड करके देख लिजे लेकिन अगर कोई भी कन्फ्यूजन फिर आख के दिमाग में रह रहा है वरकंड वेजस टॉपिक के लेके दो दहां के घड़ी आचुकिए जितना कॉंसेट अमने सीखा क्या वो हाई लेवल क्वेश्चिन के में लगाया जा सकता है या नहीं तो बढ़ते हैं अपने नेक्ट कैटेगोरी हाई लेवल क्वेश्चिन के और उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि एक बार शेयर कर दीजेगा ताकि एफर्ट रंग लाए और दूर दूर तक जब पहंचेगा तो हमें भी खुशी है का हम मेहनत कर रहे थे उसका रेजल्ट हमें मिल रा है तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्ट कैटेगरी जो की होता है हाई लेवल वड़ प्रॉब्लम को कैसे डिल आउट और साथी साथ कुछ ऐसे क्वेशन जहां पर लेवल शायद लो लगे आपको लेकिन लैंग्वेज गेम कर देगा उसी तरह कि जितने पॉसिबल क्वेशन बन सकते थे इस चैप्टर के सब कुछ मैंने यहां पर इस सेक्शन में रखा है और उमीद करते हैं कि ये शेशन जिनका productivity different है फरक नहीं पड़ता है A working alone needs as much time as B and C working together A अकेला कितना time लेगा जितना B और C मिलके time लेगे उतना time लेगा मतलब में यह कह सकता हूं कि A और B प्लस C मिलके मतलब A अकेला जितना time लेगा B प्लस C मिलके उतना time लेगे तो यह कह सकता हूं कि अगर A X time में काम को खत पहला step clear है अब वाइल B himself needs 8 hours more working alone than when he works with C लेकिन यह देखा जाता है कि B जब अकेला उस काम को करता है तो वो 8 गंटे ज्यादा लेता है किसके comparison में जो time वो खुद C के साथ मिलके करने में लेता उसके comparison में मतलब मैं यह कहना चाहता हूं कि B अकेला कितना time लेगा जितना B और C मिलके time लेते यानि कि यह कितना होता है X उससे 8 hours ज्यादा तो यानि कि X plus 8 और next condition यहाँ पे बोला गया है कि A working alone needs 18 hours less than C needs working alone अब देखिए सबसे पहला मैंने एक concept आपको सिखाया था unique word problem में यूनिक word problem में starting एक basic करवाय था उसके उपर एक advanced level सवाल करवाय था और यहाँ पर मैंने वहाँ पर hint भी दिया था कि जब ऐसे कहा जाए कि उससे 8 दिन ज्यादा 18 दिन कम 18 घंटे कम 18 घंटे ज्यादा ऐसे तरह के सवाल आएंगे तो कोशिस कीजिएगा उनको उसी format में लान गंटे कम लेता है तो a c से 18 घंटे कम लेना जो हे c a से 18 घंटे ज्यादा लेना वही है मतलब मैं यह कह सकता हूँ कि c जो है वो a से 18 घंटे ज्यादा लेगा अब a कितना टाइम लेता है a तो sir x hours लेता है B कितना time लेता है? X plus 8. C कितना time लेता है? X plus 8. 18. और X क्या है? B और C का combined time है. यह सवाल मैंने unique word problem में नहीं करूआ कि अगर दो लोगों का combined time दिया है और उनका individual time उस combined time से कितना ज्यादा है? वो दिया है. तो वो जो combined time है, वो कैसे निकालेंगे? पूरा का पूरा proof मैंने वहाँ पर करवाए है आपको ठीक है? तो अगर मैं extra time की बात करूँ तो B extra time 8 लेता है, C extra time 18 का लेता है, तो 8 into 18 अगर मैं कर दूँ तो यह 144 का square root यानि की 12 आ जाएगा आपका X का value. अब X का value 12 आने के बाद वो मुझे क्या पूछा गया है? अगर A, B, C मिल के उस काम को करेंगे, तो कितने time में खतम होगा? फिर इतना समझने के बाद भी अगर आप फिर सोच रहे हैं कि A, 12 लेगा, B, 12 प्लस 8 बीस लेगा, C, 12 प्लस 18 तीस लेगा, LCM लेंगे, time निकालेंगे, है रहे, नहीं. A को, जितना time लगता था, B प्लस C को उतना ही time लगता था, क्या वो time 12 गंटे के बराबर है? हाँ, सर. मतलब A अगर अकेला करेगा, तो वो 12 गंटे में करेगा, हाँ, सर. B और C अगर मिलके करेंगे, तो भी 12 गंटे में करेंगे, हाँ, सर. तो क्या मैं कह सकता हूं कि अगर A और B, C मिल जाएंगे, तो 12 का हाफ 6 गंटे में काम होगा, सर. ये कहां से आ गया? अब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, मैं एक काम को अकेले 10 days में कर सकता हूँ, आप उस काम को अकेले 10 days में कर सकते हैं, तो मैं और आप जब उस काम को मिल के करेंगे, तो क्या वो काम आदा टाइम नहीं लगेगा, मतलब 5 घंटे नहीं लगेगा, अगर प्रूफ चाहिए जो 10 hours लेता है B एक दूसरा person है वो भी अगर 10 hours लेता है अगर वही दोनों same time में काम complete करने वालों को अगर मैं मिला के काम करवा दू तो 10 और 10 का L7 कितना होगा 10 ये total work को अगर 10 दिन तो हर दिन एक 10 by 10 हर दिन एक तो दोनों अगर मिलके करेंगे तो हर दिन 2 unit खतम होगा तो 10 का काम हर दिन अगर 2 unit खतम होगा तो 10 by 2 कितना दिन लगेगा 5 days और वो 5 में directly क्या कह सकता था अगर दोनों का time बराबर होगा तो वो मिलके करने से half of the time में काम को complete कर देंगे फिर आपका confusion सार यहां पे तो A है यहां पे B होता तो मैं मान लेता 6 लेकिन यहां पे तो सर B plus C है अरे यहां पे अगर मैं A plus X और B plus Y रखूंगा तो मुझे क्या करना है भया A X अगर 10 दिन में करेंगे B Y अगर 10 दिन में करेंगे तो LCM ले लेंगे 10 तो यह जो efficiency आएगा वो A X का हैगा यह जो एक efficiency आएगा वो B Y का आएगा तो 10 by 2 जो 5 लगेगा time वो किसका लगेगा A plus X plus B plus Y मतलब सारे के सारे person को मिलाने से time half हो जाएगा समझ में आ रहा है तो यह individual unit है group of unit है मुझे उससे कोई मतलब नहीं अब यह जो efficiency आएगा अगर individual होता तो individual का आता group है तो group का हैगा मुझे सिर्फ यह काम है कि एक group का अगर जितना time है दूसरा group का अगर उतना ही time होगा तो दोनों group मिल जाने से time half हो जाएगा clear है बराबर होने चाहिए आपे तो यह एक group है A का दूसरा group है B और C का इसको जितना time इस group को भी उतना time तो दोनों को अगर मैं जोड़ दो तो time कितना लगेगा half लगेगा यानि कि correct answer हो गया option number C 6 hours नहीं तो फिर गिसे पिटे method A X लेता है तो A का 12 बेकार method जो लोग आदा लोग तो कियो होंगे मुझे पता है B X plus 8 X तो अपना 12 है तो B 12 plus 8 20 C X plus 18 मतलब 12 plus 18 30 फिर लेंगे LCM 60 फिर यहाँ पे 5 यहाँ पे 3 और यहाँ पे 2 5 plus 3 8 plus 2 10 60 by 10 6 ऐसा निकालेंगे लेकिन थोड़ा मैं चाहता हूँ कि आपका नजरिया चेंज हो सवाल का सवाल जिस purpose के लिए बना है वो purpose अगर आप ढून लेंगे तो उससे कम टाइम आप मतलब उससे कम टाइम तो हो इने सकता तो purpose ढूनने के पीछे रहिए practice के वक्त examination में तो जैसा कीजे ऐसा भी कीजे वैसा कीजे जैसा दिमाग में crack करें और एक बात याद रखेगा practice जैसे करेंगे exam में वैसे आपको चीज़ें crack करेंगे तो यहाँ पर अगर मैं बढ़ू next सवाल के गजब का सवाल है जल्दी से इस सवाल को pause करके कीजिए यार तभी यह high level का मज़ा आपको मिलेगा मैं explain करने के बाद अगर सामने में नहीं कोई भी आपको अगर explain कर दे या फिर solution भी book का मिल जाए तो तो और उस question का कुछ मतलब value ही नहीं रहा value तब पता चलेगा और का तब पता चलेगा तो देखते हैं second सवाल क्या कह रहा है rail near is packaged in water bottle plant rail near पानी का company है पानी bottle है वो कहां पे आपका बन रहा है package किया जा रहा है water bottling plant में किया जा रहा है with the help of two machines M1 and M2 दो machine के help से M1 और M2 M1 and M2 produces 400 and 600 bottles per minute M1 जो है वो हर minute 400 bottle produce कर पता है M2 machine जो है वो हर minute 600 bottle produce कर पता है one day production can be processed by M1 operating alone for 9 hours एक दिन का जो production है वो achieve कैसे किया जा सकता है अगर M1 अकेले 9 घंटे तक काम करेगा और by M2 operating alone for 6 hours अगर M2 अकेले 6 घंटे तक काम करेगा नहीं तो और by both M1 and M2 operating simultaneously for 3 hours and 36 नहीं तो या तो मैं एक दिन का जो मेरा bottle का target है वो या तो पहले M1 को सिर्फ और सिर्फ M1 को 9 घंटे चला के achieve कर सकता है नहीं तो अगर M1 मेरे पास नहीं है तो सिर्फ M2 को अगर मैं 6 घंटे चला दूंगा तो मेरा आज के दिन का production बन जाएगा अगर M1 M2 दोनों को मिला के अगर भी मैं 3 घंटे 26 मिनट चला दूंगा तो भी आज के दिन का production achievable है अब बोला जा रहा है कि if one day's production is processed by M1 operating alone for one third of the time अगर एक दिन का production जो है वो process कैसे किया गया M1 जो आपका machine था उसको operate किया गया one third of the time एक time के जो भी उस दिन का total time उन्होंने production में लिया होगा उस time का one third तर उन्होंने M1 को चलाया and M1 and M2 simultaneously operating for two third of the time और जो total उस दिन time लिया गया होगा उस total time का two third time तर M1 और M2 दोनों को चलाया गया होगा तब जाके then in how many hours total production of one day will be completed then उस प्रक्रिया में उस हिसाब से अगर एक दिन का जो production है वो मुझे कैसे अचीव करना है एक random time कितना मुझे नहीं पता लेकिन उस time का one third तक मुझे सिर्फ M1 को चलाना है और उसी time का two third तक M1 and M2 मिला के चलाना है और यह product मतलब जो production है उसको achieve करना है तो वो time कितने का होगा बढ़िया सवाल है जब तक आप इसके language को नहीं पकड़ेंगे तब तक सवाल आप solving कर पाएंगा और एक बार hint मिल गया तो सवाल मैं ऐसे बनाऊंगा कैसे देखते हैं यहाँ पर सबसे जो twist है वो यह है कि यहाँ पर minute का कोई role नहीं रहेगा और वो क्यों नहीं रहेगा वो मैं last को prove करूँगा अभी के लिए मैं आपको यह कह रहा हूँ कि आपके पास एक M1 machine है एक M2 machine है M1 machine जो है वो 400 bottle per minute बना पाता है और M2 machine जो है वो 600 bottle per minute बना पाता है यह जो सवाल आपका per minute है उसको मैं per hour लेके भी solve कर सकता हूँ सरक कैसे वो last में बताऊँगा अभी के लिए आप इसको per hour रिखे last में मैं बता दूँगा क्यों minute ना लेके मैं आवार लिया तो अगर हर घंटे M1 400 bottle package कर सकता है तो एक दिन का जो production है वो कैसे अचीव किया जा सकता है सिर्फ अगर मैं M1 को 9 घंटे तक चलाओ 9 घंटे तक चलाओ तो एक दिन का production अचीव हो जाएगा हर घंटे अगर मेरे हिसाब से 400 मैं एक बार assume कर रहा हूँ बीच में नहीं बाद में आपको explain करूँगा हर घंटे अगर 400 तो 9 घंटे में M1 कितने bottles आपके manufacture या produce कर पाता है 3600 और वही चीज वो बोल ला है कि M2 को अगर मैं 6 घंटे तक चलाओ तो वही चीज अचीव होगा obviously 600 into 6 3600 सर यह miracle कैसे हुआ यह बराबर कैसे हुआ यहाँ पर अगर आप पर मिनिट लेंगे तो एक additional into 60 और एक additional into 60 वो तो वही रहागा ना 3600 into 60 तो दोनों में यह common है तो वो cancel हो जाएगा इसलिए minute का कोई रोल नहीं है लाश्में और अच्छे से बताएंगे तो एक दिन का मेरे हिसाब से मेरा assumption है कि 3600 और 3600 unit का मेरे bottles बनने चाहिए अब वो यह बोल रहा है कि अगर एक दिन production जो है वो कैसे process किया गया total time जो था उसका one third तक M1 को चलाए गया तो total time कितना है पता है नहीं तो मैंने मान लिया कि total time suppose उस दिन production में X hours का लगा होगा क्योंकि मैं सब कुछ hours में ले रहा हूँ अगर total time उस दिन X hours का लगा होगा तो मैं यह कह सकता हूँ कि इसी X का one third time M1 को चलाए गया होगा one third time X का कितना होगा X by 3 hours तक मतलब X by 3 hours तक आपके M1 को चलाए गया होगा M1 को चलाए गया होगा और उस X time का two third time and M1 and M2 simultaneously operating for two third of the time तो उसी X का two third यानि कि two X by three hours तक आपके M1 और M2 दोनों को चलाए गया होगा यहां तक clear है अब अगर मैं बात करूँ M1 मेरे हिसाब से हर गंटे कितना आप manufacture कर पाता है 400 अगर हर गंटे वो 400 manufacture कर पाएगा तो दो गंटे में 400 into 2 3 गंटे में 400 into 3 7 गंटे में 400 into 7 तो X by 3 गंटे में 400 into X by 3 डन है अगर मैं बात करूँ 2 X by 3 time तक मैं किसको किसको चलाएंगा M1 और M2 दोनों को चलाएंगा M1 और M2 दोनों मिलके 1 गंटे में कितना आपके bottle manufacture कर पाएँगे 1000 एक गंटे में अगर M1 और M2 मिलके 1000 बना पाएंगे तो 2 गंटे में 1000 into 2 7 गंटे में 1000 into 7 13 गंटे में 1000 into 13 तो 2 X by 3 गंटे में 1000 into 2 X by 3 तो इतना बना पाएंगे वो और मेरे हिसाब से जब M1 को मैं जितने time का 1 थर तक चलाऊंगा और M1 M2 को उस time के 2 थर तक चलाऊंगा तो मेरा total work complete हो जा रहा है तभी तो मेरा achievable है न वो बोल रहा है कि 1 day production एक दिन का जो production है इसको इतने time और इसको इतने time से ही बनाता हूं तो एक दिन का production कितना है एक दिन का production अपना तो 3600 का होना चाहिए तो ये जो production मुझे कहां तक लीड करेगा 3600 तक लीड करेगा अब इस सवाल में क्या है देखे This is 400X by 3 This is 2000X by 3 Denominator में 3 है 2000X plus 400X will be 2400X by 3 बराबर हो गया आपका 3600 एक दो एक दो 0 काट दिया 3 यहां पे काट दिया 8 8 जाके divide हो जाएगा तो X का जो value होगा वो 36 by 8 8 4 जा 32 44.5 तो X का value आपका कितना हो गया 4.5 hours हो गया और यह X क्या है टोटल टाइम उसी दिन का है और जिसको हमने किस में लिया था hours में लिया था और आपका correct answer आपका क्या हो गया option number C 4.5 सर सब कुछ में समझ गया लेकिन शायद या तो question में कुछ मतलब गलत है या आपके concept में कुछ गलत है minute कहां गया बेटा अगर minute होता पुरा इसका screenshot लीजे पहले पहले इसका screenshot लीजे दूसरा वाला screenshot नहीं लीजेगा यह पहला वाला screenshot लीजे दूसरा वाला आप अपने notes में बना सकते है अरे अगर यह per minute के इसाब से लेता तो 9 गंटे में ऐसे कितने minute होते हर गंटे 60 मिनिट तो 9 गंटे में 9 into 60 तो total production 3600 into 60 होता yes or no? yes sir वो मैंने क्या है similarly x अगर मुझे hours में चाहिए एक दिन का production 1 third time को न तो अगर x मुझे hours में चाहिए या फिर x जो time मुझे चाहिए तो अगर इस x को मैं 60 मतलब minutes में convert करूंगा तो यहाँ पे एक into 60 रहेगा अरे x अगर मिने hours में लिया है तो minutes में convert करने के लिए x into 60 रहेगा हाँ sir इस x में यहाँ पे 60 रहेगा हाँ सर और यह जब टोटल एड होगा तो टोटल प्रडक्शन कितना होना जाए 3600 इंटू 60 यहाँ पेक 60 रहेगा इधर का 60 इधर का 60 और इधर का 60 क्या होगा कैंसल होगा तो जब आपके यूनिट्स बराबर है तो आप अपने convenient वाले यूनिट्स लेके ही सवालों को solve करें तभी जाके better होगा उमीद करता हूँ कि यह पूरा का पूरा चीज आपका सबसे perfectly clear होगा अगर clear है तो एक बार मतलब like और share कर दीजेगा और बढ़िए next सवाल यह आपके सामने है कोशिश एक बार कीजे मज़ा आएगा इस सवाल में चले एक बार खुद try कीजे तब जाके आपको पता चलेगा कि आप कहां पर रुक रहे हैं या ठहर रहे हैं या जो भी कर रहे हैं सवाल कह रहा है कि A and B can complete the work individually in 24 days and 30 days respectively काम मिल गया एक इतने days में कर सकता है सर A जो है न वो उस काम को 24 days में कर सकता है और B जो है न वो उस काम को 30 days में कर सकता है रखे रहे हैं working 10 hours a day how can you forget that हर दिन अगर वो 10 गंटे काम करेगा तो A 24 दिन में उस काम को complete कर देगा हर दिन अगर वो 10 गंटे काम करेगा तो B उस काम को 30 days में complete कर देगा हर दिन 10 गंटे फिर भी 24 दिन मतलब 24 दिन में कितने गंटे वो काम क्या होगा 24 into 10 similarly 30 days में वो कितना घंटे काम क्या होगा 30 into 10 तो it is very much advisable कि जब भी ऐसे days देखे हर दिन कितने घंटे काम करता है सवाल आपको देखने के लिए हमेशा उनको hours में convert कर दीजे multiply कर दीजे उनका hours जो है similarly अगर वो बोलता कि A हर दिन 7 गंटा और B हर दिन 8 गंटा काम करता तो यहाँ पे into 7 यहाँ पे into 8 ऐसा question में नहीं कर वाया था यह भी complete कर दिया मेरे तो मैं यह कह सकता हूँ कि A 240 hours में उस काम को complete कर सकता है 300 hours में उस काम को complete कर सकता है yes or no मैंने उसको hours में convert कर दिया क्योंकि एक दिन में 10 गंटा तो 24 दिन में 24 into 10 240 hours काम किया होगा हर दिन अगर 10 गंटा तो 30 दिन में 30 into 10 300 hours तक वो काम किया होगा अब इतना तक जाने के बाद सवाल में आगे थोड़ा देख लू morning shift last for 6 hours and evening shift last for year on the first day तो कहीं पर efficiency का कुछ नहीं है तो यहां पर efficiency base नहीं है तो आप सीधा L-SAM लीजे मुझे लगा इतना बढ़ा है तो क्यों L-SAM ले लिजे 0 को हटाईए 24 और 30, 120 तो 1200 आपका L-SAM हो गया जो आपका L-SAM है वो आपका total work बन जाएगा अगर वो आपका total work बन गया तो यहां पर मेरा जो efficiency होगा एका 1200 by 240 यानि की 5 units का 1200 by 300 यानि की 4 units का तो एका हर घंटे पर hour 5 units per hour क्योंकि यह hour में convert कर दिया और B का efficiency 4 units per hour हर घंटे इतना तक करने के बाद आप में सवाल पढ़ रहा हूँ morning shift work is to be done in 2 shift काम जो होगा वो 2 shift में होगा morning shift lasts for 6 hours morning का जो shift है वो 6 गंटे तक काम last करेगा and evening shift जो है वो 4 गंटे का होता है on the first day A works in the morning shift while B works in the evening shift पहला दिन जो होता है वो A morning shift में काम करेगा और B evening shift में काम करेगा next day A works in the evening shift and B works in the morning shift and so on दूसरा दिन A Ifных में काम करेगा और B If morning में काम करेगा वो alternate करें अपने क्या shift को दिन में नहीं नहीं दिन shift महीं कर रहे वो स्वारी दिन को alternate नहीं कर रहे वो अपने shift को alternate करा रहे मतलब आज मैं morning कर रहा है तु evening कर कल उल्टा कर देंगे मैं evening करूँगा तू morning फिर अगले दिन मेरा मॉनिंग तेरा इवनिंग, फिर अगले दिन मेरा इवनिंग तेरा मॉनिंग, ऐसे करके वो चलेंगे, तो उस तरह से अगर चलेगा, जब तक काम कम्प्लीट नहीं हुआ, वो इसी पैटन पे काम करते रहे, On which day the work got completed, कौन से दिन में particularly काम कम्प्लीट होगा, अब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, morning है, evening है, तो पहला दिन जो होगा, first day जो होगा, वहाँ A, morning में क्या है, और B, evening में क्या है, तो A, morning में कितना कर सकता है, morning वाला shift जो है, वो कितने गंटे का होता है, 6 गंटे का होता है अगर morning shift 6 गंटे का होता है और A हर घंटे 5 यूनिट कर पाएगा तो morning shift में अगर A काम करेगा तो 5 इंटू 6 वो 30 यूनिट का काम कम्प्लीट कर पा रहा होगा Is it clear? Yes sir Similarly, evening shift में अगर पहला दिन B पहला दिन B evening shift में काम करेगा evening shift कितने गंटे का होता है? 4 गंटे का होता है B हर घंटे कितना कर सकता है? 4 यूनिट कर सकता है तो 4 गंटे के evening shift में उसने कितना काम क्या होगा? 16 यूनिट का मतलब पहला दिन जब B evening में काम करेगा तो 16 यूनिट का काम खतम होगा लेकिन अगले ही दिन उन्होंने अपने shift को change कर दिया दूसरे दिन A evening shift में काम करता है evening shift में अगर वो काम करेगा तो evening shift तो 4 गंटे का होता है तो 5 यूनिट अगर वो हर गंटे करेगा तो evening में जब वो 4 गंटा काम करेगा लेकिन third day में अगर मैं बात करूँ फिर से उनका shift इधर उधर हो गया, मतलब फिर जो first day में हुआ था वही continue करेगा 30, 16, similarly अगर मैं fourth day की बात करूँ तो fourth day again second day वाला pattern फिर follow करेगा 20, 24, 30, 16, 20, 24, 30, 16, 20, 24, ऐसे करते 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 चलेगा, लेकिन मुझे उससे कोई मतलब नह मुझे यह पता चल गया यहां पे कि पहला दिन आपका 46 unit का काम, दूसरा दिन आपका 44, तीसरा दिन आपका 46, चौथा दिन आपका 44, कुछ याद आ रहा है alternate का concept तो यहां से मैंने यह पता लगा लिया कि 46 प्लस 44, यानि कि 90 units, 46 प्लस 44, 90 units, आगे भी 46, 44, 90 units, मतलब हर 90 unit का काम खतम होते होते, दो दिन लग गए, तो यहां पे मैं कह सकता हूँ कि अगर 90 units का काम complete होने के लिए 2 days लग रहा है, every 2 day में, अगर 90 units का काम complete हो रहा है, मैं यहा लगा सकता है, reason बताया हूँ आप, तो अगर मैं unitary नहीं लगाऊंगा, तो मैं कैसे जाऊंगा, मैं 90 के multiples में जा सकता हूँ, और maximum कहां तक जा सकता हूँ, 1200 तो मेरा total और के उसको exceed कर दूँगा, तो काम complete हो जाएगा, तो उसको exceed नहीं करना है, तो 90 के multiple में अगर मैं 1200 की बा 1170 होता है, उसमें 0, 1170 unit करने के लिए, अगर काम मुझे 13 गुना करना है, तो time भी 13 गुना लगेगा, तो 2 into 13, 26 days का time लग जाएगा, 1170 unit complete करते हैं वक्त, लेकिन क्या काम complete हुआ, नहीं सर, क्योंकि total work कितने unit का है, 1200 unit का, अभी तर complete कितना हुआ, 1170, remaining बचा कितना है, सर 30 units, यह 30 units को कौन करेगा, first day में, morning shift से ही तो start होता है, तो अगर morning shift से start होता है, तो first day मतलब जो start हुआ था काम, उसी pattern में अभी follow करेगा cycle, तो pattern क्या था, पहला दिन, A morning में और B evening में, मतलब मैं यह कह सकता हूँ कि जो बचा कुछा 30 unit का काम है, वो exactly 30 unit A morning shift में complete कर देगा, लेकिन वो मुझे यह नहीं पूछा कि कौन से shift में complete होगा, morning या evening, वो मुझे पूछा कौन से day में complete होगा, यहां तक 26 day complete हो चुका है, लेकिन क्या आपका काम complete होगा, और जो 30 unit का काम बचा है, वो कौन से दिन को take over होगा, 27th day को take over होगा, तो मैं यह कह सकता हूँ, in the morning shift of 27th day, the work will be completed by A, मतलब मैं 3 answer यहाँ पर दे सकता हूँ, काम किस के पास जाके end हुआ, A के पास जाके, काम कौन से shift में end हुआ, morning shift में, काम कौन से day में end हुआ, 27th day में end हुआ, तो यहां पे आपको जो भी पूछेगा, आप आराम से बता सकते हैं, that on 27th day, morning shift, A completes the final task, is it clear, गजब का लगा यह सवाल, अब alternate में मेरे ख्याल से, और कोई problem में आपको बार बार यह कहा था, कि concept में ने, छोटे छोटे पार्ट में आपको पहले सिखा दिया, और उनसे जो possible कुछ अच्छे level के questions हो सकते हैं, वो भी मैं आपको करवा दूँगा, और वो मैं अपना वादा पूरा कर रहा हूँ, चलिए, बढ़ते अपने next question के और, यह सवाल देखे, थोड़ा उटपटांग सा है, लेकिन कोशिस कीजिए, यहां पे भी एक और चीज़ आपको सिखाऊंगा, कि वो जो एपी वेपी वाले सवाल जो होते हैं, कभी कबार person छोड़ते जाते हैं, छोड़ते जाते है exactly, या फिर add किये जाते हैं, एक सवाल इसके basic के उपर ले लेंगे, तो बाकी आप खुद वो खुद चला के कर सकते हैं, लेकिन सवाल देखके रूख मत जाईए, या इंतजार मत कीजिए, फाइदा नहीं होगा, एक बार पढ़ लीजिए सवाल को खुद, उसके बाद आप को अच्छा, मतलब अच्छे से समझ में आएगा, सवाल कह रहा है कि, एक group of workers was put on a job, एक group of workers थे जिनको काम में लगाया गया, from the second day onwards, दूसरे दिन से ही, one worker was withdrawn each day, हर दिन एक एक worker को withdraw, या फिर remove किया गया, the job was finished when the last worker was withdrawn, जब आखिर वाला आपका जो person है, उसको withdraw कर दिया जात है, तो काम complete हो जाता है, यह बहुत ही controversial, बहुत ही contradicting statement है, लेकिन इसको आप थोड़ा logically सोचेंगे, तो काम बढ़िया होगा, आज suppose वो बोल ला है, वो अपने हिसाब से बोल ला है, कि जिस दिन काम खतम हुआ, उस दिन last worker को निकाल दिया गया, तो आप लोग सोच रहोंगे sir, यह क्या हो गया, मैं थोड़ा confused हूँ, आपके confusion को मैं दूर कर रहा हूँ, तो आज starting में अगर मैं एक आदमी को हर दिन एक एक आदमी निकाले जाते, तो अगर मैं यह कहूँ कि आज के starting में भी एक आदमी निकाला गया, अब controversy यह है, कि दिन के starting में हो रहा है, या दिन के डे अगर आपका X person होंगे होंगे तो अगले ही दिन second day में एक आदमी जाने के बाद X minus 1 आदमी होंगे तो इसका मतलब ये है कि अगर आप clearly कह रहे हैं कि second day इतने आदमी होंगे, मतलब starting अगर 10 आदमी थे, दूसरा दिन अगर 9 आदमी होंगे मतलब दूसरे दिन के starting में आपने निकाल दिया अगर दूसरे दिन के starting में आपने निकाल दिया तो third day में एक और आदमी आप निकाल देंगे X minus 2, fourth day में एक और आदमी आप निकाल देंगे X minus 3, ऐसे करते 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 जब आप last day में पहुंचेंगे, तो last day में definitely कम से कम एक आदमी तो होगा, और जब आप उस एक आदमी को निकाल देंगे, तो काम complete है, मतलब अगर आप फिर भी सोच रहें कि sir, यह तो last day में एक आदमी था, उसको अगले दिन निकालेंगे तो निकाले अगले दिन, जब अगले दिन में, starting में ही उसको निकाल दूँगा, तो अगला दिन तो अभी तक use ही नहीं हुआ तो previous day, penultimate day इसी में ही तो काम खतम हुआ, मतलब मैं यह कहना चाहता हूँ कि जो आखिर वाला काम खतम हुआ होगा, last जिन जीरो होगा, उस दिन को count नहीं करना है क्योंकि काम complete हो चुका है तो starting अगर x से हुआ होगा तो last में आते आते, end तक आते आते वो आदमी एक तक पहुंच गया होगा यह statement clear है, इतना statement अगर clear है, अब वो बोला है कि the job was finished when the last worker was withdrawn, जब last worker को withdraw कर दिया गया job आपका complete हो गया had no worker been withdrawn at any stage, अगर कोई worker आप withdraw नहीं करते the group would have finished the job in 55% of the time जो group था, group अगर कोई person withdraw नहीं किया चाहता तो अपने हिसाब से group में कितने लोग होते x लोग होते, वही x लोग जो है, the group would have finished the job in 55% of the time, तो जो time यहाँ पे लग रहा है उसके 55% के time में ही वो group इस काम को complete कर देते अगर आप हर दिन एक एक आदमी नहीं निकालते, how many workers were there in the group, कितने workers उस group में थे, अब पहला चीज़ आपको मैं पूछना चाहता हूँ, अगर पहले दिन एक आदमी थे, और दूसरे दिन एक निकाल के, x-1, x-2, x-3, ऐसे करते करते, last day अगर एक आदमी होता, तो आप मुझे पहला चीज़ बता सकते हैं, कि total person तो आपने, total person तो आपने x लिया है, क्या आप बता सकते हैं, वो total person जो x है, वो total कितना time लेते उस काम को complete करने के लिए, अगर मैं कहूं, x days लेते, तो कोई मुझे मना करता, नहीं मना करता, क्यूं, क्यूंकि अगर पहले दिन 10 आदमी होते, तो अगले दिन 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, मतलब 1 से लेके 10, 10 days तक काम चला होगा, अगर यहाँ पे 12 होता, तो end होते होते 1, तो 1 से लेके 12, कितने दिन होते, 12 दिन होते, 50 आदमी होते, तो 1 से लेके 50, 50 days होता, मतलब जितने person, उतना ही days, मतलब यह concept भी आप सीख सकते हैं, कि अगर आप हर दिन एक एक आदमी निकालते जाएंगे, तो जितने person starting में होंगे, सबको निकालने के लिए उतना ही दिन लग जाएगा, अगर 10 आदमी होंगे, तो उन 10 आदमी को सबको खाली करने के लिए 10 दिन लग जाएगा, common sense, तो X person से अगर आपने start किया, तो time आपको X days लगना चाहिए, अब मैं आप से यह पूछना चाहता हूँ, कि X person, अगर हर दिन X, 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 X person, X days तक काम करते, तो X square का total work होता है, यह मैंने पढ़ा है कि person और time को multiply कर दो, तो work आजाता है, man days जिसको का आजाता है, लेकिन आपको हर दिन X आदमी नहीं है, हर दिन एक एक आदमी जाते रहते हैं, तो जो total work है, वो मैं क्या कह सकता हूँ, वो कितना है, तो अब वो concept, man days वाला concept भी, मैंने आपको M1, D1, T1, is equal to M2, D2, T2, कहां से आए, वो concept बताया है, और उसी concept दे इसको solve करूँगा, मेरे हिसाब से, एक man जो है, वो एक दिन में, एक unit का काम कर सकता है, अगर एक man, एक दिन में, एक unit कर सकता है, तो अगर starting में, 7 man होते तो, 7 unit कर पाते, 11 man होते तो, 11 unit कर पाते, और अगर x man होंगे तो, तो sir, x unit कर पाएंगे, very good, अगले दिन, अगर x-1 आदमी होतो, sir, x-1 unit कर पाएंगे, क्योंकि हर एक man, हर दिन में, एक unit कर पाता है, तो x-2 man, एक दिन में, x-2 unit कर पाएंगे, तो जितने man आपके होंगे, हर दिन, उतना ही unit का काम हो रहा होगा, तो अगर पहला दिन x, उसके अगले दिन, x-1, x-2, x-3, ऐसे करते करते, मुझे 1 तक जाना है, तो total काम कैसे निकाले, इनका sum, और इनका sum, उल्टा जाने से आपको शायद ना दिखे, लेकिन इधर से जाएंगे तो दिखेगा, जैसे कि 1, इसके previous day, just previous day कौँन होगा, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dot, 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 dot करके, आपको x-10 तक जाना है, तो अगर मैं आपको कहूँ कि, sum of first n natural number, उसका formula क्या होता है, n into n plus 1 by 2, similar लिए यहाँ पे अगर आपको x तक जाना है, तो sum of first x natural number, क्या होता है, x into x plus 1 by 2, यह मैंने average में पढ़ा रखा है, हर चीज completed है, systematically हम जा रहे हैं, कोई नया चीज आपके लिए मरना है, तो total work जो होगा, हर दिन अगर आपका एक unit, एक मैंन कर सकता है, तो उस हिसाब से, x into x plus 1 by 2 का total work होगा, लेकिन अब वो condition कह रहा है, तो हमने x person सब कुछ ले लिया, लेकिन अब वो कह रहा है कि, अगर तुम एक एक आदमी हर दिन नहीं निकालते, तो starting में जो group में जो लोग थे x, वो इस particular काम को, जितना time लग रहा है, उसके 55% time में कर सकते हैं, तो अगर x आदमी, कुछ एक time में complete कर सकते हैं, तो वो कितना work complete करेंगे, work कैसे निकालते हैं, आदमी person into time, तो अगर x person, इस time x का, जो time अभी लग रहा है न, उस time के 55% में काम कर देते, तो इस x time का 55% मतलब, x into 55% मतलब, x person, x के 55% time में अगर कर देते, तो person into time अगर में कर दूँगा, तो total work आ जाएगा, और जानते हैं, यह जो starting में, जो group में लोग थे, वो 55% of time में, यही total work कर पाते, वो बोल रहा है, यही total work मतलब, यह बराबर कितना हो गया, x into x plus 1 by 2, अगर यहीं से में equation को solve कर दूँगा, तो 1 x तो इस x के साथ गया, 2 यहाँ पे गया 50 times, 5 यहाँ पे कटा, 11, 5 यहाँ पे कटा 10, तो यह आगया आपका 11 x, यह cross multiply हो गया, 10 x plus 10, 11 x से 10 x गया, तो x का value आपका 10 आगया, तो x का value अगर आपका 10 आगया, तो number of person, initial number of person इसको हम बोलते हैं, तो initial number of person आपके group में कितने थे, 10 थे, तो यहाँ पे, how many workers were there in the group, where in the group, तो starting में कितने थे, 10, तो correct answer यहाँ पे हो गया, option number c, 10, तो जब एक एक जाएगा, या एक एक additional आएगा, उनको कैसे करना है, आप अभी सीख लिए, इस formula का implement करना है, और अगर कोई और ने formula की ज़रुरत होगी, तो वह arithmetic progression में, average में देख लिजेगा, कि अगर number change होते रहेंगे, तो वहाँ पे क्या कुछ करना होता है, ठीक है, बड़े आगे, गजब का सवाल एक और आपके सामने आचुका है, लाजवाब सवाल है आच, सब के सब लाजवाब सवाल, और सारे के सारे अगर आप मार्क करें, तो कुछ logical आपके दिमाग से खेलने वाले सवाल है, ऐसा नहीं कि सारे चीज़ने डाइरेक्ट है, कुछ थोड़ा आसा indirect चीज़ने दिया गया है, जो आपको trace out करने होंगे, चीक है, अगला सवाल मेरे ख्याल से आप लोगों ने पढ़ लिया होगा, तो मैं start करता हूँ, Boston, Churchill and David are three workers, Boston, Churchill और David तीन वर्कर हैं, employed by a contractor, एक contractor के द्वारा employee किये गये, they completed the whole work in 10 days, वो एक काम को 10 days में complete कर सकते हैं, initially all of them work together, the starting में तीनों के तीनों मिलके काम करने शुरू किये, but the last 60% of the work was completed by only Churchill and David together, logically इसका मत्रब क्या है, मत्रब अगर मेरा total work 100% का होगा, तो उसे 100% से जो last 60% होगा, वो last 60% कौन कौन किये होंगे, Churchill और David ही किये होंगे, Churchill और David ही किये होंगे, अगर last 60% Churchill और David किये होंगे, तो first 40% कौन किये होंगे, starting तो तीनों ने किया था, Boston Churchill और David तीन वरकर एक साथ काम स्टार्ट किये थे, initially all of them work together, तो starting का 40% Boston Churchill और David मिलके किये होंगे, और आखिर के 60% का का काम Churchill और David मिलके किये होंगे, यहां तक clear है, अब बोला जा रहा है कि Boston worked with Churchill and David only for initial two days, and then he left the work due to his poor health, अब बहुत से चीज़े crystal हो, clear हो गया, बोस्टन जो है, वो Churchill और David के साथ initially दो दिन तक ही काम किया, और उसके बाद poor health condition के वज़े से वो छोड़ के चला गया, मतलब Boston, Churchill और David तीनों मिलके कितने देस तक काम किये होंगे, two days तक काम किये होंगे, और अगर यह two days तक काम किये होंगे, आपको मैं याद दिला दू, they completed the whole work in 10 days, starting line में है, तो total 100% complete करने के लिए, अगर 10 days का time लग रहा था, जिसमें से यह 40% complete होने के लिए two days लगा है, तो बाकी का 60% complete होने के लिए eight days लगा होगा, यह confirm हो गया, और अगर यह eight days लगा है, तो अब हम आगे पढ़ेंगे सवाल क्या दिया गया है, अगर मैं बात करूं चर्चिल की, तो वो डेविड से 20% कम time लेता है, तो काम को complete करने में अकेला, 20% का मतलब आपको याद दिला दू, 20% का मतलब होता है one by five, मतलब पांच पार्ट में से एक पार्ट कम, मतलब डेविड को अगर पांच पार्ट का time लग रहा होगा, लेकिन क्या मुझे time से बिल्कुल भी दिल जस्प है, नई, हमें क्या चाहिए, efficiency, time के ratio अगर four is to five है, तो efficiency का ratio कितना आजाएगा, five is to four, मतलब में ये कह सकता हूँ कि चर्चिल अगर एक दिन में पांच यूनिट कर रहा होगा, तो डेविड एक दिन में चार यूनिट कर रहा होगा, तो चर्चिल और डेविड मिलके एक दिन में 9 यूनिट कर रहे होगे, यही 9 यूनिट का सिलसिला कितने दिन तक चला होगा, 8 दिन तक चला होगा, तो 9 into 8 कितने यूनिट का काम खतम होगा, 72 units का काम खतम हुआ होगा यह जो 72 units का काम complete हुआ है क्या मैं कह सकता हूँ कि यह total का 60% के बराबर है हाँ sir total के 60% का काम अगर 72 units है तो यहाँ पे जो 40% का काम हुआ है वो कितने के बराबर होगा यह निकाल सकते हैं बिल्कुल निकाल सकते है sir 60 या तो मैं यह कह सकता हूं कि 60% is equal to 72 then 1% is equal to 72 by 60 and 40% is equal to 72 by 60 into 40 इस तरह से कर सकता हूं नहीं तो मैं यह भी कह सकता हूं कि 40 और 60 are very sweet numbers beautiful numbers क्या इनके बीच में ratio कितने का है 2 is to 3 तो अगर 60% जो 3 पार्ट होता है 3 पार्ट का का काम अगर 72 units तो एक पार्ट का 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 24 units तो 40% में जो 2 पार्ट होगा 24 into 2 यह 48 units का होगा यही जो 48 units का का काम होगा यह कितने दिन में हुआ होगा 2 days में हुआ होगा और अगर 2 days में हुआ होगा तो उसमें से मुझे पता है कि Churchill और David एक दिन में 9 unit कर सकते हैं तो उन्होंने इस 2 days में कितना काम किया होगा 9 into 2 यानि कि 18 units का काम किया होगा तो इस 48 units में से अगर 18 units Churchill और David ने क्या है तो Boston ने बाकी का काम किया होगा बाकी का यानि कि 48-18 जाने के बाद जो 30 units है वो definitely Boston ने क्या होगा अगर पूरे काम के लिए उनको 3000 उपए दिये गए है then what is the share of least efficient person अब फिर game हो गया अगर सिर्प पैसा की बारे में बात करता तो मुझे इसका और per day efficiency निकालने की ज़रूरत नहीं थी लेकिन least efficient के लिए मेरे पास जो C का efficiency वो 5 का है और D का जो efficiency और उसी respective में मुझे B यानि की Boston का भी efficiency निकालना है तो Boston ने ये 30 units का काम किया सच लेकिन कितने दिन में 2 days क्योंकि उसी के बाद तो उसका तबियत खराब हो गया तो 30 units करने के लिए अगर Boston 2 days ले रहा है तो Boston हर दिन कितना कर रहा होगा 30 by 2 यानि की 15 units का काम वो हर दिन कर रहा होगा ये 15 units का सिर्फ इतना ही रोल था ये निकालने के लिए कि इनमें से least efficient कौन है B का 15 units, C का 5 units और D का 4 units तो least efficient कौन है यहाँ पे? D है अगर D यहाँ पे least efficient है तो मुझे निकालना है D का share तो D का share कैसे निकालेंगा? total आपको जो पैसा दिया गया कितने रुपे दिये गये इस काम के लिए? total तो मुझे 3,000 रुपे दिये गये तीन हजार रुपे जो दिये गये वो कितने काम के लिए दिये गये? अब यहाँ पे अगर मैं देखूं total काम मेरे पास कितने percent के है अब देखे न, टोटल काम, एक काम कीजे न, इन दोनों का individual काम पहले निकाल दीजे, काम खतम हो जाएगा, तो चलिए, तो सबसे पहले, मैं यहाँ पे एक और चीज आपको बताना चाहता हूँ, कि अगर चर्चिल पांच यूनिट कर रहा है, और डेविड चार यूनिट कर तो चर्चिल टोटल कितने दिन काम क्या, स्टार्टिंग पे भी है, यहाँ पे भी है, मतलब 2 प्लस 8, 10 दिन तक काम क्या है, सिमिले अले कि «डेविड इस दिन पांच गर गाँ कर रहा है, तो चर्चिल अगर 10 दिन काम करेगा, तो 50 यूनिट का काम कम क्लीट क्या होगा, डेविड अगर 10 days काम क्या होगा, तो 40 units का काम complete क्या होगा, तो अब मैं कहा सकता हूँ, कि Boston, Churchill और डेविड का work done किस ratio में है, Boston total कितना काम करता है, 30 units का, Churchill total कितना काम करता है, 50 units का, और डेविड total काम कितना करता है, 40 units का, तो यह जो पैसा 3000 है, हुमें इस ratio में बांट दूँगा, इस ratio का मतलब मैं कहा सकता हूँ, 3 is to 5 is to 4, हाँ सर, total इस काम के लिए कितना रुपे आए, 3000, इस 3000 को मैं कितने हिस्तों में बांट दूँगा, 3 plus 5, 8 plus 4, 12 parts में break कर दूँगा, 12 में divide करने के बाद, यह एक part का value आया, मुझे किसका share चाहिए, least efficient person, who is the least efficient person, the person having efficiency of 4, because 4 is lesser than 5 and 15, so कौन आपका सबसे least efficient है, D, तो मुझे D का share निकालना है, तो कितने parts निकालना है, यह 8 part है, तो D का 4 निकालने के लिए, इन्टू का 4, अब इस 4 को अगर मैं cancel करूँ, यह 3 times, 3000 by 3 यह answer आपका कितना आ गया, 1000, बस गूमा था यार, और कुछ नहीं तो correct, answer option number C, 1000 हो गया, तो यह चीज आपको ध्यान रखना है, कि least efficiency के लिए, मुझे इसका efficiency निकालना पड़ा, फिर आपको total पैसे को, और हाँ, आप लोग एक पर करेंगे ना, तभी इन सवालों का उकाथ, मैं जब explain कर दूँगा, तो आपको लगेगा यह high level नहीं है, तो ऐसा ही हो जाएगा, लेकिन घूम फिर क्या, जब आप खुद travel करेंगे, सवाल में तीन बार घूम के आएंगे, फिर आपको बता चलेगा कि सवाल में है क्या, जैसे कि अगर आपको लग रहा है कि यह सवाल बहुत easy है, खुद करके एक बार try कीजे, खुद एक बार, क्यों मैं पूरा पढ़ रहा हूं, मैं तो आपको अप्रोच लेने के इमेडिट कहता हूं, मैं पूरा इसलिए पढ़ रहा हूं, क्योंकि मैंने इस सवाल में देखा कि यहाँ पे efficiency का रोल है, या L-SIM लेना पढ़ेगा, clearly मुझे पता चल गए efficiency का रोल है, क्योंकि work done के ratio में तो पैसा मिलता है, तो यही से मैं efficiency का ratio निकाल सकता हूं, तो मैं efficiency के उपर target करूँगा, अगर मुझे efficiency के उपर target करना है, तो सबसे पहला statement अब मैं पढ़ता हूं, क्योंकि मैं इसका सवाल है, तो थोड़ा time लेके कर सकता हूं, यह चीज आपको ध्यान रखना होता है, तो अब अगर मैं इस चीज को complete करूँगा, working together, B and C take 50% more number of days than A, B and C together, तो B और C जो है, वो मिलके A, B, C जितना time लेते हैं, उनसे 50% ज्यादा time लेते हैं, अब मैं आपको बताना चाहता हूं, कि 50% का मतलब 1 by 2 होता है, मतलब 2 part में से 1 part ज्यादा, मतलब A, B, C अगर 2 part का time ले रहे होंगे, तो B और C उससे 1 part ज्यादा, यानि कि 3 part का time ले रहे होंगे, तो मैं यह कह सकता हूं कि this is my time का ratio, बट क्या मुझे time का ratio चाहीं, अगर time का ratio 3 by 2 है, तो efficiency का ratio 2 by 3 है, मतलब B और C मिलके अगर 2 part का काम कर रहे होंगे, तो A, B, C डेफिनेटली 3 part का काम कर रहे होंगे, तभी जो time का ratio 3 by 2 आया था, अब आगे मैं कहना चाहता हूं कि यह और B यह इसका line का कुछ नहीं है, efficiency कहां दिया था, if A, B, C have all have worked together till the completion, अगर A, B, C तीनों मिलके काम के complete होने तक काम करेंगे, B has received rupees 120 out of a total earning of rupees 450, अगर मैं, तो आप, मम्मी, पापा, सब लोग मिलके काम करेंगे end तक, तो सब के लिए time constant होगा, मैंने आपको work and wages के basic में यह पढ़ाया था, कि पैसा जो है, वो work done के ratio में बढ़ता है, लेकिन अगर आप सभी का time बराबर है, तो आप किस ratio में work कर पाएंगे, जितना ratio में आप efficiency रखते हैं, उसी ratio में work कर पाएंगे, तो यहाँ पर अगर start ABC एक साथ कर रहे हैं, और complete एक साथ कर रहे हैं, तो तीनों के लिए time constant, यह सिखाया है, मैंने हर चीज को में सिखा के आया हूँ, और अगर आपका time constant है, तो मैं कहा सकता हूँ कि जो पैसा उनको मिला होगा, वो उनके efficiency के हिसाब से मिला होगा, मतलब B को 120 रुपे, लेकिन total ABC को 450 रुपे, यह क्यों मिला होगा, क्योंकि B का efficiency अगर 120 पार्ट का होगा, तो इन तोनों का total efficiency 450 पार्ट का होगा, अब ratio निकालते, 0 के साथ 0, 3 में काटूंगा, तो B का efficiency अगर 4 पार्ट का होगा, 3 में काटूंगा, तो ABC का combined efficiency वो 15 पार्ट का होगा, A, B, C का Combined Efficiency कितने parts का होना चाहिए 15 parts का लेकिन यहाँ पे A, B, C का Combined Efficiency कितने का है 3 parts का है क्या मैं 3 को 15 बना सकता हूँ? बिल्कुल बना सकता हूँ 3 को 15 बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 5 का multiplication किया तो उपर भी मुझे 5 का multiplication करना होगा मतलब जो Actual Efficiency का ratio चल रहा है वो कितने का चल रहा है? 2 into 5, 10 by 15 मतलब B और C का Actual Efficiency Balanced Form में 10 units का चल रहा होगा और A, B, C का Total Efficiency Balanced Form में 15 units का चल रहा होगा अब मैं आपसे एक चीज पूछना चाहता हूँ B का Efficiency आपको पता है कितना 4 है? B का Efficiency 4 है लेकिन B प्लस C 10 है तो अगर मैं आपको कहूँ कि B अगर आपका 4 है तो उसमें C कितना add होने से Combined Efficiency 10 आएगा? 6 का मतलब यही से मुझे पता चल गया कि B का Efficiency 4 था B प्लस C अगर 10 है तो C का Efficiency definitely 6 units का होगा अगर B और C मिलके 6 प्लस 4 10 units का Efficiency रखते है लेकिन उनी B C में जब A add हो जाता है तो वो Efficiency 15 हो जाता है मतलब कितने से बढ़ जाता है? 5 से बढ़ जाता है तो वो Extra Efficiency किस का होगा? A का यह मैंने सब कुछ पढ़ाया होगा आपको 10 बार कहने में मुझे भी शर्मार है लेकिन सही में बता है इस Chapter में जादा कुछ है नहीं Confidently कहा सकने कि ओवर हुआ तो A का Efficiency 5, B का Efficiency 4 और C का Efficiency 6 मुझे मिलके इतना मिलने के बाद अब वो मुझे पूचा है कि How many days did ABC together complete the work? ABC का Time चाहिए लेकिन अभी तक क्या आपके पास Time का कोई Raw Figure Numbers है? नहीं क्यों नहीं है? क्योंकि आपने बीच में जहाँ पे Number का Figure आपको दिया गया था 8 by 3 उसको अभी तक यूज नहीं किया वहाँ पे क्या बोला है कि A और B एक साथ अगर काम करेंगे तो वो 8 by 3 days ज्यादा लेंगे as compared to A, B and C together तो मुझे बताइए A, B और A, B, C में efficiency का ratio कितना है? क्योंकि वो सब हमने निकाल लगए है तो A अगर एक दिन में 5 करेगा तो B एक दिन में 4 करेगा तो A और B मिलके 5 प्लस 4, 9 units कर पाएंगे और A, B, C मिलके एक दिन में 15 units कर पाएंगे अगर उनके efficiency के बीच में ratio 9 is to 15 है तो time के बीच में ratio या efficiency के बीच में थोटा ratio कर दो ना तो efficiency के बीच में ratio 3 is to 5 का है अगर efficiency के बीच में ratio 3 is to 5 का है तो time का ratio उनके बीच में कितने कराएगा? 5 is to 3 मतलब A और B मिलके अगर 5 पार्ट का टाइम ले रहे होंगे तो A, B, C मिलके 3 पार्ट का टाइम ले रहे होंगे तो A, B, A, B, C से कितना पार्ट ज्यादा टाइम ले रहे हैं दो पार्ट ज्यादा टाइम ले रहे हैं और कितना टाइम ज्यादा ले रहे हैं 8 by 3 times जादा ले रहे हैं 8 by 3 days जादा ले रहे हैं तो मैं यहां पर कह सकता हूँ कि 2 part बराबर आपका हो गया 8 by 3 days अगर 2 part बराबर 8 by 3 days चाहिए मिल गया है तो आपको पूछा गया है कि ABC का time बताओ ABC का time आपने कितना part रखा है यहां पर 3 part का रखा है तो अगर 2 part बराबर 8 by 3 इस चीज़ को यहीं पर लिख रहे हैं अगर 2 part बराबर 8 by 3 तो आपका 3 part का जो time है ABC का वो किसके बराबर होगा 3 part निकालने के लिए 8 by 3 यह 2 आके इधर divide हो जाएगा तो 1 part 3 part निकालने के लिए इन 2 3 और जो लोग पढ़े लिखे होंगे वो इधर भी आके directly 3 by 2 multiply कर सकते हैं अब 3 के साथ 3 गया 2 यहां पर कड़ आ 4 के साथ तो 3 part जो आया वो कितने days के बराबर आया 4 days के बराबर आया तो correct answer for this question is option number C 4 days कौन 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 लेंगे A, B और C मिलके लेंगे अगर A और B का time पूछता तो 5 part निकालते इसी तरह से आप सवाल को deal out करते ठीक है उमीद करते हैं कि ये concept भी आपका सीख गये होंगे कैसे किदर जाना है कैसे balancing वगेरा करना है हला कि 4-5 बार मैंने आज के session में आपको balancing बता दिया है अब ये रहा आपके सामने एक और गजब का question इस question से end करने का reason ये है कि मैं आपको फिर end होते होते कुछ और नया चीज़ सिखा दूँगा कि अगर आपको कभी लगे कि नहीं ये सवाल मुझसे नहीं बन पा रहा है और हमेशा नहीं एक बार अगर आपको और usually ये सब mains के सवाल में कीज़ेगा ये method जो अभी में बताने वाला हूँ ये pre में मत लगाएगा लगेगा मैं ये नहीं मना कर रहा है लेकिन pre में ये ज़्यादा consuming Annie and Benny are twins Annie and Benny twins थे Benny takes two days more than Senny to complete the work बढ़िया है तो Benny जो है वो दो दिन ज्यादा ले रहा है Senny से काम को complete कर देखते If Annie started a work and three days later Benny joins him then the work gets completed in three more days working together Annie, Benny and Senny can complete thrice the original work in six days in how many days Benny can complete twice the original work with double the efficiency working alone सबसे पहले मैं last से start करता हूँ वहाँ पे एक नया चीज़ सीखे आपको निकालना है Benny का time और वो भी कितने काम को करने के लिए twice the original काम को करने के लिए वो भी किस efficiency में double efficiency में तो एक बात अगर मैं आपसे पूछूँ कि अगर मैं double efficiency में double काम करने के लिए जाओं तो time भी sir double लगेगा सोच के तो answer दो कम से कम time उतना ही लगेगा अरे बेटा अगर मैं 10 मिठाई खाता हूँ अगर मुझे 10 मिठाई खाने हैं और मैं हर दिन 2 मिठाई खाता हूँ तो मुझे कितना time लगेगा sir 5 दिन लगेगा 10 by 2 ये तो कर सकते न 10 मिठाई खाने हैं हर दिन 2 खापाता हूँ तो 10 by 2 हर दिन में 5 sorry total मुझे 5 दिन लग रहे होँगे अगर मुझे मिठाई double खाने है यानि के 20 और मैं efficiency मतलब हर दिन जो खारा हूँ वो भी double कर दू 2 का double 4 तो अब भी मुझे time कितना लगेगा 20 by 4 5 अगर मिठाई मुझे 3 मुणा खाने है 10 का 3 times 30 और मैं अपने sweets को भी per day intake 3 times कर दू 2 into 3 6 तो 30 by 6 आपका कितना हो गया वही 5 मतलब अगर आपका total work जितने times से बढ़ा दिया जाए और आपके efficiency को अगर match करने के लिए उतने ही times बढ़ा दिया जाए तो time में कोई changes नहीं आएका Is it clear? तो यहाँ पर अगर वह बोला है कि double काम को करने के लिए double efficiency में कितना time लगेगा वो कितना time होता है जो उसको usually time लगता है तो उसको original time ही निकालना है Benny का तो Benny का अगर original time निकालना है तो suppose मैं यह कहता हूँ कि Benny को x days लग रहे है days में न सब कुछ Benny को suppose x days लग रहे है अब starting करते है any, Benny and sunny are three prints any and Benny any होगा शयद any and Benny are twins twins होंगे Benny takes two days more than sunny to complete the work Benny जो है वो sunny से two days ज्यादा लेता है अगर Benny जो है वो sunny से two days ज्यादा लेता है तो मैं उल्टा कहे सकता हूँ क्योंकि Benny को तो मैंने already x मान रखा है तो sunny जो है वो sunny से two days कम ले रहा होगा अगर कम ले रहा होगा तो वो कितना हो जाएगा x minus 2 यह चीज का धान रहा है क्योंकि इसको मैंने already assumption ले ले आए न क्यों उसमें change करें बोला था कि Benny जो है वो दो ज्यादा होगा तो sunny automatically दो कम हो जाएगा तो यह अगर मैंने x मान रखा तो यह x minus 2 हो गया यहां तक clear है हाँ sir clear है अब बोला गया है कि if Annie started a work and three days later Benny joins him अगर Annie एक काम को start कर रहा है कर रही है और तीन दिन के बाद उसको Benny join कर रही है then the work gets completed in three more days then come और तीन दिन में complete हो जाएगा logical अगर मैं सोच हो तो Annie ने starting में तीन दिन काम किया हाँ sir फिर उसके साथ Benny आ गया फिर तीन दिन में काम complete हो गया तो Annie ने starting वाला तीन दिन में काम किया और उसके अगले तीन दिन में काम किया मतलब Annie ने total कितना days काम किया six days काम किया लेकिन Benny तो तीन दिन बाद आई फिर तीन दिन काम खतम हो गया तो Benny ने कितना दिन काम किया three days में काम किया मतलब मैं यह कह सकता हूँ कि total work जो होगा वो अगर अपना any 6 दिन और बनी 3 दिन काम करेगा तो भी हो जाएगा clear है any start की काम हाँ सर कितने दिन तक काम की 3 दिन हाँ सर उसके बाद कौन आई बनी हाँ सर फिर कितने दिन तक काम चला 3 दिन तक मतलब बनी तो आने के बाद 3 दिन ही काम की होगी 3 देस लेकिन any starting से 3 अकेला फिर 3 दिन बनी के साथ मतलब बनी ने 6 देस मतलब any 6 दिन और अगर बनी 3 दिन भी काम कर लेना तो भी काम आनी जाएगा total work complete हो जाएगा अब देखतें आगे working together अगर एक साथ मिलके काम करेंगे तो any benny and senny can complete thrice the original work in 6 days any benny और senny मिलके 3 गुना काम को 6 दिन में कर सकते हैं अरे बैया तुम्हें 3 गुना काम करने के लिए बोला कौन है अगर किसी चीज का 3 गुना करने के लिए आपको 6 दिन लग रहा है तो उसे original काम को करने के लिए कितना time लग रहा होगा 6 by 3 2 days अरे हाँ या नहीं अरे एक काम का 3 गुना 3 times करने के लिए अगर 6 days लग रहा है तो one time करने के लिए 6 by 3 2 days लगेगा न ये concept भी लिखूं क्या board पे means का सवाल है बिटा ठीक है और end है ये लगबग लगबग नहीं ये last question है ये last question है ये सब चीज़ें तो आपसे expect नहीं कर रहा है मतलब अगर 3 गुना काम करने के लिए वाकई में 6 दिन लग रहा है तो original काम को करने के लिए 2 दिन लगेगा original काम को together 2 दिन लगेगा अब बोला गया है कि in how many days Benny can complete twice the original work तो Benny twice the original work with double efficiency मतलब original work को करने के लिए जो time लेगा और उसको मैंने कितना मान रखा है X मान रखा है अब ये सवाल को आप कहां से start करेंगे कहां से end करेंगे आपके दिमाग में कुछ नहीं आ रहा होगा इसलिए मैं आपको एक अलग सा approach दे रहा हूँ जब mains के सवाल में आपने almost give up कर दिया होगा तो एक next उसके बाद ही एक alternate way ढूंडिये कि क्या मैं यहाँ पर option का इस्तिमाल कर सकता हूँ क्या मैं यहाँ पर option का इस्तिमाल कर सकता हूँ तो अब मैं option यहाँ पर भी मैंने जान भूझ के पूरा मेरा ही question है end में रखा है ताकि गलत option को कैसे discard किया elimination method वो सीखेगा अब पहला option है to मतलब any को अगर two days का time लग रहा होगा आप मुझे बताए is it possible any को अगर two days time लग रहा होगा तो मुझे यह पता है कि any बेनी का time पुछा न तो अगर बेनी को two days का time लग रहा होगा option a के हिसाब से तो मुझे पता है कि two days में अगर बेनी वाके में काम complete कर रही है तो any को और any को two days काम करने की क्या जरूरत मतलब यह contradict हो गया समझ रहे हो अरे उसने का कि इसको दो दिन इसको दो दिन काम करने से काम complete होगा उसी ने कहा फिर वह बोला है कि option number a में बेनी अगर दो दिन काम करेगी तो काम खतम हो जाए कैसे बेनी के दो दिन के साथ any को भी दो दिन और sam 숨चल, any को भी काम करने तो पहला option आपका wrong होग तो बेनी अगर अकेले तिन दिन में कर पाती तो एनी को तो छे दिन काम करना नहीं पड़ेगा लेकिन एनी को छे दिन काम करना पड़ रहा है मतलब तीन दिन में काम complete नहीं होता है Is it clear? तो यहां से भी option में नहीं निकाल दिया कि option number B, 3 is the wrong answer Again जब मैं आगे बढ़ूँगा 4, तो 4 को लेके करते हैं, हाँ बन सकता है, 4 दिन लग रहा होगा अगर वाकरी में बेनी को 4 दिन लग रहे हैं, तो 4 दिन में से अगर total work वो complete कर सकता है तो 3 दिन में वो कितना काम कर सकता है, 75% का काम कर सकता है तो यह कहां से आ, अगर total काम अगर 4 देज में वो complete करेगी, तो 3 देज में कितना काम करेगी 3 by 4 काम करेगी, 3 by 4 मतलब 75% का काम और अगर बेनी 3 डेज में 75% का काम करती है लेकिन उसी के साथ जब एनी 6 डेज काम करता है तो काम complete हो जाते है मतलब एनी 6 डेज में बचा कुछा 25% का काम कर रही होगी अगर 25% का काम करने के लिए 6 दिन लग रहा है तो पूरा 100% का काम जो की 25% का 4 गुना है वो 100% का काम अगर एनी अकेली करती है तो 6 का चारूना 24 दिन लगता तो अगर एनी को 24 दिन लगता इस हिसाब से उप्शन नमबर C के हिसाब से तो उस हिसाब से बेनी को X मतलब X हमने कितना लिया उप्शन नमबर C 4 मतलब बेनी को 4 डेज हमने लिया है तभी तो any 24 आई और अगर बेनी 4 आई तो सेनी उससे 2 कम यानि कि सेनी का कितना 2 days आई अब मैं अगर उनका LCM लो तो LCM लेने के बाद इनका LCM 24 आ गया अब मैं इनका efficiency निकालता हूँ 1 इसका efficiency 6 और इसका efficiency 12 तो combined efficiency 18 plus 1 19 तो 24 units करने के लिए उनको कितना टाइम लगेगा 24 by 19 is it cancelling out no तो सर प्रॉब्लेम क्या है अरे any बेनी सेनी को मिल के कितने दिन में काम को complete करना है 2 days में काम को complete करना है लेकिन क्या any बेनी सेनी इस condition में 2 days में काम complete कर पा रहे है नहीं कर पा रहे हैं तो कोई option आपको satisfy नहीं करेगा कभी नहीं करेगा अगर आपके दिमाग में ये वाला concept जो मैंने घुसाया option A और B को discard करने के तरीक का अगर वो भी आपके दिमाग में याता तो उनको अगर मैं substitute करके पहुंचता तो ये 2 नहीं निकलता देख लेंगे आप थोड़ा घर में बेटके आराम से देखिएगा और अगर कुछ प्रॉब्लम हो तो comment भी कीजिएगा लेकिन अगर मैं अपना बचा कुछा जो 4th option ने उसका इस्तेमाल करूँ 4th option मेरे हिसाब से कितने अका होना चाहिए 4th option के इसाब से बेनी को कितने टाइम लगने चाहिए 6 days लगने चाहिए अगर बेनी को 6 days लगने चाहिए तो 3 days में उसने कितने काम किया होंगे अरे total काम करने के लिए 6 days तो 3 days में उसने 50% का काम क्या होगा अगर हाफ time में half काम अगर बेनी 3 days में 50% का काम करती है तो बाकि का 50% डेफिनेटल एनिने 6 days में complete किया होगा तभी तो जाके total work complete होगा एनि येगर 50%, यारी कि half काम 6 दिन में करती है तो total काम एनि कितने दिन में कर सकती है? 12 दिन में कर सकती है बेनि कितने दिन में करती है combined efficiency 5 plus 1 6 12 unit का total काम हर दिन अगर 6 के इसाब से चले तो 12 बटे 6 कितने दिन में काम complete हो जाएगा 2 days और एनी बेनी से नी मिलके कितने दिन में करने चाहिए 2 days तो option आपका perfectly suitably fit बैट रहा है तो इसी तरीके से ये एक मैंने अलग सा approach आपको जान भूज के सिखाया ताकि जब आप मेंन के पेपर में बैठे हो और आपके कोई ऐसे सवाल बीज में अटक जाए आप कहां से शुरू करें खतम करें नहीं समझ में आए तो वहाँ पे आप उस time पे ही option का सारा ले मुझे पता है आप बड़े बेवकूफ हैं आप daily basis पे हर question पे लगाएंगे जब मैं हर question पे लगाऊंगा ना तो कुछ ऐसे question निकलेंगे जिनको अगर मैं मतलब method से कर दूँगा conceptual way में कर दूँगा तो जादा मतलब कम time लेगा तो आप बिलकुल भी और साती साती जो प्यारा सा सवाल आपके लिए मैंने रखा है आज के session में इस सवाल का answer आप लोगों को मुझे comment box पे drop करना है चाहे answer comment करें या ना करें उससे मुझे ज़्यादा फाइदा फरक नहीं पड़ता बस आपके valuable feedback चाहिए कि आज का session आपको कैसा लगा कौन सा part आपको इस session का सबसे मज़ेदार लगा कौन सा question आपके लिए आज सबसे गजब का था आगे आपके कोई भी doubts हो queries हो तो sessions में जूरिएगा upcoming बहुत से live sessions भी आपके लिए आ रहे हैं IBPS PO और SBI PO के लिए especially mains के लिए भी कुछ sessions आएंगे और future में बहुत से surprises भी हैं आपके लिए तो बस यहीं कहके आज के session को यहीं पर end करते हैं उमीद करते हैं कि time and work का concept आपके दिमाग में मैंने directly transfer क्या है session पसंद आया होगा तो एक बार like कीजेगा session को जितना हो सके share कीजेगा ताकि यह efforts रंग लाए और यह महनत मुझे जो है ना जो करना पड़ता है वो आपके बहर कुछ भी तरह से appreciate करेंगे तो वो motivate करता है next video में तो सब कुछ यहीं पर end करते हैं चैनल पर नहीं तो चैनल को subscribe ज़रू से कर लिजेगा क्यूंकि ऐसे quality content के साथ हमाँ आपके साथ मुलाकात करते रहेंगे जो रहें हम आर साथ देखते हैं क्यारे डिफाइन तब तक कीप लविंग कीप सबोर्टिंग तरवा थिंक सो मच काईस पर वाचिंग लव यू टेक क्या तरवाए